तैयारी जितनी मजबूत होती है सफलता उतनी ही भरकूर मिलती है नमस्कार दोस्तों मैं उद्य सिंग मैंच गुरू उद्य से यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक श्वागत और अभिनेंदन करता हूं और आज हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं अगली पास सेवेंड एटी सेवन में क्वेस्ट नंबर वन से लेकर एटी सेवन के 25 प्रशनों को समलित किया गया है चलियेगा शुरूआत करते हैं आज के इस ¬हतरीन की कराいक रुटस आप था एक क्यूबीक एक टी गएशन दी गई है और उसके रूटस कहरा है एक पी में हैं यानि क को difference निकालना है, तो देखिये का, यहां पे maximum कौन होगा? A plus d होगा, और minimum कौन सा होगा? minimum A minus d होगा, इन दोनों के बीच में difference निकालना है, मतलब कि A plus d minus का A minus d, कितना हो जाएगा A plus d minus A plus d, तो ग्या हो जाएगा, तो कट प्रोड़ निकाला जाए, sum of root, cubic equation का sum of root है न, तरिगात समी के रणकास sum of root क्या होगा, a minus d, a, a plus d, यानि कि इधर तो 3 a आ जाएगा, इधर 3 a आ जाएगा और होता क्या, minus b by a, minus minus 12 बाटे, यानि कि 12 आ जाएगा, a का value जो आएगा, यहां पे कितना आ जाएगा, 4, इसके बाद product of root, इन सभी का product, तो देखिएगा product कितना हो जाएगा, 4 into a minus d, a plus d, यानि कि a square minus start d square is equal to minus d by a, minus minus 28 बाटे 1, यानि कि कितना आ जाएगा, 28, अब a का मान रख दिया जाए, 4, 4 into कितना हो जाएगा, 16 minus का d square equal to 28, 48, 49, 4, 47, 28, कितना आ जाएगा, d square is equal to आ जाएगा, 16 में 7 जाएगे, 9 बचेगा, यानि कि d equal to आ जाएगा, plus minus 3, है ना, हम d का मान 3 ले रहे हैं, और यहां पे रख दिया जाए, क्या, अब निकाल दीजिए, इसकी value, d का मान रख दिजिए, इसकी maximum minus minimum, सबसे बड़े मान में छोटे वाले root को घटा देना, बड़े root में छोटे root को घटाने पर कितना रहा है, हमारा 2d आ रहा है, तीन दुनी कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा, यानि कि पहले में कौन सा ओप्पन से हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे question number 2, question number 2 में कहरा है कि the 8th term of ap is 0, कहरा है कि ap का 8th term, 8th term का मतलब हुआ कि t8, t8 का मतलब क्या हो गया, a plus 70, a plus 70 जो है वो कितना है, 0 है, तो कहरा then, s18 बटा s21 की value बतानी, जहाँ पे sn denotes sum of n terms, कहरा sn जो है sum of n terms है, कोई दिक्कत नहीं, तो देखिएगा, हमें पता है न, sn का formula क्या होता, ap के n terms का sum कितना होता, n by 2, 2a plus n minus 1 into d, चलिएगा, अब निकालते हैं हम यहाँ पे s8, s18 divided by s21, कितना जाएगा, 18 upon 2, फिर यह कितना हो जाएगा, 18 यानि कि 2a plus 17d, है न, divided by, नीचे कितना है, s21 का मतलब कितना हो गया, 21 by 2 into 2a plus 20d, 20d, अब देखिएगा, इस वाले 2 से 2 को काट दिया जाए, यहाँ पे कितना बचा, 18 और यहाँ पे कितना बचा, 21, देखिए, a plus 7d, बराबर 0 है, इसका मतलब यह हुआ, अगर हम 2 से multiply कर दें, तो 2a plus 14d, बराबर कितना हो जाएगा, 0, इसको लिख दीजे, 2a plus 14d, प्लस 3d, है न, तो कितना बचेगा, 2a plus 14d की जगा पर 0 रखेंगे, तो यह 3d बचेगा, यहाँ पे, 3d divided by, और यहाँ पे लिख दीजे, 2a plus 14d, प्लस 6d, है न, तो 6d बचेगा, यहाँ पे, एक काम करेंगे, d से d को काट देंगे, d से d काटने के बाद कितना आएगा, यह आजाएगा, अठारह बटे 21, गुडे 3, बटे 6, है न, 3 सते 21, 6 कन्नम 6, तरिक 18, कितना आजाएगा, यह 3, अनुपाते 7, है न, इन दोनों का रेशियो कितना होगा, तीन रेशियो, साथ होगा, कौन सा आप्षन से हो जाएगा, टू में, ए वाला आप्षन करेक्ट हो जाएगा, आगे चलेंगे, 3, कॉस्टर में 3 के रहा है कि 99 और 1001 के बीच, ऐसी प्राक्तिक संख्याओं का योग जाद किजिए, जो जो आद 11 से डिविस्बल होगी, तो 99 और 1001 के बीच में चाहिए को, तो भाई इस के बाद 11 अहड़ करेंगे, तो 110, 110 के बाद कोंसी 11 से डिविस्बल होगी, 121, डोट, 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 लाश्ट में 1001 नहीं होगी, 1000 भी नहीं होगी, 9995 भी नहीं होगी, 999, 990 ही तो होगी लास्ट में 11 नहीं है 990 और इसमें अगर 11 एड़ कर देंगे तो यह तो आगे पहुंच जाएगी तो वहां तक नहीं जाएगी 990 इनके बीच चाहिए हमको ना ठीक है इनके बीच में चाहिए तो कोई दिक्कती नहीं है हम तो यह आगई अब हम निकाल लेते हैं कि हमारे पास कितने टर्म्स हैं कितने पद हैं तो लास्ट टर्म का फार्मूला क्या होता है 990 अंतिम पद एन बराबर होता ए 110 प्लस एन माइनस 1 इंटू डी डी कमान कितना 11 सबी तरफ से पूरे से 11 लेके तो डिवाइड कर दिया जाए तो 11 नहीं है कितना 99 यह नहीं कि 90 आ जाएगा और यह कितना हो जाएगा 10 प्लस एन माइनस 1 अच्छा अब देखेगा यहां पर हमने कहा कि 11 कमल यहां पर 10 हो गया ठीक है अच्छा फिर आप यह देखे 90 और इधर बचेगा 9 9 इधर घटाएंगे तो एन बराबर कितना आ जा इक्वल्टू तो कितना आ जाएगा 81 डिवाइड़ेड बाइटू इंटू ए प्लस एल ए कितना है 110 एल कितना है 990 इन दोनों को एड करेंगे इसो देंगे 1000 हो को 1100 हो जाएंगे यह आ जाएगा 81 बटे 2 गुडे 1100 ताट देंगे इसको तो 550 आ जाएगा फिर कर देंगे इन पान सो पच्चास 81 गुडे 550 करेंगे तो यह वाला ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा चावालिस पान सो पच्चास है ना सी वाला ऑप्शन करेक्ट आ जाएगा आगे बढ़ेंगे क्वेस्चन नमबर 4 की तरफ के रहा है कि 5 वेक्ती 6 गेंटे 6 दिनों तक है ना आपको सीधा सा फार्मूला इस्तमाल करना है यहाँ पर क्या M1, D1, H1 divided by कितना W1, work कितना हुआ work कितना हुआ, W1 equal to M2, D2, H2 divided by W2 आईए अब दोनों कंडिसन से देखते हैं क्या हमसे पूछ रहा है के रहा 5 वेक्ती 6 दिनों तक 6 गेंटे प्रती दिन काम करके 10 खिलोने बनाते हैं 5 वेक्ती 5 आदमी है, 6 दिन काम करते हैं, प्रती दिन 6 गेंटे काम करते हैं और 10 खिलोने बनाते हैं, काम कितना हो रहा है, W हो रहा है M2 तो करा 12 आदमी कितने घंटे हमें नहीं पता लेकिन यह पता घंटे कितने 8 पता दिन नहीं पता है यह 8 है बटे W2 16 खिलोना बनाते हैं ठीक है 8-98-8-21-16-21-22-25-10-5-95 यह दोनों हो गए कितने कैंसिल कितना हो गया है अब यह 12 बारत छे गुड़े 636 कितना जाएगा तीन है ना यानि कि दीटू पर आबर कितना जाएगा तीन तो कितने दिन लगेंगे इनको तीन डेज में 16 खिलोने बना देंगे है ना तो कौन सा अप्षन सही हो जाएगा चौत्थे में ए वाला अप्षन सही हो जाएगा question number 5 देखेंगे question number 5 कह रहा है कि find the general value इसकी general value find करनी है देखेंगे यहां पर लिखा हुआ है 10 theta plus 10 2 theta equal to अब इसको उधर ले जाएंगे root 3 आप लेंगे common अगर root 3 common लेंगे तो कितना आ जाएगा 1 minus का 10 theta 10 2 theta है ना 10 theta 10 2 theta तो कितना आ जाएगा अब यह आ जाएगा 10 theta plus 10 2 theta divided by 10 theta plus 10 2 theta divided by आ जाएगा 1 minus 10 theta 10 2 theta is equal to कितना अंडर root 3 10 a plus 10 b का फार्मूला बन रहा है यानि कि 10 a plus 10 b यानि कि 10 theta plus 2 theta यानि कि यह बन जाएगा 10 3 theta is equal to 10 60 10 60 का मतलब pi by 3 अब देखेंगे अब 10 theta पर आपर जब 10 alpha होता है तो theta is equal to का होता है n pi plus alpha यानि कि 3 theta is equal to कितना हो जाएगा इसका general value n pi plus pi by 3 यानि कि अगर हम इसको theta निकाले है आँसे तो pi को ले ले है common लेना चाहें तो pi common ले ले तो यह pi by 3 equal to आ जाएगा कितना n plus 1 बटा 3 हैना कौन साप्षन से हो जाएगा 5 में c वाला option जो है कि find the general value of theta किरा theta की general value find कीजिए देखिएगा याँ पर theta की हम general value find करेंगे 7 cos square theta लिखा है न हम चाहा रहे हैं कि इसको आप लिख दो 4 cos square theta plus 3 cos square theta अलग कर दीजिए इससे plus ये कितने लिखे हैं 3 sin square theta ये लिखा हुआ है plus 3 sin square theta equal to कितना 4 अब देखिए इसकी जगह पर कितना आ जाएगा 3 लेंगे common तो ये आ जाएगा 1 तो ये आ जाएगा 4 cos square theta plus 3 into 1 हो जाएगा 3 into 1 equal to कितना हो जाएगा 4 3 लेंगे common cos square theta plus sin square theta ये जगा पर 1 रखेंगे हो जाएगा ये फिर कितना हो जाएगा 4 cos square theta is equal to 4 minus 3 मतलब की 1 और ये आ जाएगा cos square theta is equal to कितना आ जाएगा 1 बटे 4 अच्छा अब ये cos square theta is equal to कितना cos square pi by 4 pi by 4 मतलब 45 pi by 4 ने एक बटे 2 कवर गए एक बटे 2 किसका मान होता है pi by 3 टिक है चलिएगा तो जब भी cos square theta पराबर cos square alpha होता है तो theta पराबर formula क्या यूज करते हैं n pi plus minus alpha plus minus alpha ये इसकी general value हो जाएगी n pi plus minus alpha यह निकि 6 में कौन सा option सही हो जाएगा b वाला option सही हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 7 कराक कि 10 theta पराबर b by a तो value निकालना है दिखेगा इस person को हम general तरीके सभी कर सकते हैं लेकिन अगर थोड़ा सा हम दिमाग लगाएं हम चाहे रहे हैं कि यहाँ पर theta का मान ऐसा कुछ निकाल लिया जाए जिससे कि थोड़ा सा आसानी हो जाए एक काम करें अगर हम यहाँ पर let कर लें कितना b is equal to 1 let कर लें और a is equal to root 3 let कर लें फिर दोनों जगा option satisfied करवा लिये जाएगा देखेगा यहाँ पर तो 10 theta बराबर कितना आ जाएगा इस condition में जब वो दिया है उसने 10 theta बराबर b by a मतलब कि 1 बटे under root 3 तो यह आ जाएगा 10 theta बराबर 10 30 10 30 यानि कि theta बराबर कितना आ गया 30 अंस आ गया theta का मान आ गया 30 अंस उठा के यहाँ पर रख दिया जाए है ना देखेगा किसकी value निकालनी है a cos 2 theta a cos 2 theta plus b sin 2 theta की value निकालनी है a का मान कितना रखा है हमने under root 3 और cos 60 यह cos 60 हो जाएगे theta एक जगह पर 60 अंस रखेंगे plus b का मान है 1 और यह भी हो जाएगा sin 60 यह हो जाएगा under root 3 बटा 2 cos 60 का मान एक बटे 2 होगा plus sin 60 का मान कितना हो जाएगा sin 60 का मान होता है under root 3 बटा 2 under root 3 बटा 2 under root 3 बटा 2 मिला के कितना आ जाएगा ये अंडरूट 3 अब देखिए कौन से option में A बदाबर राज़ाग्म रखने पर अंडरूट 3 देदेगा तो देखिएगा ये क्या देगा हमको वो option सही होगा जो A बदाबर under route 3 रखने पर doinडरूट 3 देदे देखिएगा ये तो आजाएगा दो अंडर रूट तीन तो यह तो अप्सन हो नहीं सकता और यहां पर अगर A आया सीधा तो A बराबर अंडर रूट तीन यानि कि कौन सा अप्सन से हो जाएगा B वाला अप्सन से हो जाएगा शेविंध का B क्या होगा करेक्ट हो जाएगा Question number 8 में कह रहा है कि the value of cot अब देखिए यहां पर आपको पता है cot theta into 10 theta दोनों into में है जब भी cot theta into 10 theta into में आएगे 10 theta को आप convert करोगे 1 by cot theta हो जाएगा और यहां पर क्या लिखा 1 क्या लिखा है 1 plus 10 pi by 10 का मतलब हो गया sorry sine pi by 10 का मतलब हो गया sine 18 into cos pi by 5 का मतलब क्या हो गया 36 ठीक है सारी value रख दिया जाए अपने आप आसान हो जाएगा यह shine 18 का मान कितना होता है sine 18 का मान under root 5 minus 1 divided by 4 into और cos 36 का मान under root 5 plus 1 divided by 4 calculate कर लीजिए 1 minus कितना हो जाएगा a plus b a minus b a square minus b square under root 5 का square minus 1 का square यानिकी 5 minus 1 यानिकी 4 उपर कितना आया उपर आ गया चार और नीचे कितना आ गया 16 कटा दिया जाए चार चोक 16 फिर यह क्या हो जाएगा वन से गटाएंगे इसको तो 1 minus 1 by 4 का मतलब कितना हो गया 3 by 4 कौन सा option सही आ गया 8 में c वाला जो option है कितना जाएगा वन प्लस एक बटा चार यानिकी कितना बन जाएगा पांच बटा चार कौन सा option सही हो जाएगा 8 में बी वाला option करेक्ट हो जाएगा ना बी है बी क्यों प्लस था चलेगा आगे बढ़ेंगे question number 9 question number 9 में करना था value आप court 1 court 2 अब देखे हमको value निकालनी है court 1 court 2 court 3 court 3 answer dot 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 कहीं पर हमको court 90 से मुलाकात होगी है ना 90 होगा सभी गुड़ा में है सभी क्या है गुड़ा में है और आगे dot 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 कितना आ गया court 189 कहानी पूरी खतम हो जाती है जब court 90 क्या हो जाता है जीरो हो जाता है है ना तो कहने का मतलब यह है कि जितने भी टर्म रहें होंगे multiply में इसके 0 हो जाने के बाद है ना वो सभी क्या हो जाएंगे 0 हो जाएंगे यानि कि इसकी पूरे की value क्या हो जाए कि 0 सभी का multiply 0 आ जाएगा बी नाइन का बी वाला option करेक्ट हो जाएगा और स्रमार 10 क्या इन ट्राइंगल A B C देखिए किसी ट्राइंगल A B C में हमें क्रूप करना क्या होगा हमें काम करते हैं हम equilateral triangle ले रहें है ना मतलब कि तीनों भुजाएं बराबर A A बराबर है B के बराबर है C के तीनों भुजाएं बराबर है अगर तीनों भुजाएं बराबर है तो आपको पता है कि कोड़ A बराबर कोड़ B बराबर कोड़ C बराबर कितना होता है शाठंस होता है और अगर हम डेल्टा की बात करते हैं तो डेल्टा बराबर कितना होता है डिल्टा बराबर होता है अंडरूट 3 बटे 4 A square अंडरूट 3 A square बटा 4 यह होता 6 तरफल क्या निकालना है हमको यह चेक किया जाए हमें निकालना है B square sin 2 C plus C square sin 2 B सब की जगा पे हम A रखेंगे चलिएगा रखते हैं B square sin 2 C B square shine 2C plus C square shine 2B देखेगा A और B और C सब बराबर है इसकी जगप A रख दीजे तो A square C की जगप भी A, B, C सब भी बराबर है तो हम चाह रहे हैं कि A, B, C की जगप B और C की जगप भी अंगल A ही रख दिया जाए तो ये अब आ जाएगा हमारे पास क्या जाएगा 2A square shine 2A A का मान रखो साथ हंस एक ही में कनवर्ट कर लो जब अंगल B और C बराबर हैं बोजा B और A और C सब भी बराबर हैं तो किसी एक करेक लीजे कोई दिक्कत नी तो 2 हो जाएगे ये पाद हमारे कितना 2A square shine 120 shine 120 का मान कितना होता under root 3 बटा 2 under root 3 बटा 2 90 plus 30 cost 30 cost 30 का मान कितना होता under root 3 बटा 2 2 से 2 card दीजे कितना आ गया है यहां से under root 3A square और यहां देखिए under root 3A square यहां से निकारें तो किसके बराबर आ जाएगा 4 delta किसने बराबर आ जाएगा यह 4 delta तो कौन सा अप्षन से ही हो जाएगा इसमें दस में डी वाला अप्षन जो है वो करेक्ट हो जाएगा क्वेस्टन अबर ग्यारा किरा इन ट्राइंगल एबी सी करा किसी ट्राइंगल एबी सी में कोर सी बरावर 90 अंस है तो हमें निकालना है 10 A-B by 2 तो एक रिलेशन होता है अगर वो रिलेशन हमें पता है तो बहुत अच्छी बात है क्वेस्टन आराम से निकल जाएगा A-B 10 A-B by 2 equal to होता है कितना A-B divided by A plus B अगर यहाँ A-B है तो यहाँ भुजाओं का A-B होगा और यहाँ इसका जेस्ट अपोजी टेंगल होगा A और B है न तो C होगा तो कौर्ट C by 2 यह फार्मूला होता है C का मान 90 अंस है तो रख लिया जाए हाँ पे A-B बटा A plus B और यह आजाएगा साहब कौर्ट 45 का मान 1 रखोगे तो A-B बटा A plus B into 1 तो कौन सा ओप्षन सही हो जाएगा C वाला ओप्षन सही हो जाएगा Q11 का C क्या होगा और करेक्ट होगा आगे बढ़ेंगे Q12 की तरफ कराएदा साइड आप दा ट्राइंगल कराएदा ट्राइंगल की साइड दी गई है हमें 8, 10 और 12 देख लेते हैं आपे एक ट्राइंगल बना लिया जाएं एक ट्राइंगल है कोड A, कोड B, कोड C ठीक है A की सामने की भुजा 8 हम सबसे छोटी ले रहे हैं 8 cm, C के सामने की भुजा जो है सबसे बड़ी है वो 12 cm, आपको पता है जो बड़ी भुजा होती है उसके सामने का कोड भी बड़ा होता है, चलेगा फिर इसके बाद B के सामने कितना है 10 cm, हमें निकालना क्या greatest एंगल और क्या निकालना है least एंगल, सबसे बड़ा कोड और सबसे छोटा कोड के बीच में relation निकालना है, सबसे छोटा कौन है, कोश A, तो कोश A बराबर कितना हो जाएगा, B square plus C square minus का A square divided by 2BC, ना B square कितना हो जा जाएगा, plus C square कितना हो जाएगा, 144 minus कितना हो जाएगा, यह 64, अब बटे कितना, 2 into B, B का मान दिया गया है, 10 और C का मान दिया गया है, 12, ठीक है, चलेगा, 64 इससे हम घटा देंगे, तो कितना बचेगा, C 180, है ना, अरे 64 इससे घटा देंगे, किससे, 144 से, 144 से घटाएगे, 80, इसके साथ मिला के कितना हो जाएगा, 180, तो 180 बटे कितना आजाएगा, 2 गुडे, 10 गुडे, 12 का देंगे, इससे, 29, 18, 9 हो जाएगा, और कातेंगे, तो 3 बटे, 4 आ जाएगा, कॉष a का मान, 3 बटे, 4 आगया, हम तलासते हैं, कॉष c कितना हो जाएगा, A square, A square कितना है, 8, 8 का square कितना हो जाएगा, 64, A square, plus B square, 100, minus C square, 144, बटे, कितना हो जाएगा, 2, A, B, 2, A का मान कितना है, 8, B का मान कितना है, 10, calculate करते हैं इसको, 100 सीधे घटा देंगे, माइनस के 44, माइनस के 44 को इससे और घटाया जाए, तो 20 बचेगा उपर, 20 बटे, 2, गुड़े, 8, गुड़े, 10, 10 और 20 कर जाएगे, कितना जाएगा, 1 बटे, 8, अच्छा, अब एक काम और करना है, छोटा सा, देखेगा, यहाँ पे हमें पता है, कि कॉश 2, A, बराबर कितना होता है, 2 कोश, इसक्वयर, A, माइनस 1, तो देखेगा, यहाँ पे, 2 कोश, इसक्वयर, A, कितना हो जाएगा, 9 बटे, 16, गुड़े, 16, माइनस 1, ठीक है, यह खाड़ देगे, यह आ जाएगा, 8, कितना जाएगा, 1 बटे, 8, 9 माइनस, 8, बटे, 8, गुड़े, 8 और 1 बटे, किसके बराबर कॉसची के बराबर क्वा सी और यह कितना हो जाएगा अब कोउस टू ए बराबर कोउस सी दूनों तरफ से कॉस से कोश था देंगे तो क्या हो जाएगा सी जो फौर Band सी है वो डवल है किसका ठोर एंगल का नहीं से बराबर किसका उन に शी वाला option correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 13 की तरफ है ना question number 13 question number 13 में कह रहा है कि integration dx divided by x x की power n plus 1 किसके बराबर होगा वैसे simple सी बात है कि यह formula है हमको concept के रूप में याद होना चाहिए कि 1 upon n log x की power n बटे x की power n plus 1 के बराबर होता है लेकिन हम यहाँ पर कर भी लेते हैं हम यहाँ पर क्या करेंगे लिट करेंगे x की power n plus 1 is equal to t लिट करेंगे differentiate करेंगे तो n into x की power n minus 1 dx is equal to कितना आ जाएगा dt के बराबर हो जाएगा है ना अब अगर हम यहाँ से निकालें इसको यह आ जाए dx देखो power 1 है न तो उसको बटे में ले लो यह इदर n है तो इसे divide में ले लो n ठीक है x की power n यहाँ divide में आएगा तो यह dt और x की power 1 की जगह पर क्या रख सकते हैं into x की power n x की power n प्लस 1 है न इक्वल टू अब देखेगा यहाँगा integration dx बटे x इसकी जगह पर हम क्या रखेंगे dt 1 और dt तो यह हो गई हमारी dt बटे यह क्या हो गया t हो गया देखेगा x की power कहा था यह है x की power n प्लस 1 यह तो t हो गया और यह कितना हो जाएगा आगे t-1 आ जा आप फिर क्या करें इनको हम fraction से तोड़ेंगे है ना ठीक है अंसिक बिनने से तोड़ेंगे partial fraction करेंगे तो partial fraction करने पर इसका आएगा 1 upon t 1 upon t और minus का 1 upon t-1 देख लेते हैं करके t-1 हो जाएगा minus का t हो जाएगा और अच्छा यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत आएगी एक काम कर करते हैं यहाँ पे यह ले लेते हैं और यहाँ पे कह लेते हैं ती है ना यहाँ पे कहले लिया जाए ती ले लिया जाए अब देखिएगा अब अराम से हो जाएगा देखिए टी माइनस कर जाएगा यहीं सेम बचेगा कोई दिक्कत नहीं और यह हमारा हो गया क्या डीटी यह आजाएगा एक बते n अच्छा कितना हो गया यह log आजाएगा t-1 log t plus c ठीक है plus c कोई दिक्त नहीं अब देखेगा log m minus log n इसे हम लिख सकते हैं क्या log m m का मतलब t-1 और t-1 किसके बराबर x की पावर n के x की पावर n x की पावर n divided by t t किसके बराबर हो जाएगा x की पावर n plus 1 और यह क्या हो जाएगा plus c हो जाएगा x की पावर में n ठीक है कौन सा अप्फन d वालो अप्शन सा ही हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 14 question number 14 में हमसे दिया है कि function of x plus function of minus x equal to 0 दिया है तो यानि कि हम fx बराबर क्या लेख सकते है minus का यहाँ पर यह लेख सकते है या हम यह ले ले लेते क्या डारेक्टी हम इस वाले कहारों को लेते है उसको उधर बेज देते यानि कि यह आ जाएगा f minus x is equal to minus का fx और जहाँ पर भी ऐसा होता है उसे हम odd function बोलते हैं कैसा function है यह odd function है है ना odd function है और हमें पता है कि integration of odd function odd function का जो integration होता है वो क्या होता है even function होता है क्या होता है even function होता है और even का odd होता है ठीक है तो कौन सा option से हो जाएगा यहाँ पर b यानि कि integration ft dt क्या हो जाएगा even function होगा से वो क्या है और फंसन है तो जो fx और ft दोने के बाते हैं कोई बात नहीं तो क्या होगा अगर वो और है तो इसका integration क्या आएगा इवन फंसन आएगा यानि कि 14 में कौन सा सही हो जाएगा बी वहला पद है है ना चारवा पद मतलब t3 प्लस 1 एक्वल टू कितना है पांच बटे दो चारवा पद मतलब क्या हुआ आर कमान यहां पर कितना है तीन आर कमान कितना है तीन और जो चारवा पद है ना वो मतलब क्या हो गया X की पावर 0 तो हमने एक R बरावर फार्मूला पढ़ा था ना एन अलफा माइनस M बटे अलफा प्लस बीटा है ना यह देखिए R हमने कहां से पकड़ा चारवा पद कह रहा था तो चारवा पद का मतलब क्या होता है कि R प्लस 1 यानि कि 3 प्लस 1 एक R कमान कितना है या पर 3 ठीक है R कमान 3 आ गया और X की पावर 0 के लिए जब हम R निकालेंगे तो क्या होगा X की पावर 0 एक से सोतनतर के मतलब X की पावर 0 यानि कि X की पावर M के लिए जब भी हम R निकालते है तो क्या होता एन अलफा माइनस M बटे अलफा प्लस बीटा आ यानि कि XC power 0 बटा अलपा प्लेस बीटा यानि कि 1 प्लेस 1 तो कितना जाएगा 2 3 गुड़े 2 बराबर कितना N कितना जाएगा N बराबर 6 कौन सा अप्शन सही हो जाएगा C वालो अप्शन सही हो जाएगा 15 में C correct होगा आगे बढ़ेंगे question number 16 question number 16 में कह रहा है कि इसका वर्गमूल क्या होगा है ना वर्गमूल निकालेंगे और जरूर निकालेंगे पहले हम क्या करें हम चाह रहे हैं कि इस वाले पद को लेट किया जाए और इसको फिर X2 प्लेस 1 बड़ X है ना को P मान लिजे X minus 1 by X is equal to P square करेंगे X square plus 1 by X square is equal to 1 by X square minus 2 आएगा और इधर P square होगा minus 2 को उठा के दर रख दीजे P plus 2 हो जाएगा अब उठा के सारी values यहाँ पर रख दी जाएं इसकी जगा पर रखना है इसकी जगा पर रखना फिर देखना है क्या आने वाला है है ना तो देखेगा यह कितना आ जाएगा आएगा P square plus 2 ठीक है minus 4i 4i देखेगा यह लिखाओ 4 by i हम चाहरे है जो minus है इसको plus बना लो जो minus है उससे plus बना लो चलो भी रहने दीजे वही रहने दीजे कोई दिक्कत नहीं ठीक है और यह इसकी जगा पर कितना रखना है हमको P रखना है P और minus का कितना यह 6 calculate किया जाए इसको यह आजाएगा P square ठीक है P square हो गया अच्छा और minus का देखो plus का 2 है minus का अच्छा है तो यह minus का 4 बचेगा ठीक है 1 by I की जगह पर minus का I रख सकते हैं यह minus 1 की जगह पर I square रख दीजी I square से I square कर जाएगा तो एक I बचेगा मतलब की हमारे सामने आने वाला है क्या 4 I P plus का क्या आएगा 4 I P थोड़ा सा और smart तरीके से इसको सोचते हैं हमें चुकि किसका वर्गमूल निकालना है है ना देखेगा यहाँ जाएगा P square और इससे भी हम लिख सकते हैं क्या प्लस रहने दें और इससे लिख दें 2 I का square 2 I का square plus 2 into P into 2 I देखेगा A square plus B square plus 2 A B मतलब यह बन चुका है क्या P plus 2 I का whole square अब निकाल दीजिए आप इसका वर्गमूल है ना अब आप इसका 일단 निकाल दीजिए वर्गमूल क्या निकालना था हमको question में निकालना है root किसका यही P plus 2 I का P plus 2 I का यह तो हमने भी terms को simplify किया था अब इसका वर्गमूल निकालना है question क्या करा है square root find करना है तो कितना आ जाएगा ये ये आएगा plus minus p plus 2i है ना equal to plus minus p p का मान कितना दिया गया हमको x minus 1 बटे x x minus का 1 बटे x plus कितना 2i कहां पे है ऐसा option b वाले में same same डिक्टो एक्स तम यही option देख रहा है है ना तो 16 में कौन सो option सही हो जाएगा b वाला option सही हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 17 की तरफ question number 17 कहरा है if the coefficient of the quadratic equation are rational and quadratic equation कहरा है coefficient जो है quadratic equation के जो गुलांक है rational है and the coefficient of x square b 1 x square का जो coefficient है वो क्या है 1 है the equation whose one root is pi by 8 अच्छा अगर इसका एक root जो है 10 pi by 8 है कितना 10 pi by 8 10 pi by 8 का मतलब pi की जगा पे 180 रखेंगे है ना जब भी root क्या होते हैं इसे हम लिख सकते हैं minus का 1 plus का root 2 जब भी roots irrational होते हैं तो वो हमेशा conjugate में होते हैं तो इसका conjugate क्या हो जाएगा minus का 1 minus का square root 2 है ना निकाल दीचे sum of root sum of root कोफिसियंट 1 कह रहा है हम इसका 2 minus 1 अंदर root 2 plus 1 भी ले सकते थे लेकिन वो हमारे लिए समस्या खड़ी कर देगा हम से कह रहा है कि सभी जो गुलांग है वो क्या होने चाहिए rational होने चाहिए अगर हम by chance root 2 minus 1 root 2 plus 1 लेंगे जो sum निकालेंगे है ना तो क्या हो जाएगा 2 root 2 आएगा और उसका गुलांग x का गुलांग जो होगा irrational हो जाएगा जबकि उसने सीधा बोला है कि वो क्या है rational है तो हमने क्या कि अब पलट लिया उसे root 2 minus 1 को हमने लिग दिया 1 minus root 2 और फिर इसका conjugate ले लिए हमने ठीक है तो sum of root निकाला जाए दोनों का योगफल निकाला जाए तो दोनों को जोडेंगे तो minus का 2 आएगा sum of product निकाला जाए product of roots निकाला जाए दोनों का product निकालेंगे तो कितना आजाएगा 1 minus 2 यानि कि ये कितना जाएगा minus 1 ठीक है अब equation क्या हो जाएगी quadratic equation x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta equal to 0 है ना अब देखेगा ये हो जाएगा x square minus alpha plus beta की value कितनी minus का 2 minus minus मिला कि कितना हो जाएगा plus का 2x और alpha into beta minus का 1 हो जाएगा equal to 0 ऐसा कोई question दिख रहा है बिल्कुल दिख रहा है कौन सा 17 वाले में a वाला option जो है सेम दिख रहा है x square plus 2x minus 1 जिसके सबी coefficient सबी गुलान को जो है वो क्या है rational है तो 17 में कौन सा अपफ़न सही हो जाएगा a सही हो जाएगा आगे बढ़ेंगे सर question number 18 question number 18 करा है if y is equal to 9 sin square x plus 16 कौसे की square x plus 4 then find y minimum करा है कि इस y के minimum value याद कीजिए तो देखें कि एक बात याद रखेंगे कुछ है ना एक concept इसे याद रखेंगे हमेशा काम आएगा कभी भी अगर हमको दिया जाए क्या y is equal to दे दिया जाए a square sin square x a square sin square x plus b square cos square x plus c या हमको यही sin equal to दे दिया जाए sec के focus यहाँ आ जाए a square cos square x plus b square sec square x plus c या दे दिया जाए y equal to a square tan square x plus b square cot square x plus c तो यहाँ पे हमेशा जो इस y की value होगी यानि कि y minimum होगा वो क्या होगा वो होगा 2ab plus c और अगर y max पूछा जाए तो वो क्या होता है not define होता है उसे define नहीं किया जा सकता इस condition में उसे not defined y का धिक्तम मान define नहीं किया जा सकता y का minimum मान हो सकता है क्या 2ab plus c आते हैं यहाँ पे तो y equal to देखिएगा y equal to यह लिखा 3 का square shine square x plus 4 का square causec square x plus 4 तो हमें निकालना क्या है y minimum तो कितना आ जाएगा 2a a का मान कितना है 3 और इस का मान कितना है 4 ठीक है plus c का मान कितना है 4 कितना आ जाएगा अब यह यह आ जाएगा 6 चोबिस 24 प्लस 4 24 और 4 जोड़ेंगे कितना जाएगा 28 तो याद रखेंगे y minimum इस case में इस तरह का format जब भी हमको मिलेगा तो y minimum क्या होता है 2 a b plus c कौन सो अप्फन से हो जाएगा 18 का जो b वाला है वो option correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे सर question number 19 की तरफ question number 19 में कहरा है कि किसी रासी का 2 वर्सों का चकबधी बयाज इतना दिया गया है शाधारण बयाज इतना दिया गया है तो बयाज की दरग्यात कीजिए बहुत ही अच्छा question है है ना देखेगा पहले तो 2 वर्सों का साधारन ब्याज हमको दिया है एशाई दिया वो कितना दिया है 40 तो कितना जाएगा P into R into यानि कि मूल धन गुड़े दर गुड़े शमे बटे 100 equal to कितना 40 ठीक है 2 से काट दिया जाए इसको तो ये कितना जाएगा 20 आ जाएगा P into R बराबर कितना जाएगा 2000 आ जाएगा P R कितना हो जाएगा 2000 अच्छा एक फार्मूला आपने और पढ़ा है है ना फार्मूला क्या पढ़ा है जब भी हमें ये दिया जाए CI और SI है ना दोनों दिया जाए तो CI माइनस SI यानि कि दोनों का जो अंतर होता है बराबर किसके होता है P into R by 100 का स्क्वाएर है ना तो देखिए दोनों को घटाएंगे तो कितना आ जाएगा दसमलो 8 0 दसमलो 8 0 into PR into R देखिएगा आर स्क्वाएर है तो PR into R लिग दिया उसको और ये कितना हो जाएगा 100 into 100 चलिएगा रखते हैं वैलू दसंबलो 8 तिया आजाएगा 8 0 बटे में कितना आजाएगा 100 equal to PR कमान कितना रख देंगे 2000 गुडे R बटे 100 गुडे 100 काटा जाए इस वाले 100 से इस वाले 100 को काट दिया जाए 1 0 से 0 2 0 से ये 0 कट गए ठीक है अब कितना बचा भाई यहाँ पे R बराबर आ गया 80 बटे 20 20 चोक 80 यानि कि R बराबर कितना आ गया 4% कौन सा ओप्षन सही हो जाएगा D वाला ओप्षन करेक्ट हो जाएगा ना उन्नेस में D सही होगा आगे बढ़ेंगे Question number 20 किस समय के लिए एक ही मूलदन पर चक्रवद्धी ब्याज और साधारन ब्याज का अंतर जो है समान होता है तो देखेगा तो किस समय के लिए ऐसा होता है तो एक वर्स के लिए है ना एक वर्स के लिए SI और CI दोनों क्या होते हैं बराबर होते हैं ठीक है एक वर्स के लिए S.I.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E.E. में दोनों बराबर होते हैं ठीक है चलेगा आगे बढ़ेंगे question number 21 21 कि कराया कि how much will be amount will be 10,000 amount two in three years at compound interest कराया compound interest अलग-अलग सालों की लग रही है तो कह रहा है जो 10,000 हो कितना होगा तो जो हमारा amount होगा amount equal to principal into कितना होता है one plus r1 बटे 100 into one plus r2 बटे 100 into one plus अलग-अलग year का होता है एक एक साल का जब भी अलग-अलग year दिया जाएगा तब ऐसे करेंगे है ठीक है चलेगा पी कितना दिया गया है 10,000 दस हजार into कितना हो जाएगा भीया यह हो जाएगा एक प्लस दो बटे पहले कितना दिया कि दो बटे 100 और फिर दी गई है one प्लस चार बटे 100 फिर दी गई है one प्लस पांच बटे 100 ठीक है चलेगा फिर यह कितना हो यह हो जाएगा 10,000 into करेंगे इसको काटेंगे देखो तो पच्चास आएगा यह कितना जाएगा 51 बटा पच्चास गुड़े 25 चोका सो चार पचीस आएगा तो यह कितना हो जाएगा 26 बटे 25 गुड़े पांद निदस 20 हो जाएगा नीचे यह आजाएगा 21 बटे 20 ठीक है क जिरो से इस वाले जीरो को कार देंगे तो यह दो जीरो कर जाएगे ठीक है दो जीरो इसके कर जाएगे अब बचा कितना हमारे पास एक तो बचा शो गुड़े कितना बचा 51 है ना गुड़े 26 इसको कार देजे दो एक अन्नम दो और यह कितना जाएगा 13 तो तेरा 25 गुड़े 5 इस पास इसको काट देंगे 4 आ जाएगा ठीक है अब हमारे पास सिर्फ क्या बचा 5 तो ये गुड़ा करेंगे चाहे तो 2 को मत काटिए वही रहने दीजिए यहां 26 लिख लिजिए यहां पे लिखेंगे 26 और इस 13 को चुप चाप रहने दीजिए चलिए और ये गुड़े 2 कर दीजिए तो 10 हो जाएगा ठीक है अब उपर कितना बचा अब हमारे पास बचा क्या चार गुणा 51 गुणा एक मिल देख लें देख रहा है ना चीक है चार गुणा 51 गुणा हो जाएगा 26 गुणे कितना 21 डिवाइड़ बाई पूरे का डिवाइड कर देना क इससे 10 से तो इसका आप गुड़ा करेंगे तो गुड़ा करने पर आएगा 1,1,1,3,8,4 बटे 10 है कल्कुलेट करिएगा 1,1,1,3,8,4 रुपया हो जाएगा कौन सा ओप्षन सही हो रहा है 21 वाले में A option क्या होगा correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 22 की ओर question number 22 के रहे हैं हम कह रहा है कि A 75 meter long train is moving at देखे ट्रेन की चाल निकाल लिया जाएगा तो इसकी सपीड कितनी दी गई है चमवन किलो मीटर प्रती घंटे को मीटर प्रती सेकंड में बदलने के लिए पांच बटे अठारा से गुड़ा करते हैं क्यों बदल रहे हैं क्योंकि जो distance दी गई हो मीटर में दी गई है ना पांच बटे सपीड कितनी आ गई 15 मीटर प्रती सेकंड अब देखिए यह जो ट्रेन है करा कि how much time will it cross a platform length 15 मीटर किरा कि 15 मीटर लंबे प्लेट फार्म को कितने समय में क्रोस कर जाएगी 75 मीटर लंबी ट्रेन तो जब भी ट्रेन की लंबाई क्योंकि जो ट्रेन क्रोस करेगी तो अपनी लंबाई को क्रोस करेगी और प्लेट फार्म की लंबाई पूरी क्रोस करेगी मतलब उसे 75 यह भी चलना होगा 15 यह भी चलना होगा यानि कि जो total distance होगी अगर हम यहां से time निकालना चाहें समय निकालना चाहें तो total distance बटे क्या हो जाएगा speed है ना speed कितनी है उसकी पंदरा तो speed कितनी है भाई distance total कितनी है तो पंदरा 75 प्लेश पंदरा बटे में कितना भी या पंदरा तो कितना आ जाएगा यह नबबे बटे पंदरा एकन नम पंदरा च्छका नबबे 6 सेकेंड में वो train इसे पार कर जाएगी जो 15 मीटर पति शेके राम को train पास कर देगी पार कर देगी है ना आगे बढ़ते हैं question number 23 की तरफ question number 23 की राम को हम A लिख रहे हैं स्याम को हम B लिख रहे हैं और सोहन को C लिख रहे हैं कराए A और B यह नहीं कि A और B मिल करके कोई काम कर रहे हैं 36 दिन में है ना A प्लैस B कितना दिन लगा रहे हैं भया 36 दिन फिर इसके बाद श्याम को हमने B लिखा है B और C मिल के कितने दिनों में कर रहे हैं B और C मिल के कर रहे हैं 6 दिनों में फिर कौन हैं सोहन सोहन है C राम है A C और A मिलके क्या कर रहे हैं ये कर रहे हैं 45 दिनों में हम total work निकालेंगे इनका LCM निकालेंगे LCM आएगा 180 ये हमारा cool work है 180 total काम है इनकी सबकी निकालते है efficiency 180 बटे 36 करेंगे तो इसकी 6 पता चलेगी 5 और इसकी चलेगी 3 180 बटे 73 3 और इसकी पता चलेगी 4 मतलब इन सबकी efficiency सबको जोड़ दीजिए 2 इन 2 कितना हो जाएगा A प्लस B प्लस C दो बार A आया दो बार B दो बार C तो दो हमने ले लिया common और इनकी चमताओं को जोड़ा जाए 5, 3, 8, 4, 12 इनकी चमताओं से काड़ दिया जाए यह 6 बचेगा यहाँ पर यानि कि आजाएगा A प्लस B प्लस C बराबर 6 यह चमताओं किसकी A, B, C, 3 तीनों की मिलाके जो इनकी कारे करने की चमताओं वो कितनी है 6 और हमसे कह रहा है कि अगर यह एक साथ काम करें तो अब चमता है हमें दिन निकालना है हमें निकालना है कितना टाइम लगेगा अब अगर हम समय निकालना चाहते हैं तो क्या करेंगे कुल वर्क जो कुल वर्क है उसमें इन तीनों की इफिसियंसी से भाग दे देंगे तो kul work कितना है हमारे पास 180 और उन टीनों की छमता जो तीनों मिल के काम कर रहे हैं तीनों मिल के काम कर रहे हैं इनकी छमता दीगहा काट दीजे कितना आ जएगा 30 days 30 दिन कौन से बढ़ जाएगा 33 में C वाला options होगा वो correct हो जाएगा सांता है आगे पडہेंगे कौसरें नमेरचावबस की तरफ किस समुआ को हल करने की है ना किसी शुमा nochmal करने की प्रगर्थी की प्राइकता है एक बेट WrestleMania को प्रग्थी लड़की है अम् प्रग्थी को ए से लिख रहे हैं और है ना प्रग्थी को ए से लिख रहे हैं प्रगति ए और त्रिप्ति बी त्रिप्ति हल कर ले रही है मतलब प्रगति अगर हल कर ले रही है तो उसकी जो प्राइकता है वो कितनी है एक बटे तीन हम देख रहे हैं कि ना हल कर पाए तो वो भी हो जाएगी दो बटे तीन एक से घटा के निकालते हैं अच्छा त्रिप् अब देखे समस्या हल हो जाने का मतलब क्या हुआ कि समस्या हल हो जाए मतलब वो केस अटा लिया जाए जिसमें समस्या हल ना हो तो हम क्या करेंगे शमस्या को हल हो जाने की प्राइक्ता निकालनी है है ना कि जो problem है वो solve हो जा रही है शमश्या के हल हो जाने की प्राइक्ता शमश्या का हल हो जाना अब देखेगा हम यह मान के चल रहे हैं कि भाई ना तो हम हो केस ले लेते हैं जिसमें त्रिप्ती भी नहीं हल कल पाएगी और वो भी नहीं हल कर पाएगी कौन प्रगती, दोनों नहीं कर पाएंगी, और चुकि दोनों सोतंत्र घटनाएं हैं, तो दोनों के ना हल कर पाने की प्राइकताओं का गुलन फली, दोनों के A और B, यानि की त्रिप्ति और प्रगती के द्वारा ना हल करने की प्राइकता हो जाएगी, ठीक है, मतलब क्या, या ना हल कर पाना उसका भी सोतंत्र है और उसका भी सोतंत्र जब दोनों घटना है सोतंत्र होती है तो उस घटना की probability क्या होती है दोनों के इंटू के बराबर हो जाती है तो कितना हो जाएगा भाई वो वो जाएगा ना हल कर पाना तो लिखिएगा यहां लिखेंगे क्या वन मा माइनस क्या इसके नाहल होने की प्राइक ता इंटु इसके भी नाहल होने की प्राइक ता मतलब ना तो त्रगती कर पा रही है न तो को त्रिप्ती कर पा रही दोनों सब्द्रणग यह नहinka दीया one-कितना हो जाएगा यह有 जाएगा दो बटे तीन गुड़े एक बटे दो दो से दो गेंगे काट तो वन माइनस एक बटे तीन कल्कुलेट करेंगे दो बटे तीन आएगा कौन सू आप्षण सही हो जाएगा सी वाला आप्षण यहाँ पे 24 का बिल्कुल सही हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 25 question number 25 करा है कि दो पाइप A और B 8 गंटे 12 गंटे में एक खाली टैंक भर सकते हैं कोई खाली टैंक है हैना उस टैंक को यह 2 गंटे में भर सकते हैं जबकि pipe C 6 गंटे में एक पूर्ड टैंक खाली कर सकता है अच्छा इन दोनों का काम है भरना इसका काम है बाहर निकालना जब टैंक खाली होता है तो pipe A और B खोले जाते हैं दो गंटे बाद इसको भी खोला जाता है तो कर रहा टैंक कितने गंटे में भर जाएगा मान लो कि टैंक X गंटे में भर जाएगा मान लिज ज़िए कि एकदम time लग रहा है और A को कितना 8 लग रहा है तो Xπ8 हो गया यांनि कि कितना भाग भर गया यांनि कि X Keeping T Clap है A कितना 8 गंतेम भर रहा है तो X prim ourselves 8 भाग इसका भर गया s कि अंबर भर गया इसका भर जाएगा X सा बटे 12 total time में अगर बारा घंते चलेगा 12 गंटे इसके भरने की स्पीड 12 गंटे भर सकता तो 12 भाग ये भर देगा अगला वाला खाली कर रहा है लेकिन वो 2 गंटे बाद चालू किया जा रहा है तो जो टोटल टाइम है हमारा X उसमें से 2 गंटे बाद ये चालू किया गया था है ना तो हमने X माइनस 2 कर दिया ठीक है मतलब 2 गंटे कम चलता है तो बराबर ये इसको कितने लग रहे हैं इसे लग रहे हैं 6 गंटे बराबर क्या हो जाएगा 1 मिलके क्या होंगे ये भाग प्लस ये भाग प्लस ये भाग बराबर एक है तो होगा है न एक ही टंकी तो भरना है है न चलिएगा calculate करते हैं यहाँ पर ncm आएगा 24 divided by 8 3 24 3 x plus 12 24 2 x minus 24 24 का उपर गुड़ा तो 4 x हो जाएगा plus का कितना हो जाएगा 8 4 दूनी 8 plus 8 हो जाएगा equal to 1 अब देखेगा 3 2 5 5 में 4 गए x बचा x plus 8 बड़ाबर कितना 24 x बड़ाबर कितना हो जाएगा 24 minus 8 कितना आ गया भया 16 घंटे मतलब कि अगर यह 3 नल चालू रहेंगे तो 16 घंटे में टंकी क्या होगी भर जाएगी पूरी तरह से तो 25 में कौन सौप्षन सही हो जाएगा 25 का a option सही हो जाएगा देखिएगा यहाँ पर पहला question आपके सामने है 26 number 26 number कह रहा है कि a set x has 3 elements कि रहा एक set x है जिसमें 3 element है number of element कितने है 3 element है अच्छा पिर कह रहा है था number of element in power set आप power set तो पहले देखते हैं इसके power set में कितने element होंगे है power set में देखते हैं कितने element होंगे 2 की power 1 होता है 2 की power 3 हो जाएगा 8 इसके power set में 8 element हो जाएगे वो कह क्या रहा है हमें बताना number of element in power set आप power set आप x मतलब कि अब हमें क्या चाहिए इस power set के भी power set में element चाहिए तो अब देखिए इसके power set में कितने element है 8 तो इसके power set half power set में कितने element होंगे 2 की power 8 मतलब कि कितना हो जाएगा 256 कौन सा option से ही होगा श्री वाला option correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 27 27 question number 27 कर रहा है कि the term independent of x in the expansion of इसके expansion में हमको x से independent यानि कि x से सोतंत्र चर्क निकालना है याना दा टर्म करा कि वो पद बताईए जिसमें x से सोतंत्र पद हो देखते हैं हम पहले क्या करेंगे x से independent terms का मतलब क्या होता है x की power 0 जिसमें x ना हो x की घात क्या हो 0 हो जाए की अचर पद हो जाए तो x की power 0 के लिए r पहले r निकालते है r का माण क्या होगा उसके लिए r बराबर होता है इतना n alpha माइनस n alpha माइनस m बटा alpha प्लेस बीटा n का माण कितना दिया है 9 9 हो गया alpha का माण कौन सा होता है यह वाला जो x का यहां पर घात होगा तो 9 हो गया गुडे alpha का माण हो गया 2 माइनस m का माण यह हो गया जिसके लिए निकालते है x की power 0 के लिए निकाल रहे यह हो गया m का माण divided by alpha प्लेस बीटा 2 घात alpha की 1 घात बीटा की मिला की कितनी हो गई 3 9 दूनी 18 बटे 3 r बराबर कितना आ गया 6 आ गया r का माण 6 आ गया तो हमें term निकालना है तो term क्या होता है r प्लस 1 यानि कि 6 प्लस 1 तो 6 प्लस 1 इस गोल टू कितना हो जाएगा n c r n मतलब 9 c मतलब c हो गया r फिर r का माण कितना है 6 r का मतलब कितना है 6 फिर x के पास आ जाओ x देखिए हमें x नहीं रखना ये नहीं रखना मतलब कि चरको नहीं रखना है क्यों ही रखना है चरको क्योंकि हमें पता है हमने निकाले कि x की पावर 0 के लिए है तो जीरो ही हो जाएगा तो हमें सिर्फ गुडां के गुडांग से मतलब है 3 बटे 2 की पावर n माइनस r n कितना है 9 r कितना है 6 फिर कितना है आगे माइनस का 1 बटे 3 की पावर में कितना 6 चलिएगा देखिए 9 c 6 को हम लिख सकते n c r को हम लिख सकते n c n minus r यानि कि 9 c r को लिखा जा सकता है 9 c 3 अब देखिए यहाँ उपर कितना बचा यह बचा यहाँ पे 3 की पावर 3 और नीचे कितना बचा यह 2 की पावर 3 गुडे आवर में समसंक्या माइनस का कोई रोल नहीं रहेगा खतम हो जाएगा 3 की पावर 6 काट देंगे उसको किये कितना हो जाएगा 9 c 3 इंटू 1 बटे 2 इंटू 3 हो जाएगा यहां पर 3 की 3 पावर बची 2 की 3 पावर बची यानि कि 2 गुडे 3 की पावर में कितना 3 यानि कि अब बन गया हमारे पास कितना 9 c 3 इंटू 1 बाई 6 है ना 6 की पावर में कितना 3 कौन सा ओप्सन ऐसा दिख रहा है 27 नमबर जो दिख रहा है आप 27 इसका A वो करेक्ट है आगे बढ़ेंगे question number 28 question number 28 में हमसे करा है the ration of the ration मतलब परिमे यानि कि ratio the ration of coefficient of x square in the expansion करा है इसके प्रशार में x square का coefficient और इसके प्रशार में x cube का coefficient दोलों का ratio क्या है यह हमको निकालना है चलिएगा इसके प्रशार में हम x square के लिए पहले r निकालते हैं निकाल लिए जाए हाँ पे x square के लिए r निकालेंगे तो r बराबर कितना हो जाता है r बराबर कितना हो था n n का मान कितना है 8 8 गुड़े alpha alpha का मान 1 है यह alpha का मान 1 इसकी पावर यह बीटा है माइनस m होता है जिसके लिए निकालते है कितना दिया उसकी पावर दो दी है divided by alpha प्लस बीटा यानि कि एक प्लस एक यानि कि दो आठ में दो गए आठ में दो गए कितने बच्चे 6 6 से 2 में भाग लगाया कितना बचा 3 ठीक है यह हो गया आगे अच्छा इसको में निकाले लीजिए तो यह कितना आजाएगा T3 प्लस 1 T3 प्लस 1 अब देखेगा N N कमान कितना हो जाएगा 8 C R R कमान कितना है 3 8 C R हो गया फिर यह दो किया आपर 1 है तो इसको रखने के कोई जूरूत नहीं है इसमें सिर्फ R वाले में आजाओ यह कितना जाएगा यह जाएगा माइनस का 1 बाई 2 की पावर में कितना R R कम मतलब कितना 3 ठीक है 8 C3 को चाहेए तो हम क्या करें ओपन कर ले तो यह कितना हो जाएगा 8 इन्टू 7 इन्टो 6 डिवाइड़ बाई 3 इन्टू 2 इन्टू 1 अब देखिए पावर में क्या है पावर में बिसम संख्या तो यह माइनस दे देगा और 1 बटे कितना हो जाएगा 8 है ना काट लिया जाए इसको काटेंगे तो 8 कंडम 8 यह कर जाएगा 3 दू 6 यह कर जाएगा सिर्फ हमारे पास बचेगा कितना माइनस का 7 अब आते अगले वाले के लिए अगला वाला क्या है हमारा इसके प्रसार में X क्यूब X क्यूब के लिए आप निकाल दीजिए X की पावर 3 के लिए पहले R निकाल लिया जाए तो R बराबर कितना जाएगा N N कितना दिया गए देखो इसका पावर 7 है शाथ अलफा का मान 1 है बीटा का मान भी 1 है तो N अलफा यानि कि 7 गुड़े 1 माइनस X की पावर 3 मैंने सोरी X की पावर 3 है तो M हो जाएगा M का मान कितना जाएगा 3 बटे अलफा प्लेट यानि कि 2 शाथ में 3 गए 4 2 से भाग लगाया कितना आया 2 अच्छा ये 2 आ गया अब हमें क्या चाहिए TR प्लेस 1 यानि कि T2 2 प्लेस 1 इक्वाल टू N N का मान दिया है शाथ C R का मान है 2 शाथ C R देखें यहापे कोई गुलान के नहीं तो बस यह हो जाएगा कुछ करने नहीं देखो यहापे इसका भी गुलान के 1 इसका गुलान के 1 है अब देखेंगा इससे कड़ेंगे तो यहाँ जाएगा शाथ गुड़े छे बटे दो गुड़े एक है ना कितना हो जाएगा भाई यह यह हो जाएगा कार देंगे इसको 3 आ जाएगा 21 कितना हैगा 21 अब हमें इनका दोनों का अनुपात निकालना है पहले वाले का और बाद में दूसरे वाले का हमें निकालना क्या है टी फोर यह टी फोर हो जाएगा ना हमें निकालना है टी फोर बटे टी थरी टी थरी हो जाएगा T4 कितना आ रहा है 3 आ रहा है यह ने T4 आ आ रहा है minus का 7 minus का 7 और यह कितना आ आ आ है 21 कार देंगे 3 यहनि कि minus का 1 बटा 3 minus का 1 बटा 3 कौन सा option सही हो जाएगा यहाँ पर 28 में B वाला option जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 29 की तरफ CR मतलब कि NCR denotes the binomial coefficient NCR the value आफ करा तो इसकी value क्या होगी चलिएगा निकालते हैं इसकी भी value निकाला जाएगे देखेंगे यहाँ पर एक बात clear होनी चाहिए आपको कि जब भी NCR बटा NCR R minus 1 के बारे पूछा जाए तो यह आपको याद होना चाहिए यह इसको आप निकाले तो time लगेगा यह होता बराबर किसके N minus R plus 1 बटे R इस concept का करेंगे इस्तेमाल देखें NCR बटा NCR minus 1 किसके बराबर होता है N minus R plus 1 बटा R चलिएगा इसके पास आते हैं R कमान यह है N सम्में N ही है करते हैं देखेगा N कितना दिया है N ON ही दिया है minus R कितना दिया है 1 plus 1 divided by कितना R R कमान कितना है 1 ठीक है two into N minus 2 plus 1 divided by कितना आजाएगा 2 plus three into कितना हो जाएगा N minus R r कमान कितना है 3 plus 1 divided by कितना 3 plus dot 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 आगे आएंगे तो यह जाएगा ये आजने आए गाएगा n into n minus n और थड़ा से दहले लिखते हैं plus n नवे last वाला term किया आएगा n into n minus n plus 1 divided by कितना n ठीक है छलिएगा नभी करते हैं इसे calculate इस n से यह N कट जाएगा इस 3 से 3 कट जाएगा इस 2 से 2 कट जाएगा यह यह खतम हो जाएगा यानि कि हाँ N बचेगा आगे वाले के पास बचेगा हमारे पास N-1 और आगे वाले के पास कितना बचेगा आगे बचेगा N-2 और आगे जाएंगे N-3 और लगातार यह कम होता जाएगा last में देखिए cut जाएगा last में one बच रहा है plus one उससे पहले plus का two आएगा इस तरह से ये पूरी natural number है ये देखो plus का 1, plus का 2, plus का 3 dot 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 कहां तक जाएगा n तक जाएगा और आपको पता है कि n प्राकृतिक संख्याओं का जो sum होता वो कितना होता है एक बटे दो N into N plus 1 और यहाँ पर ऐसा कोई option नहीं दिया था तो कौन सा option सही हो जाएगा डी वाला option 29 में क्या होगा correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 30 की तरफ 30 question number 30 कह रहा है कि if E and E dash B eccentricity of the hyperbola and its conjugate है न चलिए हमें क्या करना है पहले तो आप hyperbola ले लीजिए hyperbola कितना है x square बटे a square minus y square बटा b square is equal to 1 एक तो यह हो जाएगा और इसका conjugate ले लीजिए है ना इसका conjugate लेने का मतलब क्या हो गया अब यह हो जाएगा X square minus का हो जाएक X square minus X square बटे A square और plus का हो जाएक कां B squared बटे Y square is equal to 1, ये इसकी conjugate हो गई, है ना ये इसकी conjugate हो गई, अच्छा अब चलते हैं दोनों situation के लिए हम निकालेंगे E, है ना, दोनों situation के लिए हम कैया निकालेंगे रिलेशन होता ना इन दोनों में इन में रिलेशन होता है इसमें रिलेशन क्या होता है इसका रिलेशन होता है B square is equal to A B और E के बीच में रिलेशन होता है E square into यह हो जाएगा E square minus 1 और यह क्या हो जाएगा अब देखिए यह पनल जाएगा क्या हो जाएगा A square is equal to B square into E dash है ना E dash का square minus का 1 ठीक है अब देखिएगा हमें करना क्या है हमें काम करेंगे यहाँ पे यह दिया है इसने B square यह आजाएगा B square बटा A square is equal to E square minus 1 और यह आजाएगा A square B square is equal to E dash का square minus 1 LHS और RHS दोनों का multiply कर दिया जाए हना LHS का LHS से RHS का RHS याना की question दोनों का multiply किया जाए तो यह लिखाए B square बटे A square और A square B square इधर आजाएगा 1 is equal to यह आजाएगा E square minus 1 एक bracket में और दूसरे bracket में आजाएगा E dash का square minus 1 करते हैं इनका multiply 1 equal to आजाएगा कितना E square और E dash का square minus E square minus E square यह ही हो गया इसका multiply कि हमने minus E square minus के 1 का multiply किर दीजे minus का E dash square और यह plus 1 हो जाएगा इस plus 1 से plus 1 कर जाएगा और इसको इधर नहीं आएगे अगर हम तो इधर कितना आजाएगा E square minus का E dash square equal to कितना E square और E dash का square E इनको सबको divide में दे दीजें है ना divide में देंगे तो यह आजाएगा थोड़ी से गलती कर रहे हम देखें के plus में आएगा दोनों इधर आएगे तो plus में आएगे अब divide कर दीजे तो कितना आजाएगा यह 1 by E square plus 1 by E dash I square is equal to किसके होगा 1 के बराबर होगा है ना तो कौन सा option सही हो जाएगा B वाला option जो है 30 का वो क्या होगा correct हो जाएगा 30 में B 1 upon E square plus 1 upon E dash square is equal to कितना हैगा 1 आगे बढ़ेंगे question number 31 क्रैक चात्र ने 2 गंटे 40 मिनट में बीज गडित और अंक गडित के 30 प्रशन हल किये total 30 प्रशन हल किये बहुत बढ़िया बात है यदि बीच गडित और अंक गडित के प्रत्तेक प्रशन कहरा है कि बीच गडित वाले को 5 मिनट में हल किया option satisfied करवा दें इसमें क्या करें option satisfied करवा दें देखिए दो गंटे 40 मिनट का उसे time लगता है इन तीन प्रशनों को हल करने में यानि कि अगर हम इसके total time की बात करें तो दो गंटे मतलब कितना हो गया 120 मिनट प्लस 40 मिनट कुल मिला के एक सो साथ मिनट लगने हैं कितने लगने हैं एक सो शाट मिनट सभी option के साथ हम खिलवार करेंगे देखेगा तो कह रहा है कि 20 गडित के साथ कितना लग रहा भी या वो लग रहा पांच मिनट तो यह कितना हो जाएगा यह जाएगा देखते हैं कुछ टोटल टाइम कितना लगेगा शोला पचे 8 प्लस और इसको कितना लग रहा है चैयर चोड़ासी कितने हो जाएगे एक सो चोंसट जब कितना और चाहिए था एक सो साथ कितना यह एक सो साथ मिनट आगे बढ़ते हैं 10 तो 10 के लिए 20 गड़ी तो अगर 10 तो यानिक यह हो प्लस चे पंद्रा चकट कर नब्वे यह कितना हो जाएगा एक सो पैसे मिनट मतलब यह आपसन भी नहीं होगा यह आपसन में होगा आगे तो में आख मुन के डी को सही कर देना चाहिए कि सरे डी बिल्कुल सही होगा लेकिन फिर भी बार देख लेते हैं देखो बीस आपस ने तो 60 कितना लगए भी यह यह टाइम बिल्कुल मैच कर रहा है न एक स्वुटाइं शुटन मेंच उसे लग रहे थे यारी कि उसने 20 प्लस ने किए कि से 20 गड़ित के और 10 प्लस ने किए किसके अंग गड़ित के इसलिए उसे ऐक 10 tangent to the hyperbola तो देखेगा यह मानने जिए कि हमारे पास hyperbola है यह क्या है hyperbola बनाते हैं अच्छा यह हो गए hyperbola यह और यह यह दोनों हो गए hyperbola हो अच्छा मान लिजे कि हम यह है इसका लगवाच है ना minor axis अब मान लिजे कि minor axis में यह जो है एक हमने इस पर से रहा इसकी ड्रॉ कर दी एक tangent इसकी ड्रॉ कर दी यह देखिए लगवाच है यह बी के बराबर होगा यह distance किसके बराबर होती है यह बराबर होती है यानि कि यह वाली जो line की question हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी y बराबर b y बराबर कितनी हो जाएगी b और इसकी फोकी कितनी हो जाएगी इसकी फोकी हो जाएगी माइनस का A E कॉमा जीरो ये वाली हो जाएगी और A E कॉमा जीरो ये वाली हो जाएगी ठीक है हमें क्या करना है हमें निकालना है लेंथ आप पर्पेंडिकूलर है ना क्या दोनों की उनका दोनों का product निकालना है तो देखिए मारे line का equation क्या है वाई या यानि की y- B equal to 0 यह यह लगवाच है अगर इस इस पर स्रेखा की equation निकालेंगे तो कितनी आएगा यह भराबर भी और इस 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 पर स्रेखा निकाल दीजिए पता चल जाएगा कितना आएगा अब देखेगा अच्छा तो पहले तो इसका एक question क्या हो जाएगा y minus b equal to 0 ठीक है अब हमें क्या करना है p1 निकाल दो p1 देखेगा a e comma 0 से है ना y minus b पे डाले गए लंब की लंबाई निकालेंगे तो कितना आजाएगा यह तो y 0 ही हो जाएगा x इसमें है नहीं है ना तो कितना बच्चे गए सिर्फ आएगा minus का b under root root 1 y के गुरां कितना है 1 ठीक है p2 निकाल दीजिए p2 है ना a e comma 0 से y बेराबर b पे डाले गए लंब की लंबाई वो भी कितने आ जाएगी minus का p बच्चे अंडर root 1 क्योंकि a का roll नहीं है y 0 है है ना a ही नहीं है x यहां पर ही नहीं x जब है ही नहीं तो उसका roll खत्म फिर हम से क्या करा है इन दोलों का product निकालो p1 into p2 is equal to कितना हो जाएगा minus का b into minus का b कितना जाएगा भीया plus का b square कौन से ही हो जाएगा 32 का a option जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 33 किरा for the given statement किरा कि a cross b union c अब देखिए a cross b union c is equal to क्या होता है a cross b हो जाएगा बीच में union आएगा a cross c आएगा बिल्कुल सही लिखा यह formula आगे second वाले part में भी उसने formula दिया है second वाले में क्या कह रहा है कि a cross b intersection c तो a cross b बीच में intersection आएगा a cross c यह formula भी बिल्कुल सही लिखा हुआ है A cross B intersection C cross D तो कितना हो जाएगा A cross C बीच में intersection B cross D बिल्कुल सही लिखा ये formula भी A cross B minus C A cross B minus A cross C ये भी बिल्कुल सही है यानि कि सभी क्या होंगे true है कौन सा option सही हो जाएगा D वाला option करेक्ट हो जाएगा all true सभी क्या है शत्त है आगे बढ़ेंगे question number 34 question number 34 में कराएगे find domain up effects कराएगे fx का domain find कीजिए कि इसका domain क्या होगा अब देखेगा हमें पता है कि यह एक क्या है परिमेशंख्या का domain क्या होता हो क्या होता है कोई भी real number हो सकती है हर में बस क्या हो 0 ना हो है न यानि कि कहने का मतलब यह है कि 3x plus 11 does not equal to 0 यह 0 के बराबर नहीं होगा है न यानि कि x is equal to क्या जाएगा minus का 11 बटे 3 does not equal to minus का 11 बटे 3 कहने के मतलब यह है कि सारी real number चल जाएगी minus कर दो बस क्या है minus का 11 बटे 3 क्योंकि 11 बट्टे 3 रखने पे इसका हर 0 हो जाएगा और कोई भी परिमेशन क्या अगर हर 0 हो जाता तो अपरिभासित ही हो जाती है ना तो क्या होगा? R- — का 1 X 3 के लिए क्या होगा? जो इसका domain क्या होगा? के लिए क्लिए क्लिएकशन क्या होगा? गshow relevant ग्याधे 3 छोड़के भागी सारे इसमें ली जाएंगी. तो कौन साफफिन्स यह होगा? 34 में B वाला अप्सन क्या होगा correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे यह तो इक दिम क्लियर ही है ना उसमें कोई दिक्केत नहीं है अगर मालीचे कि हमारा जो function दिया गया है यह सभी कि आर के लिए परिभासित होगा सिवाए क्या छोड़के 3x plus 11 बड़ाबर 0 यानि कि x बड़ाबर 11 बटे थी इनको छोड़के तो हमने क्या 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 उतना subtract कर दिया है है ना तो बी वाला option correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे क्या कि range up fx equal to minus का mod x है ना देखिए यहाँ पर fx is equal to minus का mod x है minus के mod x का मतलब क्या हो गया कि जो fx है वो define होगा प्रतेक real number के लिए है ना किसके लिए प्रतेक real number के लिए क्या होगा fx define होगा है ना हम कह सकते हैं कि fx is define for all real numbers है ना सभी real numbers के लिए क्या है define है मतलब कहने का मतलब यह है अगर हम बात करते हैं इसके domain की इसकी domain जो होंगी वो क्या हो जाएंगी real number हो जाएंगी है ना अब क्या कह रहा है वो माइनस का x है ना तो देखेगा कितना हो जाएगा यह माइनस का मॉड एक्स इज निगेटिव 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 रियल नमबर होगा निगेटिव रियल नमबर देखिए चुकि माइनस लगा हुआ है या तो ये निगेटिव रियल नमबर हो सकता है या फिर क्या हो सकता है जीरो हो सकता है क्या होगा माइनस के मौड x की यो क्या होगी कोई भी आप मान रखोंगे रखोंगे सकता है या हमेंulty क्या प्रसक्तिय चाहले इसका रेंज क्या चाहिए range तो range क्या हो जाएगा इसका इसका जो रेंज हो जाएगा वह जाएगा open interval minus infinite और 0 भी चलेगा इसलिए इधर रहेगा हमारा close interval है ना अगर हम इसको पलटके लिख दे तो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा यह open interval minus का infinite कोमा 0 और यह से दर्सन हमको कहां पर हो रहे हैं ऐसे दर्सन हमको हो रहे हैं डी वाले आप्शन में है ना माइनस का इन्फाइनाइट और कॉमा जीरो ठीकिए डी वाला आप्शन क्या होगा करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे कॉस्चिन नमबर 36 36 कह रहा है कि एफ एक्स इस गोल टू कितना कॉश मॉड एक्स अब देखिए अंगल में मॉड लग गया है तो निकाल लीजे वैसे एफ माइनस एक्स निकालेंगे तो कितना आ जाएगा कॉश माइनस का एक्स और मॉड हटेगा तो कितना आ जाएगा कॉश मॉड एक्स है ना कहने के मतलब ये है कि एफ एक्स बर और दोनों जब भी क्या होंगे, दोनों मतलब कहने का यह है कि कोई फर्क नहीं पर था क्योंकि मॉड लगा हमें से अपलस आएगा, यानि कि f minus x is equal to f x आएगा, और ऐसे situation में दोनों क्या हो जाएंगे, event function हो जाएंगे, दोनों क्या होंगे, event होंगे, यह न, चलेगा, question number देखेंगे, 37, 37, 37 में देखेंगा, कह रहा है कि f such that r to r define for the f x, f x is equal to, यानि कि इसका जो domain है, वो क्या है, real number है, और co domain क्या है, वो भी क्या है, real number है, चलेगा, यहाँ पर हमसे कह रहा है कि क्या है, यह one one mapping है, function क्या दिया गया, function हमको दिया है, f x is equal to 4 x cube minus 7, चलिए, आप निकाल दीजे, f of x1 equal to f of x2, रख दीजे यहाँ पर, यह आ जाएगा, 4 x1 cube minus 7 is equal to 4 x2 cube minus 7, दोनों cancel हो जाएगे, 4 से 4 कर जाएगा, यहाँ पर आने वाला x1 बराबर x2, x1 बराबर x2 है, इसलिए क्या हो जाएगा, यह, 1-1 mapping हो जाएगी, यह क्या हो जाएगी, 1-1 mapping हो जाएगी, 1-1 mapping हो जाएगी, मतलब 1-1 तो हो गया, हम क्या करना है, अब हमें अगला वाला देखना यह है, कि यह on to है या नहीं, है न, on to है या नहीं, चलिएगा, on to के लिए चेक करते हैं इसको हम, देखे on to के लिए चिप करेंगे तो सीधी सी बात यह है कि फंसन क्या दिया गया है हमको फंसन दिया गया है y equal to fx equal to 4x cube minus 7 ठीक है अब देखे यहाँ से हम निकालें अगर y बराबर तो y बराबर कितना आ जाएगा y बराबर आ जाएगा 4x cube minus 7 ठीक है अच्छा x अगर यहाँ से हम निकालेंगे तो कितना आ जाएगा y plus 7 बटे 4 की पावर में कितना 1 बटे 3 ठीक है अब हमें निकालना है यहाँ पे कहने के मतलब यह है कि यह हमको मिल गया f of x कमाल लिए y कितना मिल गया अब हमें पता है कि f x बराबर कितना है f x बराबर दिया गया है 4 x cube minus 7 4 x cube minus 6 अच्छा आगे f x बराबर कितना हो गया 4 x cube minus 7 तो यहाँ पे y रख दीजिए तो f आप कितना हो जाएगा y plus 7 by 4 की पावर में 1 by 3 is equal to 4 into देखेगा x cube x की अप यह रखें 1 by 3 पावर जो हो खतम हो जाएगी y plus 7 बटा 4 है ना minus का कितना है यह 7 यह 4 से 4 कट जाएगा यानि कि कुल मिला के यह आने वाला है कितना y अच्छा इसकी जगह पर क्या रख सकते है x तो इसकी जगह पर रख दीजिए x बराबर y और जब भी हमको f आप x is equal to y पराप्त होता है तो function क्या होता है onto होता है function क्या हो गई है इसका मतलब क्या हो गई है function हो गया unto mapping हो गई fx बराबर yों क्या हो गया अंटू मैपिंग हो गई और अगर fx fx अगर y का सबसेट हो तो in2 होता है और यहां पे जो fx है वो y का सबसेट नहीं आएगा हर बार क्या होगा image अलग अलग अगएगी है अगर आप यहां पे one रखेंगे F1 की value आप निकालेंगे तो कितना हो जाएगा यह 4-3-3-3 आ जाएगा F2 रखेंगे तो यह आ जाएगा 32 32 में साथ जाएगे 32 में साथ जाएगे 25 पतलब हर बार अलग-अलग होगा लेकिन अगर जो FX है FX अगर Y का subset हो तो क्या होता यह into mapping होती लेकिन यहां पर ऐसा नहीं है तो क्या हो जाएगा 11 हो जाएगा और क्या हो जाएगा अन्टू हो जाएगा तो क्या होगा first और second बहुत सही यहां पर 2 option सही थे a bी सही था c bी सही था ना first और second दोनों सही थे आगे बढ़ेंगे question नमर देखेंगे 38 38 में कह रहा है कि fx इतना है 10x और जोरी fx इस गोल टू दिया है कितना 10 inverse x gx is goal to sin x then हमें निकलना है g of fx है ना क्या निकलना आफ fx कहा है fx यह दिया है 10 inverse x कितना दिया है 10 inverse x अच्छा अब देखिए gx is goal to sin x दिया है और यहां पर क्या निकलना है g tan inverse x यानि कि हमें चाहिए हम को x की जगा पर क्या रख देना है 10 inverse x चलो यह कितना है g कितना दिया है sin x और x की जगा पर कितना रखना है 10 inverse x 10 inverse x कनवर्ट कर लिजिए इसको sin में यह अगर theta लेंगे तो यह lump x हो जाएगा यह one हो जाएगा और करड कितना हो जाएगा one plus x square कितना आ जाएगा यह shine और यह sin inverse लंब लंब कितना दिया है x बटे करड़ one plus x square यह दोनों cancel हो जाएगे और यह आएगा x बटे root one plus x square कौन सा आप्शन से यह जाएगा 38 में option number जो बी होगा वो क्या होगा correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number देखेंगे 49 अच्छा यहां पर कह रहा है कि rb r plus r plus समझ रहे हैं कि वो सब सभी real number क्या है जो positive है positive real numbers की बात कर रहा है and if such that if plus r to if plus r tends to r plus मतलब इसका जो domain है वो क्या है positive real numbers है और जो code domain है वो भी क्या है positive real numbers है फंसलम को दिया है कितना f x बराबर दिया है e की power x अब तकिए पहले तो हम चेक करेंगे कि यह one one है की नहीं तो one one के लिए क्या करेंगे हम f x one बराबर क्या होता है f x two रखते हैं रख दीजिए तो e की power में x1 बराबर हो जाएगा e की power में x2 आधार बराबर हैं तो घाते हैं आपस में क्या होती है बराबर हो जाती है यानि कि कितना आ जाएगा x1 बराबर x2 जैसा ही x1 बराबर x2 मिलता है तो हम उसे बोलते हैं कि यह क्या है one one mapping है यह क्या है one one mapping है अच्छा one one mapping है तो हमें क्य बराबर लिट करते हैं y बराबर f x बराबर में कितना e की पावर x है ना यनि की y बराबर कितना e की पावर x एकस बराबर कितना हो जाएगा x बराबर हो जाएगा log y एकस बराबर हो गया log y अच्छा फिर क्या करिए आप fx बराबर कितना दे दिया इन्होंने fx बराबर दे दिया e की पावर x कितना दिया है e की पावर x fx बराबर e की पावर x है चलिएगा f log y निकालिए f of log y equal to क्या हो जाएगा e की पावर में कितना log y base e ले लो यह value इसकी one हो गई तो कितना आ गया यह y log y किसके बराबर है x के यानि की f of x is equal to y जैसे ही f of x is equal to y प्रूब होता है तो function क्या होता है unto होता है क्या होता है unto होता है और जो function one one और unto दोनों होता है वो क्या होता है उसमें inverse क्या करता है exit करता है तो one one भी हो गया अन्टू भी हो गया, इन्वेटिबल हो गया, यानि कि क्या होगा, all true हो जाएंगे, सभी क्या हो जाएंगे, सत्य हो जाएंगे, है ना, आगे बढ़ेंगे, question number 40, क्या था standard deviation of the data, देखिए हम इसका standard deviation निकालेंगे, और जरूर निकालेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ी सी समस्या है, वो solo कर ली जानी चाहिए, क्या हमें इसका निकालना है, पहले mean, तो mean कैसे निकलेगा, इस sum of time, बटे number of time, 9 plus 11 plus 13 plus 15, divided by कितना, 5, तो 11 और 9 कितने हो जाएंगे, 20, 20, और देखो, 7 और 13, 20, 20 हो गए, 40, 40 और 15, 40 और 15 कितने हो जाएंगे, 55, ये कितना आजाएगा, भाया, 55 plus 11 से काट देंगे, 55 plus 5, ये 11 आजाएगा, है ना, कितना आजाएगा, 11, हमें क्या निकालना है, standard deviation, SD निकालना है, तो SD बरावर formula होता है, क्या, root, root, sigma, x, i, minus का, x बार, बटा, in, है ना, देखते हैं यहाँ पर, x, i, मतलब कि ये data क्रम से, root के अंदर आएगे सभी, ठीक है, अब देखेगा, x, i, यानि कि 7, minus 11, minus के 4 आएगे, minus के 4 का वर्ग, plus, फिर कितना हो जाएगा, 7, 9, minus 11, minus का 2 आएगा, minus के 2 का square, plus, 11, minus 11, यनि कि 0 आजाएगा, plus, आगे, sigma का मतलब क्या, सबको plus करते जाना है, पिर कितना 13, minus 11, कितना जाएगा ये, 2 का square आजाएगा, फिर plus, फिर कितना 15, minus 11, कितना जाएगा, ये, 4 का square, divided by, कितना n, इन का मान कितना है पाँच आजाएगा अंडर रूट है ना अब देखिएगा कितना आजाएगा फिर ये आजाएगा भाई शोला चार बीस शोला चार बीस और ये भी बीस है ना बीस बीस चालिस चालिस बटे पाँच कितना आजाएगा आठ आठ का मतलब दो अंडरूट दो कितना आएगा दो अंडरूट दो दो गुड़े अंडरूट दो का मान रख दिया जा 1.4 एक करेंगे multiply तो 2.8 दो आएगा और ऐसा option कौन सा है डी वाला option 40 में बिलकुल सही आ रहा है आगे बढ़ेंगे question number 41 की तरफ radius and the slant height कहरा है कि radius और slant height जो दिये गई है वो कितनी उनका अनुपात कितना दिया गया 4 अनुपाते शाथ तो यह है radius और यह है slant height मतलब तरया कुछ आई इनका अनुपात दिया गया 4 अनुपाते 7 अच्छा यहां से हम अगर L बराबर निकालना चाहेंगे तो L बराबर कितना आ जाएगा 4 इन्टू आर इधर आ जाएगा और यह उधर चला जाएगा ठीक है हमसे कह रहा है कि its current surface area इसका current surface area इतना दिया है current surface area मतलब CSA CSA इसका कितना दिया है 792 यानि कि π आई आर इल का वैलोश ने दिया है कितना 792 है ना देखेगा 792 पाई का मान रखा जाए 22 बटे 7 इंटू आर रखा जाए और L का मान भी रख दिया जाए कितना है 7 बटे 4 आर इस गोल टो कितना 792 है ना 92 आप देखेगा है आपने इस 7 से ये 7 काट दीजिए फिर 11 से काट दीजिए 11 दूनी 22 11 77 है ना 11 77 दो 11 दूनी 22 ठीक है इस दो से फिर से काट दिया जाए इसको इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा अब 36 आ जाएगा है ना तो R स्कूर बराबर आजाएगा 36 गुड़े 4 आर बराबार आजाएगा 6 गुड़े 2 कितना 12 12 सेंटीमेटर आएगा यानि की रेडियस कितनी होगी 12 सेंटीमेटर कौन साप्षन सही हो जाएगा सी वाला आप्षन करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 42 किरा कि equation of the normal equation of the normal of the circle अच्छा करा है कि अच्छा सर्कल की हाँ नॉर्मल क्या होगी तो पहले हम क्या करते है नॉर्मल की equation निकालेंगे 0,0 पे कह रहा है तो बिल्कुल निकालेंगे भाई और जरोड निकालेंगे है ना देखिएगा हमें करना क्या है कि सबसे पहले इसकी tangent की equation निकाल ले तो tangent की equation कितनी हो जाएगी यह हो जाएगी 3xx1 0 पे कह रहा है origin पे कह रहा है 3xx1 प्लस 3yy1 ठीक है minus कितना हो जाएगा यह लिखा हुआ इसने 4x 4x को क्या करते हैं हम 2 बना देते हैं 4x को क्या करेंगे 2 बना देंगे तो यह आजाएगा 2 और इसको क्या करेंगे x प्लस x1 कर देते हैं ठीक है आगे आजाओ आगे विलम कितना है यह 6 लिखा है 6 में 2 से भाग करो 3 आएगा minus का 3 और इससे बना देंगे y प्लस y1 equal to 0 अब देखिए x1 y1 की जगा पे हमें क्या रखना है 8 कितना x1 y1 बराबर कितना 0,0 पे हमें यह काम कर रहे हैं तो यह 0 हो जाएगा यह 0 हो जाएगा और यह कितना जाएगा minus का 2x और minus का 3y equal to 0 कहने का मतलब यह है कि 2x plus 3y equal to 0 equation 1 है यह समी करण क्या है यह एक है और इस समी करण का क्या करना भी है यह हमें क्या मिली है यह हमको मिली है tangent और हमको क्या चाहिए हमें चाहिए normal तो क्या करेंगे इसको normal बदल ले इसकी normal की लेम्डा लिख दिए फिर इसे 0,0 से पास करवाएंगे जब तो लेम्डा बराबर कितना आ जाएगा 0 क्यों क्यों क्योंकि यह और जीन से जब पास होगा तो लेम्डा बराबर 0 हो जाएगा यानि कि जो हमारे पास equation आने वाली है वो कितने आ जाएगे 3x-2y बराबर 0 तो 3x-2y बराबर 0 कौन साफ़न से हो जाएगा 42 में option number c जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 43 यानि कि 45 कराएं figure ad is tangent ad क्या है टेंजेंट है इस पर स्रेखा है आपको दिख भी रही होगी है ना फिर उसके बाद किरा जो ad है उसका मान दिया गया है 6 cm या 6 unit है ना cm तुन्हों ने लिखा नहीं लेकिन answer में लिखा था cm ही होगा फिर bcm को दिया इसने 5 अच्छा और हमसे पूछा है कि length of secant है ना हमें निकालनी secant मतलब की इस 6 दक रेखा की लंबाई निकालनी length of secant का मतलब क्या है वो length of a c पूछा है है ना चलिएगा यह लो x अब आपको पता है थोरम क्या होती इस condition में यह होती है ad square is equal to a b into a c है ना चलिएगा a d कितना दिया है भी या 6 6 का कितना हो जाएगा 36 और a b कितना दिया है x और a c कितना है a c है x plus 5 ठीक है यह जाएगा x square धन का 5 x minus का 36 बराबर में कितना हो जाएगा भी या 0 है ना x square plus का कितना हो जाए 9 x minus का कितना हो जाए 4 x minus 36 यह हो जाएगा इसके accurate गुलन खंड X को लेंगे common X plus 9 आएगा और minus का 4 लेंगे common यहां भी आएगा X plus 9 equal to 0 अब देखिए चुकि एक्स length आए एक तो X बराबर 4 आएगी एक X बराबर minus minus का 9 आएगी ना minus के 9 को क्या करेंगे ignore कर देंगे क्योंकि लंबा ही negative नहीं होगी है ना तो X बराबर क्या लेंगे 4 X का मान हमने क्या ले लिया 4 अच्छा X का मान 4 ले लिया तो हमसे क्या पूछा उसने AC AC बराबर क्या हो जाएगा AB plus BC AB कितने दी गई है X यानि कि 4 BC दी गए ये 5 यानि कि ये कितना हो गया भी या AC हो गए 9 cm कौन सौफ़न सही हो जाएगा 43 का जो डिवैला उप्सन है वो करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 44 की दरफ करा find the length of tangent drawn from a point है ना अब देखिएगा बात को समझ जिएगा हमें क्या करना है length of tangent निकालना है point भी दिया गया है तो आपको पता है सीरी सी बात यह है कि जो length of length of tangent होगी length of tangent वो होती है under root S1 है ना under root कितनी S1 तो देखिएगा under root यह हो जाएगी x1 y1 रख दिया जाए हर जगा पर जहाँ x है तो यह आएगा x1 square plus y1 square minus 2x1 minus 3y1 minus 1 ठीक है अब point रख दिये जाएं सारे कितना भी यह x1 यह दिया है x1 है और यह y1 है तो 2 square कितना हो जाएगा 4 और यह कितना हो जाएगा 25 minus 2 दूनी 4 minus का 5 थी अब 15 minus 1 कितना जाएगा भी यह 4 और 4 खतम हो जाएंगे अच्छा 15 एक 16 हो जाएगा और यह जाएगा 25 minus का 16 कितना आएगा 9 वर गमूल लेंगे तो कितनी आजाएगी तीन यूनिट है ना कितनी आजाएगी टैंजन की लंबाई तीन यूनिट हो जाएगी यानि कि 44 का option number d होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे 45 की तरफ 45 कह रहा है कि y बराबर 2x प्लस c टच दा पैराबूला है ना वो कह रहा है कि एक पैराबूला है जिसकी question कितनी दी गई है हमको y square is equal to 8 into x plus 2 और इसको एक इस पर स्रेखा टच कर रही है जिसका question दिया गया है हमको y is equal to 2x plus c तो देखेगा एक simple सी बात है कि y square is equal to जो standard form होती है y square is equal to 4ax है ना कि जो इस पर स्रेखा होती है इसकी जो हमारी tangent होती है इस पर स्रेखा होती है वो क्या होती है y is equal to mx plus c की जगा पे क्या होता है a by m यह होता है ठीक है यनि कि c बराबर क्या होता है a by m होता है तो एक छोटा सा काम करेंगे यहाँ पे बहुत आसान बनाएगा इस प्रश्ण को ठीक है हमें क्या करना है यह जो हमारी line दी गई यह दी गई है क्या इस पर स्रेखा जो हमको दी गई है ठीक है एक काम करेंगे अब देखेगा यहाँ पे हम निकालेंगे क्या y square is equal to 8 into x plus 2 की tangent इसकी tangent निकालेंगे क्या बनेगी इसकी tangent क्या बनेगी तो देखें सिंपल सी बात इसकी tangent क्या बनेगी इसकी tangent बनेगी y बराबर m बस इसमें थोड़ा सा change हुआ x की जगा पे क्या है x plus 2 है तो वहाँ पे आप रख दीजिए x plus 2 और plus आगे कितना हो जाएगा हमारा a by m cross multiply कर यह इसका m x plus 2 m plus a by m यह इसकी इसपर सरेखा हो जाएगी अच्छा और इसकी इसपर सरेखा यह है तो जो हमारी यह equation होई कौन सी यह वाली एक तो equation यह थी समीकरण 1 और समीकरण 2 तो देखें दोनों क्या है सेम इसपर सरेखा कि समीकरण है यह यह equation 1 और equation 2 दोनों same line को represent कर र देकिए यहाँ पे 2 है और यहाँ पर x का ओलान कितना है यहा है m बराबर 2 है यादि कि m का मान कितना मिल गया हमको दो अच्छा आगे आ जाओ या क्या देखो यहाँ यहाँ यहां पर c का मान ये वाला हो जाएगा और यहां क्या है constant term c है यानि कहने का मतलब यह है कि c बराबर कितना हो जाएगा 2m plus a by m हम सब कुछ रखेंगे लेकिन हमको क्या चाहिए सिर्फ a चाहिए तो देखो यहां पर 4 a बराबर 4 एना compare करिए 4 a बराबर कितना है 8 तो a बराबर कितना हो जाएगा 2 है न यह compare करेंगे 4 a बराबर कितना है आठ है ना कितना जाएगा 2 तो दो भाईया m का मान भी 2 है plus 2 बटे 2 काट दीजिए एक आएगा चार प्लस एक कितना जाएगा पांच कौन सौफन सही हो जाएगा 45 में ए नंबर जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 46 की तरफ 46 question number 46 लिखा है x root एक काम करेंगे equal to 0 इसको उधन ले जाएगे यह आजाएगा x root आजाएगा 1 plus y equal to minus का y का root 1 plus x दोनों तरफ क्या करेंगे work करेंगे square कर दीजिए तो यह आजाएगा x square 1 plus y equal to y square into 1 plus x है ना फिर आ गया x square plus x square y minus का जाएगा y square इधर लाओगे और minus का जाएगा x y square equal to 0 अब क्या करेंगे आप यहाँ से x square लीजिए common इन दोनों को साथ में रखो x square minus का y square साथ में रख लीजिए और x square y minus x y square को साथ में रख लीजिए एक जोड़ा यह बना एक जोड़ा यह बना इसको क्या करेंगे यह से लिख सकते है x minus y और क्या लिख सकते है x plus y और इससे लिख सकते हैं अगर हम यहाँ पे common लेते हैं क्या plus का x y तो यह x minus y आएगा equal to कितना है 0 कहिने का मतलब यह है कि अगर हम यहाँ पे x minus y ले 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 common x minus y ले ले common तो कितना आजाएगा x plus y plus x y equal to कितना 0 अब देखेगा दो गुरेंखन हो चुके हैं एक आ गया x minus y बराबर 0 आ जाएगा y बराबर x यहाँ कि y डैस बराबर कितना जाएगा one और यहाँ पैसा कोई option नहीं दिया है दूसरे वाले भी factor को try किया जाना चाहिए देखेगा दूसरे वाले से निकालेंगे देखेगे y में one plus x common लेंगे यह minus का x आ जाएगा divided by one plus x आ जाएगा अब निकालेंगे इसका differentiation y डैस निकाला जाए हर को चुपचाप बटे में रखते हैं और square मार देते हैं हर का square होता है अंस में आ जाओ one plus x one plus x into ans का differentiation होता है तो minus का one हो जाएगा minus है ना फिर क्या होगा भी या पहले हर को इलग किया अंस का differentiation की या इस बार क्या करेंगे अंस को करेंगे हर का differentiation करेंगे तो इसका कितना जाएगा one खुल मिलाके मामला हो जाएगा कितना one प्लस 1 प्लस X तो माइनस का मल्टिपलाई गरो पहले तो देखिएगा यह कितना हो जाएगा अरे यह 1 प्लस X हो जाएगा थोड़ा सा कहीं पे हम लोगों ने छोटी सी तोटी की देखिएगा यहां पे 1 प्लस X था यहने की जो function हमको मिल गया function क्या मिला function मिला में माइनस का X बट्टे 1 प्लस X ठीक है 1 प्लस X हो गया अरे यह माइनस वह आला माइनस हम कहां रख रहे हैं उस वाले माइनस को यहां रख लीजिए यहां रखे यहां पे ठीक है उस माइनस से मारा कोई मतलब नहीं तो कितना आ जाएगा, यह आ जाएगा, y is equal to minus का 1 बटे, 1 प्लस x का whole square, और ऐसा कोई option नहीं है, तो d वाला option जो होगा, वो क्या होगा, correct हो जाएगा, 46 का d क्या होगा, correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, question number 47, 47 में कह रहा है कि f dash x, है ना, मतलब first derivative जो है, इसका दिया गया है, कितना, f dash x equal to 4 x, अब एक काम करते हैं, इसको differentiate का, sorry, integrate करते हैं, तो f x मिल जाएगा हमको, है ना, f x निकालो, f x is equal to क्या होगा, इसका integration करिए, दोनों साइड, दोनों साइड क्या करिए, integration कर दीजे, d x, इसद to कितना हो जाएगा, 4 into x square by 2 plus c, काट देंगे, तो कितना जाएगा, यह 2 आ जाएगा, यह निकि अब हमारे पास आने वाला है, f of x is equal to 2 x की power 2 plus c, है ना, हमें क्या चाहिए, यहाँ पे, f 0 उसने दिया है, है ना, f of 0 की value कितनी है, 8 है, तो f 0 बराबर कितना हो गया, 8, तो इस 8, तो c बराबर कितना, 8, c कितना गया, 8, और हमें क्या निकालना है, अब यानि कि जो हमारा function हो गया, f x बराबर कितना उसने दिया है, 2 x square plus c, मतलब function हो गया, 2 x square plus 8, और हमें क्या चाहिए, f of 4, तो जहाँ पे x से वहाँ 4 रख दिया जाए, 2 into यह कितना जाएगा, 4 का square plus 8, 16, 32, 32 plus 8, 32 और 8 मिला के कितने हो जाएगे, 40, कौन सा अफ़न से हो जाएगा, 46 का बी वाला option जो है, वो correct हो जाएगा, आगे चलेंगे, question number 48, 48 में कह रहा है कि if y is equal to इतना, अच्छा, divide x हमको निकालना है, ठीक है, पहले वाले को आप यहां से निकाल लीजिए, क्या, dy d theta equal to, तो a तो चुपचाप रहेगा, रहने दीजिएगा, इसका तो 0 हो जाएगा, 0, और cos theta का क्या हो जाएगा, sin theta, वो भी minus के, यानि कि यह कितन बन जाएगा, minus का a sin theta, ठीक है, इसी तरह से dx, d theta बराबर हो जाएगा, कितना, इसके पास आएगे, a को रखेंगे बाहर, 1 हो जाएगा, plus sin theta का कितना हो जाएगा, भी या, cos theta हो जाएगा, अच्छा, अब हमने कह चाहिए, dy dx, dy dx निकाल लिया जाए, ठीक है, यह कितना हो जा divided by, भी या, क्या होगा ये, dy dx निकल जाएगा, दो लोगा, divide कर दीजिए, यह जाएगा, one plus का, cos theta, यह से एक cancel out हो जाएगा, अब हमें क्या चाहिए, भी या, हमें चाहिए, dy dx, eight, theta is equal to, कितना, pi by two, 90 पे चाहिए, है ना, तो minus का, यह कितना हो जाएगा, शाइन, 90 बटे, one, plus, cos, 90, है ना, चलिएगा, इसके बाद, यह कितना हो जाएगा, minus का, one बटे, one आ जाएगा, है ना, minus का, one बटा, one आ जाएगा, भी या, इसकी value 0 हो जाएगी, है ना, कितना बचा यहाँ पे, minus का, one, कौन साफमन से हो जाएगा, 48 में, develop option, correct हो जाएगा, question number 49 देखेंगे, देखेंगे, question number 49 में कह रहा है, कि differentiation, आफ, sec inverse x, इसको y माल लो, पहले वाले को y माल लो, y बराबर उसने लिखा देखेंगे, sec inverse one by two x square लिखा है ना, इसे अगर आप cos में convert करना चाहेंगे, तो क्या बन जाएगा, cos inverse two x square minus one, है ना, भी पलट जाएगा, sec inverse x बराबर क्या होता है, cos inverse one by x, तो पलट जाएगा, तो यह आई जाएगा, cos inverse two x square minus one, और यह किसका होता है, यह मान किसके बराबर होता है, two cos inverse x के, है ना, इसे y1 ले लो, तो y1 बराबर कितना, two cos inverse x, differentiate कर दीजे, कितना, dy1 बटा, dx is equal to, कितना, minus का, two by root, one minus x square, यह आगया, equation one, यह dy1 आगया, है ना, अगले वाले को क्या करो, आप y2 के बराबर मान लीजिए, है ना, यह हो जाएगा, भाई सहाब, y2 equal to, कितना, root का, one minus x square, यह दोनों cancel हो जाएगे, हमें क्या चाहिए, इसके respect में चाहिए, जिसके respect में होता है, उसे नीचे रखा जाता है, तो यह आजाएगा, dy1 और यह, dy2 equal to, पहले यह हो जाएगा, minus का, 2 बटा, root में, one minus x square, divided by कितना, minus का, x बटा, root में, one minus x square, दोनों cancel हो जाएगे, minus minus cancel हो जाएगा, two by x आजाएगा, और x की जगा पे, एक बटे, दो रख दीजिए, दो भागे, एक बटे, दो, मतलब दो गुडे, दो, कितना जाएगा, चार, कौन सा ओप्षन से हो जाएगा, बी, है न, बी option है, आपे, उन चास में क्या होगा, correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, question number 50, आज की class का ये last question है, चलिएगा, करते हैं इसका discussion, कराएगे, sum of two irrational number, देखे, कराएगे, sum of two irrational number क्या होगा, तो दोनों case में कुछ लोगों ने इसे irrational लगा दिया था, कि दो irrational number जोड़ी जाएगी, तो हमेशा irrational आएगा, है ना, sum of two irrational number मतलब की each case की बात कर रहा है, अगर माल लिजे आपके पास root two और root three है, है ना, दोनों क्या है, irrational है, तो इनका sum जोगा, हमेशा क्या होगा, irrational होगा, इस case में, लेकिन अगर माल लिजे दोनों क्या है, समान है, है ना, एक root two है, और दूसरी क्या है, minus का root two है, इस case में, ये क्या हो जाएगा, rational हो जाएगा, यानि कि sum of two rational number, कभी rational होगा, कभी irrational होगा, कभी irrational होगा, कभी irrational होगा, और rational और rational कहीं, दोनों एक साथ नहीं दिये गए थे, है ना, तो हम क्या कहेंगे, कि rational होगा, irrational हो दोनों क्या होते, real number होते, यानि कि 50 में C वाला option जो है, निकालने कुछ कि हम प्रवडता पहले निकालने करके तो यदस प्लस प्लस और आगर हम यह पर भाई-टाइस यह जाएगा तो देखो 2 लेके common उधर छोड़ दीजिए तो y dash बराबर कितना आजाएगा x y dash at निकाल दीजिए किस point पे निकालना है 2,1 पे तो कितना आजाएगा 2 माइनस का x आएगा यहाँ पे माइनस का x आजाएगा यह माइनस का x और यह माइनस का 2 हो जाएगा अब हमें इसके अभिलंब की प्रवर्टा निकालनी है हमें क्या निकालनी है इसके अभिलंब की प्रवर्टा निकालनी है normal की प्रवर्टा निकालनी है normal की प्रवर्टा निकालनी है तो कितना हो जाएगा माइनस का 1 बटे m हमारी प्रवडता की निए अगर होता है तो क्या होता है तो अगर यह माइनस की प्रवडता है तो यह होगई हमारी M2 की प्रवड़ता ये हो गई M2 की प्रवड़ता हमें क्या चाहिए हमें चाहिए नॉर्मल की equation है नॉर्मल मतलब अभिलंब हमें चाहिए नॉर्मल की equation ठीक है अभिलंब का equation कितना हो जाएगा कहां से पास हो रहा है ये 2,1 से तो y-y1 equal to प्रवड़ता रख दीजी अभिलंब की M2 है x-x1 यानि की 2 कितना आ जाएगा ये y-y1 is equal to ये दिया गया है एक बट्टे 2 into x-x1 ठीक है दो से cross multiplication करेंगे तो कितना आ जाएगा 2y-2 equal to x-2 दोनों cancel out कर देंगे तो ये आ जाएगा अगर हम इसे लिखना चाहें तो ये हो जाएगा कितना x-2y equal to 0 x-2y equal to 0 मतलब अगर इस option में ये होता option इसके गलत थे x-2y equal to 0 होता यानि कि c वाला option correct होता typing mistake थी 51 में कौन सा option से होता c अगर क्या होता ये x-2y equal to 0 आगे बढ़ेंगे question number 52 question 52 में कह रहा है कि the value of the limit one plus अब देखेंगे यहां पर limit एक बार अपलाई करके देख लीजिए जहां पर x-y infinite रख लीजिए तो देखोए कितना जाएगा one plus p बटे infinite की power में कितना infinite p बटे infinite का मतलब 0 one plus 0 का मतलब 0 जानि की one की power infinite यह form बन गई है हमारी one की power infinite की और जब भी हमको one की power infinite की form बनती है तो मिसे convert करते है किसमें e की power के रूप में लिखते हैं लिख लिए हमने e की power कितना limit x tends to infinite और जो power होती है उसे into में लाते हैं और जो अंदर function होता उसमें घटाते हैं एक घटाएंगे तो x से घट जाएगा और यह कितना हो जाएगा भी यह हो जाएगा into p बटा x x से x कार्ड देंगे limit apply कर देंगे limit apply करेंगे तो कितनी आ जाएगी p x i नहीं वहाँ पे तो यह की power p कौन सा option से हो जाएगा बावन का यह वाला option जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question no.13 question no.13 में हमसे करा कि log 2 log 2 की power x यह तीनों तम्स जो है करा कि इसमें हैं ap में हैं अगर यह आपको पता है अगर यह ap में हैं अगर यह ap में हैं तो देखेगा यह क्या हो जाएगा मीड टर्म का टू टाइम्स यानि कि मीड टर्म बीच वाला टर्म क्या है log यह आ जाएगा log 2 की power x minus 1 equal to कितना हो जाएगा यह यह हो जाएगा log 2 plus log 2 की power x plus 3 है न अब देखेगा यह धर इंटू में आ जाएगा और थोड़ा से इदर लेखेंगे तो कितना आ जाएगा टू इंटू लॉग 2 की power x minus 1 equal to हो जाएगा इधर log 2 plus log 2 की power x plus 3 है न अब देखेगा इस power की जो 2 इधर इंटू में है अगर इसको square में ले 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 तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा टू की power x minus 1 का whole square equal to कितना इधर तो दोनों multiply में आ जाएगे तू इंटू लॉग दोनों तरफ से हड जाएगा काना टू इंटू आ जाएगा टू की power x plus 3 अच्छा अगर हम यहाँ पे टू की power x को क्या मान ले लेट कर लीजे टू की power x बराबर p तो कितना हो जाएगा p minus 1 का whole square p square plus 1 minus का 2p equal to कितना 2p plus 6 सब को उठा लाओ इधर तो कितना आ जाएगा यह p square minus का 4p minus का 5 equal to 0 अब देखेगा यहाँ से p की जो value आएगी 2 आ जाएगी इसकी पहलू एक value आ जाएगी कितनी p की एक value आ जाएगी 5 है ना इस p कमान कितना जाएगा x कमान एक आ जाएगा 5 बटा 2 आ जाएगा चलो करके देख लेते हैं factory कितना जाएगा यह आ जाएगा p square minus का 5p plus का p minus का 5 equal to 0 है ना अब देखेगा यहाँ पे अच्छा p लेंगे common तो एक आ जाएगा p minus 5 एक plus 1 common लेंगे तो p minus 5 equal to 0 अब लेंगे हम यहाँ से p बराबर एक मान आया 5 दूसरा आया minus का एक है ना तो p बराबर 5 रखके पहले यहाँ देख लिया जाए p बराबर 5 के लिए try कर लिया जाए p बराबर 5 रखेंगे जब यह आ जाएगा 2 की power x बराबर 5 अब देखिए यह लिखा हुआ है a की power m बराबर बी तो यह exponential form में लिखा है लेकिन answer जो आ रहा है वो किसमें आ रहा है एक्स कमान भी एक्स कमान तो अब तब निकाल पाओगे जो से लागरतिम form में convert कर लो यानि कि यह क्या हो जाएगा a m बराबर हो जाएगा m बराबर क्या होता है log log b base a log b base a log a base b log a base b चलिएगा करते हैं आप एक्स कमान निकाला जाएगा कितना आ जाएगा भी यह आ जाएगा log x कमान निकालेंगे यहापे कितना हो जाएगा convert हो के log 5 बन जाएगा यह b a m आ जाएगा 5 है ना ठीक है यह इसका conversion क्या होता है log b base a है ना चलिए देखेगा यहापे a की power m तो a कहाँ आएगा a आ जाएगा यहाँ पर है ना ठीक है तो कौन सा सही हो जाएगा log 5 log 5 base 2 यानि कि c वाला option जो होगा वो क्या होगा correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 4 की तरफ देखें का question number 54 में हमसे कह रहा है कि इसकी limit की value निकाल ली है इसकी limit की value हम find करेंगे पहले तो हम इसको देखतें किस form में है यह देखें अगर हम 0 apply करें तो देखो उपर क्या हो जाएगा root 1 minus 1 root 1 यानि कि 1-1 उपर 0 नीचे 0 0 बटा 0 का form बन रहा है यह यह बन रह जीरो बटा 0 का form है ना अच्छा यह 0 बटा 0 का form बन रहा है तो आपको पता है कि हम इसमें hospital rule बिना किसी से उच्छे लगा सकते हैं लगा दीजिए यह आ जाएगा limit कितना x tends to 0 देखो इसका differentiation करोगे तो यह आ जाएगा 1 by 2 root में आ जाएगा 1 plus x minus और इसका differentiation करोगे तो 1 by root आ जाएगा 1 minus x और into में कितना आ जाएगा minus का 1 और यह minus का 1 इसको क्या करेगा इस minus का one जो है ये वाला one minus का इसको plus करेगा अभी हिसाब करेंगे उसका आगे divided by कितना sine inverse x sine inverse x का जो differentiation होता वो क्या होता one upon root one minus x square ठीक है अब देखेगा यहाँ पर बस अराम से आ जाएगा बस थोड़ा सा इसे पहले simplify कर लिया जाए LCM लेंगे एक बटे दो को तो पहले बाहर निकाल दीजे निकाल दिया बाहर फिर अब क्या बच्छा आमारे पास इदर को यह one यह plus का हो जाएगा LCM लेंगे तो कितना आ जाएगा यह यह आ जाएगा root one minus x plus root one plus x ठीक है divided by दोखो यहाँ पर यह हो जाएगा अब one root one plus x one minus x दोनों का into करेंगे तो कितना आ जाएगा root के अंदर आ जाएगा one minus x square divided by one by root one minus x square दोनों cancel हो जाएगे उपर कितना बचा उपर सिर्फ हमारे पास बचा हुआ कितना root one minus x plus one plus x रख दीजे भीया एक बटे दो limit के लिए apply limit apply कर देंगे तो कितना आ जाएगा अब हमारे पास अब यहाँ पे हम रखेंगे क्या 0 x के जगा पे 0 रखो तो root one plus root one उपर आ जाएगा two two से two guard देंगे value कितनी आएगा इसकी one चाहँ वण में कौन सा option सही हो जाएगा a वाला option जो होगा वो correct हो जाएगा है ना चलिएगा चाहँ वण का a option correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 55 पच्पन भी एकदम कुराने जैसा question जैसे उपर हमने किया था है ना देखेंगा यहाँ पे one की power infinite बन रहा है तो सीधा सीधा e की power 3 हो जाएगा कौन सा आप्षण से हो जाएगा c है ना कैसे करेंगे इसको लेखें e की power की रूप में लिख लेंगे और यह क्या हो जाएगा वन की power infinite ही तो यह भी बन रहा है यह हो जाएगा x tends to infinite और x आएगा इंटू में 3y xv आएगा इंटू में उन्हों cancel हो जाएगे और यह बनेगा e की power 3 है ना सीवाल option correct हो जाएगा चलेगा 56 56 में हमसे कह रहा है कि यह continuous है किस किस पर continuous x is equal to 1 x is equal to minus 1 तो यह x is equal to 1 पर पहले बात कर लेते हैं है ना तो देखिए continuous उस पर होगा जिसमें क्या हो lhl rhl और उस function पर value क्या आ जाए बराबर आ जाए तो देखिएगा यहां पर hl निकाल दीजिए left hand limit है ना किसके लिए x बराबर 1 पर x बराबर 1 पर ले लो तो यह आ जाएगा limit आपको पता है हम क्या करते हैं h tends to 0 रखते हैं और function में क्या करेंगे 1 minus h रख देंगे क्या रखेंगे 1 minus h अच्छा अब देखिए भाई यह क्या हो जाएगा lhl निकाल रहे हैं तो 1 minus x से छोटा कौन है एक से छोटा function कौन सा है तो एक से छोटे function के लिए आपको minus का x इस्तेमाल करना है तो यह limit वही रहने दीजिए limit h tends to 0 और हमें minus x चाहिए तो minus का कितना हो जाएगा यह 1 minus h हो जाएगा करेंगे अंदर multiply फिल limit की value रख देंगे तो कितना आ जाएगा यह minus का 1 आ जाएगा अब निकाल लीजिए rhl है ना right hand limit right hand limit कितना हो जाएगा यह हो जाएगा limit h tends to 0 function में रखेंगे 1 plus h अब देखिए 1 plus या एक से बड़े के लिए कौन सा function इस्तेमाल करना ह अब देखिए यहां पर minus 1 और 1 देखिए यहां पर दोनों लिमिट ही एक्जिस्ट नहीं कर रही है लेचल अलग है तो x is equal to 1 पर continuous होगा ही नहीं लेचल और होती तो फंसन पर value चेक करते हैं तो मतलब कि लेचल x वराबर 1 पर नहीं होगा एक्स वराबर 1 पर नहीं होगा x is equal to minus 1 पर देखिएगा x is equal to minus 1 पर निकाल दीजिए लेचल लेचल तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा लिमिट का h tends to 0 है ना फिर minus का 1 minus h क्या रखना फंसन में को रखना है minus 1 minus h है ना minus का 1 और minus का h रख देना है देखते हैं यहां पर 1 minus 1 से छोटे के लिए कौन सा फंसन इस्तेमाल करना है minus 1 से छोटा कब हो तब इस वाली कंडिशन में minus का 1 है ना तो इसमें रख दीजिए भाई इसमें रख दीजिए क्या हो जाएगा यह यह आ जाएगा इस situation पे limit limit h tends to 0 और फंसन में क्या रखना है minus 1 से छोटा के लिए minus x क हिस्तेमाल करना है आपको है ना तो यह कितना आ जाएगा x की जगा पर रखो minus h तो यह आ जाएगा 1 प्लस h हो जाएगा चोंकि वहाँ पर अल्रेडी वन है यह तो यह कितना जाएगा 1 आ जाएगा रहे हैं तो देखिए right hand limit पे क्या हो जाएगा h tends to कितना हो गया 0 और क्या रखना हमें minus 1 plus h minus 1 plus h टिक है तो क्या 1 minus 1 plus के लिए है ना मतलब कि minus 1 से बड़ा हो तो क्या minus 1 है इस condition में क्या है minus का 1 देखिए यहाँ भी LHL और RHL दोनों क्या है इक्वल नहीं है दब LHL आ रहेचल इक्वल ही नहीं है तो फंजन पर जाने का कोई बतलब भी नहीं है तो 56 में कौनसु आप्षन सही हो जाएगा डी वालो आप्षन सही हो जाएगा आते हैं 57 पर 57 करा कि there are 4 पॉइंट करा कि यहाँ पर 2 पॉइंट है तीन करा कि there are 4 पॉइंट है यहाँ पर ABCD करके है ना देकि यह AB PLUS BC AB PLUS BC अब देखे AB PLUS BC किसके बराबर हो जाएगा AC के बराबर होता है आए बी प्लस BC करमागत POINTS हमारे पास AB और BC किसके बराबर हो जाएगा triangle बनेगा वह AC के बराबर हो जाएगा PLUS यहाँ पर ऐसे करते हैं यह B और B कोलेप्स करो A और C बचा देखो यह D और C, D, D, A है न तो यह C, A के बराबर हो जाएगा, किसके बराबर हो जाएगा, C, A, और इसकी direction change कर दो, तो यह minus का A, C हो जाएगा, दोनों cancel out करेंगे, क्या जाएगा, 0, कौन सा option से हो जाएगा, D वाला option correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे, question बता, ठामवन के राय कि A इतना है, B इतना है, तो then the find unit vector in direction of A, अच्छा, जिसके direction में हमको unit vector निकालना होता है, पहले तो उस vector को find कर लो, फिर vector बटे vector का मापांक होता है, उसका unit vector, चलिएगा, तो यहाँ पे हम निकालेंगे पहले, vector A plus vector B, दोनों को जोड लिया जाए, 4i औ फिर minus का J minus का 2J minus का 3J, फिर plus का K, plus का K, plus का 2K, ठिक है, अब हमें क्या करना है, A plus B की दिशा में हमें निकालना है, क्या unit vector, तो unit vector आपको पता है, कि अगर हमें निकालना है, a प्लेस b का इन दोनों unit vector निकालना है तो क्या होगा vector vector बटे vector का मापांग vector और vector का मापांग अगर इनका unit vector निकालना है तो क्या होगा vector बटे vector का मापांग vector कितना दिया गया है हमको वो दिया गया है 6i minus का 3j plus का 2k और इसका मापांग कितना हो जाएगा वो हो जाएगा अंडर रूट 36 प्लस 9 प्लस 4 49 आजाएगा है ना 7 निकल के आजाएगा 6I माइनस का 3J प्लस का 2K बटे 7 कौन साफ़न सही हो रहा है A वाला आप्शन 58 का करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 69 की तरफ किरा कि यह 3 यह वेक्टर दिये गए है और यह वेक्टर आ है यह वेक्टर बी है एक्टर वेक्टर सी है चलिए वो कह रहा कोलीनर है पैरलल है पर्पैंडीकुलर है नॉट कोलीनर है अब देखिएगा यह 60 का आ गया अगले question का ठीक है हमें क्या चाहिए हम चेक करते हैं कि कोलीनर है की नहीं देखिए कोलीनर के लिए हमको इनका बॉक्स प्रोड़क्ट निकालना होगा अगर इनका बॉक्स प्रोड़क्ट क्या आजाए जीरो आजाए है ना क्या आजाए विक्टर ए विक्टर बी विक्टर सी का जो बॉक्स प् 1, minus का 2 और 5 फिर B के पास आ जाओ B दिया है 2 और minus का 4 दिया है और ये 7 दिया है और C के पास आ जाओ ये है 0, ये भी है 0 और ये है 3 हम चाह रहे हैं कि आप इन दोनों row को change कर लो last वाली row से, पहली row से 30 row को change कर दो तो minus आ जाएगा बस ये तो वही रहेगा अपना 2, minus 4 और 7 और last में आ जाएगा 1, minus 2 और 5 1, 2, minus 5 ठीक है कलते हैं open कलने इसको, देखें 3 के respect में open करेंगे ठीक है ये चुटेगा ये चुटेगा, कितना जाएगा minus का 4 minus का 4, plus का 5 नहीं नहीं, plus का 4 प्लस का 4 दोनों केटेंगे, कितना जाएगा minus का 3, गुड़े 0, यानि किया गया 0, अब यह box product यहाँ पे क्या आ गया A, vector A, vector B, vector C इन तीनों का जो box product 0 है इसलिए क्या होंगे ये जो तीनों vector दिये गये हैं वो क्या होंगे, koliner होंगे क्या होंगे, koliner होंगे है न, इसलिए क्या होंगे इसलिए क्या होंगे, ये koliner होंगे को linear होंगे, है न, आगे बढ़ते हैं question number 60 60 में कह रहा है कि the position vector of the points ABCD are इतने इतने respectively if ABCD lie on the plane क्या रहा जो ABCD वो same plane पे हैं, अब बताइए अगर ABCD same plane पे हैं है न, तो A से B, vector AB vector AC और A से ही D, है न ये तीनों जो होंगे, कौन ABCD same plane पे हैं तो A, B, A, C और AD, ये तीनों क्या होंगे co-planar होंगे, ये क्या होंगे co-planar होंगे, सम्तली होंगे तो AB पहले निकाल लिया जाए vector AB B, ठीक है, अगर वो क्या कह रहा है, कि ABCD जो है, वो लाई कर रहे है same plane पे, अगर ये same plane पे लाई कर रहे हैं, तो क्या होगा AB, AC और AD क्या होंगे co-planar होंगे, शम्तली होंगे तो आप AB निकालेंगे AP कैसे निकलेगा, B का S3C-A का S3C-A वो आप निकालेंगे, कितना आजाएगा माइनस का I आएगा प्लस का 5J आएगा माइनस का 3K आएगा है न, AB हो गया, AB के बाद आप AC निकाल दीजे, A C, C-A C कहांपे है, ये है, है न, और A कहांपे है, ये, यानि कि माइनस का 1, माइनस का 3I, तो ये कितना हो जाएगा माइनस का 4I आजाएगा और ये बनेगा प्लस का 3J और बनेगा ये, प्लस का 3K, है न, इसी तरह से AD निकालिए D का S3C-A का S3C-A 4I-3I सिर्फ बचेगा I, फिर 5J, तो ये 7 7 हो जाएगा, है न, आप कितना हो जाएगा ये, प्लस का 7J, आगे वाले हम देखेंगे, लिम्डा हुआ है, लिम्डा लगा हुआ है, लिम्डा के, प्लस K, तो के लेंगे कॉमन, इसमें, के लेंगे कॉमन, तो लिम्डा प्लस 1 हो जाएगा, अब बताईए, विक्टर A, B, vector a c vector a d अगर यह coplanar है अगर यह coplanar है तो आपको पता है कि इनका जो box product होगा a b a c और a d वो क्या होगा equal to क्या होगा 0 क्यों होगा क्योंकि यह coplanar है और अगर यह coplanar है तो box product हो जाएगा 0 तो देखिए का यहां पर रख लिया जाए सबको i j k minus का 1 5 minus का 3 यह ना बटा आओ इसके पाश यह आएगा minus का 3 और यह plus का 3 और यह 3 ठीक है आगे 1 7 और यह कितना lambda plus 1 एक काम करते हैं r1 plus r2 कर देते हैं ना क्या करें r1 plus r2 ठीक है r1 plus r2 करेंगे तो क्या हो जाएगा दोनों को जोड़ दिया जाए तो यह तो minus का 5 हो जाएगा दोनों को जोड़ेंगे तो minus का 5 और यह 5 तीन कितना हो जाएगा 8 यह 3 यह 0 आ जाएगा यहाप इसी 0 के लिए हमें काम कर रहे थे minus का 4 यह 3 यह 3 और यह 1 और यह 7 और यह lambda plus 1 और equal to 0 equal to 0 क्यों है क्योंकि अगर ABCD क्या है same plane पे हैं एक ही plane पे हैं तो A, B, A, C और A, D जो होंगे वो क्या होंगे को फ्लेनर होंगे और जब को फ्लेनर होंगे तो इनका box product यह नहीं कि आदिस्तिर्गुण जो होगा वो 0 के बराबर होगा चलेगा इसकेलर टिपल प्रोड़क्ट वो 0 के बराबर होगा और वही 0 कर रहे हैं अब आगे इसको open करेंगे अब देखेगा इससे जब open करेंगे तो कितना जाएगा भिया यह आएगा minus का 5 minus का 5 यह चुटेगा, यह चुटेगा यह 3 lambda plus 3 3 lambda plus 3 ठीक है, minus minus 5 था यह, ठीक है, minus 21 minus का 21 minus 8 into, यह चुटेगा यह चुटेगा, माइनस के 4 यह आजएगा, माइनस का 4 lambda, माइनस का 4, ठीक है यह और यह चुटा और माइनस का 3 वाँकी है सब 0 कोई दिक्कत नहीं है देखेगा यहाँ पे, यह माइनस का 5 into, 3 lambda अब देखे, 3 इस से घटाएंगे तो 18 और 3 क्या होते हैं 21, minus का 18, चलिएगा minus 8 into, minus का 4 lambda और minus, देखो, माइनस के 4, माइनस के 3 मिला के, माइनस के 7 हो जाएगे equal to हो जाएगा, 0 कितना जाएगा, यह, माइनस का 15 lambda, प्लस 18 पंचे 90 माइनस, माइनस प्लस हो जाएगे 8 चोक 32 lambda plus 8 सत्य 56, है ना, equal to 0, 32 यह घटाएंगे तो यहाँ पर 17 lambda बचने वाला है कितना बचेंगे, 17 lambda और इन को जोड लेंगे 9, 5, 14, 14, 14, है ना 146, equal to 0, और lambda बराबर आजाएगा, minus का 146 divided by 17, कौन सा ओप्षन से हो जाएगा यह वाला ओप्षन 60 में correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे question number 61 61 में कराया the projection of the line अच्छा, आप the line joining, मान लिजे कि इस point का निर्दिश यह point P है और यह point Q है और यह point R है और यह point S है तो कह रहा है कि line joining P, Q और on the line joining इतना तो पहले हमें क्या करना है वो कह रहा है कि हमें projection निकालना है किस पे on the line इस line का उपर वाली line P, Q का RS वाली line पर तो हम पहले P, Q निकालने है P, Q तो P, Q कैसे निकलेगा Q, minus P Q, minus P तो यह आएगा Q, vector Q, minus का P तो Q में P घटा दो तो 4, minus 3 कितना आएगा एक आएगा कॉमा 6, minus 4 कितना आएगा 2 फिर 3, minus 5 कितना आएगा minus को दो यानि कि point कितना बन जाएगा P, Q हमारा I, plus 2, J, minus 2, K यह तो P, Q आगया इसी तरह से आप निकालिए RS है ना इसी लाइन पर तो projection निकालना है हमको RS पर अच्छा कितना हो जाएगा 1, minus, minus 1 तो कितना आजाएगा भेया, यह 2 आजाएगा फिर 0, minus 2 तो minus का 2 हो जाएगा 5, minus 4 1 है ना, यानि कि RS कितना हो जाएगा 2i, minus का 2j, plus का K यह P, Q मिल गया है ना, यह मिल गया P, Q आग निकालो RS ठीक है, P, Q, RS दोनों मिल गए हमें क्या चाहिए हमें चाहिए projection है ना, किसका P, Q का P, Q का RS पर प्रच्छेब है ना, प्रच्छेब चाहिए projection, ठीक है हमें क्या चाहिए projection आप P, Q आण RS निकालते हैं जिस पर projection निकाला जाता है उसका mod नीचे होता है ना, RS तो RS का mod ले लेंगे और दोनों का product उपर होता vector P, Q into vector RS चलिए दोनों का dot RS कितना आजाएगा ये आजाएगा 2I minus का 2J plus K divided by कितना RS mod इसका निकाल दीजिए कितना आजाएगा भीया mod आजाएगा इसका root के अंदर कितना 1 येनिक इस ये 4 हो जाएगा plus 4 हो जाएगा plus 1 हो जाएगा calculate किया जाए तो कितना उपर हो जाएगा 2 minus का 4 minus का 2 बटे में नीचे कितना आजाएगा 3 ये दोनों cancel हो जाएगे plus or minus के येन तो बराबर में आजाएगा minus का 4 बटा 3 कौन सा उप्षन से हो जाएगा 61 का जो A वाला option है वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 62 62 में कह रहा है कि the multiplicative group ये दिया गया है 1 minus 1 I minus I is a cyclic group किरा कि ये एक multiplicative group है जो cyclic group है किरा कि its generator इसके generator कौन कौन से होंगे तो देखिए कि हमारा जो ग्रूप दिया गया है किना ग्रूप के element में 1 दिया गया है minus 1 दिया गया है I दिया गया है और क्या दिया गया है minus का I भी दिया गया है अच्छा अब देखिए वो element generator होगा जिसकी मदद से सारे element मिल जाएं मतलब कि इस group के सारे element मिल जाएं तो देखिए कि 1 से I को लाना तो मुस्किल है चाहे 1 की power कुछ भी कर दीजेगा कभी भी I आपके पास नहीं आएगी है ना I या minus I नहीं आएगा minus 1 भी नहीं आएगा मतलब कि 1 से तो नहीं हो सकता चले चाहे करके देख लीजे देखिए 1 की power आप 1 करेंगे तो 1 आएगा 1 की power आप 2 करेंगे 1 आएगा 1 की power आप 3 करेंगे 1 आएगा मतलब 1 इसका generator नहीं हो सकता 1 कहां आए पहले option में ये नहीं हो सकता और दूसरा option में भी नहीं हो सकता अब मामला फस रहा है कि I और minus I में क्या मामला है I के लिए हम चेक करते है कि I इसका generator हो सकता है या नहीं चलिए I की power 1 करेंगे तो I आएगा थेक I की power 2 करेंगे तो minus का 1 आएगा I की power 3 करेंगे तो minus का I आएगा और I की power गर आप 4 करते हैं तो 1 आएगा देखिए ये जो I है इसने इस group के सारे element दे दिये हैं और आगे आप power करते जाएंगे फिर से यही मान repeat होते जाएंगे तो मतलब I जो है इसका एक generator है है ना I एक इसका generator है एक क्या है इसका ये generator I हो गया अच्छा minus I को भी चक कर लिया जाए क्या कहीं चक्कर minus I के साथ है या नहीं अब देखेगा तो ये minus के I की power 1 का मतलब कितना हो गया minus का I minus की I की power 2 का मतलब क्या हो गया minus का 1 फिर minus की I की power में कितना 3 देखो ये minus का आएगा और minus I यानि कि ये plus का I बन जाएगा और minus की I की power 4 का फिर से वन देखे यहां भी पूरे element आ गए हैं इस group के तो i और minus i दोनों इसके generator हैं कौन सा option सही हो गया c है ना बाफट में c वाला option जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 63 के दरफ दिखें कि 63 में कह रहा है कि a और b are two unit vector कि रहा है a और b जो है ना वो दो unit vector है देखेंगा भाई सांदार है ना अगर a और b दो unit vector है इसका मतलब क्या है कि vector a है ना का mod और vector b दोनों का mod क्या है one है है ना यही तो होता है अगर को unit vector होता तो उसके मापांग की जो value होती वो क्या होती है 1 होती है, अब वो कह रहा है कि ये और ये दोनों perpendicular है और दो vector अगर perpendicular होते हैं तो उनके dot product की value क्या होती है 0 होती, मतलब कि vector a plus 2b into vector, यानि कि 5 a vector minus 4 b vector equal to क्या हो जाएगा 0, क्यों होगा क्योंकि वो कह रहा है कि वो perpendicular है है, अब देखिए अगर ये perpendicular है तो dot product निकाल दीजिए, भई, ये हो जाएगा 5 5, ये क्या हो जाएगा vector a into vector a, ये क्या हो जाएगा ये बराबर हो जाता है किसके mod k square के, plus आगे के पास जाएगे, तो minus का 4 vector a dot vector b, और आगे जाएगे 5 दूनी 10 हो जाएगा vector a dot vector b, इसका multiply करेंगे, अब आगे वाले का multiply करेंगे तो कितना हो जाएगा, minus का 8, minus का 8 vector b का square equal to कितना 0, अच्छा, अब देखे गए आपे 5a square, इसकी value 1 हो जाएगी, तो ये आजाएगा, 5 5 गुड़े, minus देखो ये 4a b ये हैं, 4a dot b और 10a dot b ये हैं तो यानि कि 6, vector a dot vector b plus के हैं है ना, minus का कितना ये, 8 गुड़े 1, equal to कितना है भाई 0, तो ये आजाएगा 6 vector a dot vector b बराबर, देखो 5 में 3 गटा देंगे 5 में 8 गटा देंगे, 3 बचेंगे तीन को इधर भेज़ देंगे यानि कि हमारे पास आने वाला है क्या a dot b बराबर कितना 1 बटे 2, अच्छा 1 बटे 2 है, तो vector a dot b मतलब क्या हो गया vector a का मापांग vector b का मापांग और क्या साथ में, cos theta equal to 1 by 2 पर इन दोलों की value 1 हो जाएगी है ना, 1 into 1 और यह हो जाएगा, सहाब cos theta equal to 1 by 2 और cos theta बराबर अगर 1 by 2 दिया गया है, तो आपको पता ऐसा कब होता, जब theta बराबर क्या हो, साथ हंसू कौन साफ़न से हो जाएगा, 63 में b वाला जो option है, वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे, question number 64 की तरफ, question number 64 कह रहा है कि या particle acted on by two forces, दो force हैं, जब भी दो force कहेगा, तो आपको क्या करना है, net F निकाल लेना है, कुल बल निकाल लेना है, तो कुल बल कितना हो जाएगा दोनों बलों को जोड़ दिया जाए, तो 3 I A, 2 I A मिला के कितने हो जाएगे, सहाब ये 5 I हो जाएगे, फिर ये 2 J प्लस 4 J ये हो जाएगे भी या 6 J और ये माइनस का 3 K प्लस का 2 K तो ये माइनस का K आएगा, ये net Bल आ गया, अच्छा It is displayed from the point, कि रहा है, A point से उठा के कहां ले गया गया, B तक ले जाया गया यानि कि जो displacement यानि कि vector R बरावर हुआ, वो क्या हुआ A B, क्या हुआ A B मतलब A से B तो A B कैसे निकालेंगे, B का इस्थित सदिस माइनस A का इस्थित सदिस है ना, B का position vector माइनस A का position vector, तो B कहां पे है, 5 I 5 I में घटा देना है I, तो कितना बचेगा ये 4 I, फिर 4 J में घटा देना है 2 J, तो ये भी बचेगा 2 J, फिर 2 K में घटा देना है K, तो आएगा plus का K, तो ये vector R आ गया F हमारे पास है हमें अब क्या निकाल देना है, भाई हमें निकालना है, work work done, तो work done W बराबर क्या होता है F dot R है न, F dot R F कितना दिया गया है, ये दिया गया है 5 I, प्लस 6 J, माइनस का K, इन तो और R कितना दिया गया है, R दिया है 4 I, प्लस 2 J, प्लस K, करिए multiply, कितना जाएगा 5 चों का 20, J, J वाले multiply होंगे, 6 दूनी 12 माइनस 1, कितना हो जाएगा भी, या 32 माइनस 1 32 में 1 गये, तो साइद 31 बसते है, 31 unit है, कौन साफ़न हो जाएगा 64 में D वाला option जो है, वो correct हो जाएगा, आगे बढ़ेंगे 65 की तरफ क्वेस्टन पर 65 कर रहा है कि A इतना है, B इतना है, B इतना है represent two sides of any triangle कर रहा है कि कि किसी triangle की दो side को बता रहे हैं, triangle की कोई भी side हो 2 adjacent side तो होई जाएंगी मतलब कि कुल मिला के हमें निकालना है, इसका area हम निकालेंगे, उससे पहले हमें पता होना चाहिए क्या A cross B क्योंकि हमें पता है जो triangle का area होता है वो क्या होता है 1 by 2, A cross B दो adjacent side जो हो triangle की दो sides का cross product का mod निकाल लेते हैं, है ना cross product निकाला जाए इसका पहले तो यह आजाएगा I और यह आजाएगा J और यह है K अच्छा, यह दिया है 2, यह दिया है minus 3 यह दिया minus का 1, यह दिया है 1, यह दिया है 4 और यह दिया है minus का 2, ठीक है आगे हम, यह हो गया हमारे पास 2, minus 3, minus 1 और यह 1, 4, minus 2 कर यह cross product निकाला जाए यह आजाएगा I into यह चुटेगा, यह चुटेगा 6 plus 4, 6, 4 कितना हो जाएगा 10, minus का J into यह चुटेगा, यह चुटेगा, माइनस का 4 प्लस का 1, माइनस का 3 आगे रहा प्लस K into यह चुटेगा, यह चुटेगा 8 प्लस 3 8 और 3 मिला कि कितने होते हैं 11, कितना आजाएगा यह यह आजाएगा 10 I प्लस 3 J प्लस 11 K मिल गया अब निकाल देते हैं, इसका मॉड है न, मॉड भी निकाल दिया जाए मॉडूलस A क्रोस B इक्वल टू कितना आजाएगा भीया यह रूट में आजाएगा 10 का स्कुएर 100 प्लस 9 प्लस 11 का कितना हो जाएगा 101 सब को जोड देंगे कितना आजाएगा 130 और सब जोड़ेंगे 230 एरिया क्या हो जाएगा 1 बटे 2 और अंडर रूट 230 यूनिट स्कुएर है न तो कौन सा आप्षन से हो जाएगा यूनिट स्कुएर नहीं लगा न तो यह 65 का A वाला आप्षन करेक्ट होगा एक बटे 2 अरे नहीं नहीं वह यह उप्षन से होगा इसमें भी लगा होना चाहिए था वैसे एना स्कुएर यूनिट लिखा होना चाहिए था यूनिट स्कुएर ठीक है कौन सा डिवाला आप्षन करेक्ट हो जाएगा 65 का चलिएगा आगे बढ़ेंगे question number 66 66 में हमसे कह रहा है कि A इतना है B इतना है तो लंबवप्त एकक सदिस ग्याद करना है है ना हमें यूनिट परपेंडिकुलर वेक्टर ग्याद करना है तो पहले हमें क्या करना है ये दिया है A वेक्टर A है है ना देखिए A है और B है दोनों दिये गए है 66 में A इतना दिया B इतना दिया है हमें इनका परपेंडिकुलर वेक्टर ग्याद करना है तो हमें क्या करना सबसे पहले तो परपेंडिकुलर वेक्टर ग्याद करें यह कितना दिया है वन फन वन और ये टू और ये थ्री माइनस का वन ठीक है आई आएगा कोमन में ये चुटेगा ये चुटेगा माइनस का वन-3 माइनस का चार हो जाएगा माइनस का j आएगा ये चुटेगा ये चुटेगा माइनस का 1 माइनस का 2 माइनस का 3 आजाएगा प्लस का k ये चुटेगा ये चुटेगा 3 माइनस 2 यानि की 1 आजाएगा अच्छा तो ये कितना आजाएगा अब माइनस का 4i प्लस का 3j प्लस का k ये A cross B आ गया हमें क्या निकालना है इसका unit vector निकालना है अगर हमें इसका unit vector निकालना है अगर हमें इसका unit vector निकालना है ये क्या है ये तो लंबवध vector होता है ये क्या होता है हमारा normal होता है ठीक है normal vector होता है अगर इस normal vector का हमें क्या निकालना है unit निकालना है unit vector निकालना है है ना यानि कि a cross b का क्या निकालना है unit vector अगर इसका निकालना है तो क्या हो जाएगा vector ये पहले vector रख लिया जाए minus का 4i plus का 3j plus k बटे इसका मापांग है ना इसका मापांग किसका मापांग कितना हो जाएगा ये बोला हो जाएगा यह नौ हो जाएगा यानि कि वह 26 आ जाएगा तो माइनस का फूर आई प्लस का तीन जे प्लस के बटे अंडर रूट 26 कौन सा अप्षन से हो जाएगा 26 में ए नंबर जो होगा वो करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे क्वेस्चन नंबर सरसड देखेंगे क्वेस्चन नंबर सरसड कह रहा है कि वेक्टर एरिया आप दा ट्राइंगल पोजीशन वेक्टर जिसके ये दिये गए हैं अच्छा देखते हैं हमें क्या करना है ये ट्राइंगल दिया गया है हमको इसका निकालना है एरिया ठीक है निकालते हैं वेक्टर एरिया वेक्टर एरिया क्या होगा यह बताना है हमें तो यह मा लिजिए यहां पे हमारा ए पॉइंट है एक के क्वाडिनेट हमको दिये है क्या 2,3,-5 और B के coordinate दिये हैं 3,4,2 और C के जो coordinate दिये हैं वो कितना है 1,1,-1 हमें इसका area निकालना है उससे पहले हमें इसकी दो कोई addition side पता चल जाएं कोई दो भुजाएं पता चल जाएं कौन सी शलगन हो जाएं तो आप एक तो पहले vector A, B निकाल लो A, B बराबर क्या हो जाएगा B,-A, B-A का मतलब 3 में 2 घटा दो थैंना, B-A, तो B vector B-A का vector A बराबर कितना आ जाएगा ये, B-A कितना आ जाएगा भाई ये हो जाएगा, देखो 3-2, 1, 4, और कितना 4-3, ये भी कितना आ जाएगा, 1, सीधा माँ वही रख लो, वेक्टर भी रख लो देखे, 3-2 कितना आ जाएगा, I, 4-3, J, फिर 2-5, यानि कि 7 हो जाएगा, और ये 7, K हो जाएगा, अच्छा, A, B हो गया, और A, C हो गया, vector C, minus का vector A, ठीक है, C में A को घटा दीजे, C कितना दिया गया है, 1-2, 1-2 का मतलब क्या हुआ, ये आ जाएगा, minus का I, फिर 1-3, यान कि minus का 2, J, फिर minus का 1, plus का 5, कितना आ जाएगा, भीया, plus का 4, K, plus का 4, K, अच्छा, ये A, B आ गया, अब हमें क्या चाहिए, area चाहिए, area, तो आपको पता है, कि इसका जो area होगा, हमें कौन सा निकालना, vector area निकालना है, area कितना हो जाएगा, 1 by 2, 1 by 2, A, B, cross A, C, है न, A, B, cross क्या होगा, A, C, तो देखेगा, यहां पर, यह तो हमारा आही चुका है, अरे, A, B, cross A, C, भी तो निकाल लीजिए, तभी तो निकाल पाएंगे, है न, चलिएगा, निकाल लिए भाई, A, B, cross A, C, equal to, यह जाएगा, I, J, K, हम, वो कितना दिया गया है, 1, 1, 7, और यह कितना दिया गया है, माइनस का 1, माइनस का 2, और यह 4, है न, चलिएगा, यह आजाएगा, I, इन्टू, यह चुटेगा, यह चुटेगा, चार प्लस 14, है न, कितना आजाएगा, यह 18, आजाएगा, माइनस का J, इन्टू, यह चुटेगा, यह चुटेगा, चार प्लस 7, य यानिकि यह आ गया 18i minus का 11j minus का k है ना अगर इसका vector area निकालना है तो कितना आ जाए गए एक बटे दो into ab cross ac यानिकि 18, minus का 11 minus का 1 ऐसा कौन सा option दिया गया था तो ऐसा b वाला option जो था वो correct था एक बटे दो 18 minus 11 minus 1 है ना कौन सा option से हो जाएगा b वाला option correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 68 कराया force कराया force है कितना दिया गया है बल f दिया गया है 5 unit अच्छा 5 unit दिया गया है कराया act along the line एक line दी गई है इस line की question को convert कर लिया जाए cross multiplication करेंगे तो कितना जाएगा minus का x plus का 3 equal to 2y minus का 8 है ना सब को उठाके उधरे ले जाएगे कितना जाएगा x plus 2y है ना x plus 2y is equal to कितना जाएगा plus का 11 होगा है ना दिया ले जाएगे plus का 11 इधर आजाएगा plus का 11 equal to 0 नहीं उधर तो minus का 11 रहेगा माइनस के गयरा हो जाएगा, ठीक है भाई, यह हो जाएगा, हमारे पास सबको उधरी ले जाएगा, तो आट तिन गयरा प्लस करेगा, है ना, अच्छा, माइनस के गयरा हो जाएगा, ठीक है, तिन गुड़ेगा, माइनस के गयरा हो जाएगा, अच्छा, यह हमारी लाइन हो किरा है कि along the line the moment of force about the point किरा है इस point से अब देखिए हमको moment of moment निकालना है moment of the force बल आगुड निकालना है और आपको पता है कि बल आगुड tau बराबर क्या होता है f into d d क्या होती है perpendicular distance होती है तो मतलब हम क्या करें इस point से 4,1 4,1 4,1 point से यह जो line है हमारे पास कौन सी x plus 2y minus 11 इस पे डाले गए perpendicular की length निकाल ले इसकी lambic दूरी निकाल ले तो हम आराम से निकालेंगे बल गुडे क्या होगा लंबवाद दूरी है ना तो लंबवाद दूरी पहले आप निकाल लीजे कि डी कितनी है तो डी बराबर कितनी आ जाएगी भीया यहां पे 4 रखेंगे अरे भाई 4 को हमा एक से x plus 2y minus 11 equal to 0 पे डाले गए लंब की लंबाई कितना जाएगा 4 plus 2 minus 11 बटे under root कितना 1 plus 4 1 का square plus 2 का square 1 plus 4 कितना हो जाएगा भाई अब यह बचेगा minus का 5 उपर कितना बचा 4 दो 6 गटा देंगे तो minus का 5 और नीचे कितना under root 5 calculate करेंगे तो distance आएगी under root 5 minus की आएगी लेकिए उसे ignore मार देंगे क्यों क्योंकि distance कभी negative नहीं होती दूरी कभी negative नहीं होती equal to f बल कितना दिया गया है पांच यूनिट है न कितना एगा पांच यूनिट यह नहीं कि कौन सा अप्षन से हो जाएगा डी वाला option 68 में शाही हो जाएगा अब बढ़ेंगे question number 79 की तरफ question number 69 करा है कि यदि रेखा xyz अच्छों से देकि सब कुछ दिया है एकदम बहतरीन अंदाज में दिया है कि रहा यदि रेखा xyz अच्छ से नब्य अंस 135 और 45 अंस का कोड़ बनाती है तो इनके direction cosine यानि कि दिक कोज जाए निकालनी है हमको क्या निकालनी है हमें निकालनी direction cosine तो एक direction cosine il होता है cos alpha और एक direction cosine कोज बीटा और एक direction cosine in होता है वो क्या होता है भिया cos gamma अब देखेगा हमें पता है कि x अच्छ से alpha code y अच्छ से beta code और z अच्छ से gamma code बनाता है तब यह होता है तो यहाँ पर alpha कमान कितना दिया गया है 90 तो भिया यह हो जाएगा l बराबर cos 90 cos 90 की value 0 होती सब ही जानते हैं m बराबर कितना बीटा y अच्छ से 135 का code तो 90 प्लस 45 माइनस साइन 45 यानि किया जाएगा माइनस का 1 बाई root 2 आगे वाले के पास चलेंगे n बराबर cos 45 cos 45 का मतलब एक बटे अंडर root 2 तो ऐसा कौन सा option मिल रहा जिसमें आपको l मिले m मिले और n मिले 0, minus 1 बे टेंडर root 2 कौमा 1 बे टेंडर root 2 ऐसा d वाला option है उनतर का d जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 70 question number 70 कह रहा है कि उस रेखा का शमी करन देखिए जो रेखा दी गए पहले उसको standard form में convert कर लिया जाए वो रेखा उसने दिया है क्या minus अगर हम उपर से common ले तो यह x minus 2 x plus 2 बन जाएगी और यह minus नीचे आ जाएगा तो minus के 1 के साथ आ जाएगा बराबर ठीक है इधर का तो कोई tension नहीं यह लिखा है y plus 3 बटे 7 बराबर दो ले लो common दो लेंगे common तो यह हो जाएगी z minus का 3 बटे 3 बटे 2 अब सम में क्या करो 2 से नीचे साइड है ना हरो में 2 से multiply कर दो 2 से multiply करेंगे तो कितना आ जाएगा यह x plus 2 minus का 2 बराबर y plus 3 यह 14 हो जाएगा बराबर z minus 3 बटा में कितना 3 है ना अब देखिए भाई यह यहाँ पे इसके जो हमारी direction कोसाइन मिल गए वो क्या minus का 2 है वो 3 है और क्या है 3 है है ना तो देखेगा हमें दोनों conditions पे इस से जाने वाली रेखा का समीकर निकालना है कहां से 1, 2, 3 है ना 1, 2, 3 से होकर जाने वाली equation का रेखा का समीकर ना तो देखिए 1 तो होता हमारा vector form तो vector form क्या होता है इसका vector form हो जाएगा क्या vector form में होगा r is equal to a plus lambda b है ना कहां से a से जाने वाली और b के समानतर तो देखिए जो समानतर होंगे तो इसके भी direction cosine same यही हो जाएगे minus के 2 है ना minus के 14 प्लस 3 तो देखिएगा यहां पे a कितना हो जाएगा हमारा a हो जाएगा कितना i plus अरे यह है a किसे जा रहा है ना plus 2j plus 3k into plus में लगाई है lambda b b कितना हो जाएगा देखो यहां पे यह है minus का 2i plus का 14j इधर लगा लिख देता हूँ कितना जाएगा उसी के आगे plus lambda minus 2i plus 14j plus 3k यह तो vector form हो गई vector form के बाद हम इसे cottageian form में भी अगर लिखना चाहें कारतीन रूपर भी करना चाहें cartagian form अब देखें कर इसम cartagian form यानि की कारती रूप में लिखना चाहें तो इसका जो कारती रूप होगा वो क्या हो जाएगा x minus alpha कहां से जा रही है x minus 1 1 से जा रही है x minus 1 और यह क्या हो जाएग y minus 2 और यह क्या हो जाएगा z minus 3 बटे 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 किसके समानता रहे इसके तो यह direction cosine इसे दे दिये जाए minus के 2 और यह 4 और यह 14 और यह 3 तो देखेगा यह option कहां पे दिया गया है यह वाला एकदम same option यहां दिया गया है third में और यह वाला option कहां दिया गया यह वाला first में दिया गया है मतलब first भी था सही है और third भी सही है यानि कि 70 में कौन सा offense ही हो जाएगा A first और third दोनों क्या है true है है ना दोनो true है तो क्या हो जाएगा 70 का A वाला option correct हो जाएगा question number 71 देखेंगे सटा सिखा रहे हैं और यह क्या है यह है हमारे football प्रेमी ठीक है चलिएगा यह hit नहीं है वरना यह भी यही सिखाएगे चलिएगा अब देखेगा अब मेरी बात सुनेंगे यह C है football खेलने वाले हैं 16 और स्टरी cricket खेलने वाले है football खेलने वाले 16 cricket खेलने वाले हैं 24 football खेलने वाले हैं 16 total लड़के हैं 35 total कितने हैं 35 तो इनको जोल लिया जाएं तो 24 और 16 कितने हो जाएंगे भीया यह हो जाएंगे 40 कितने हो जाएंगे 40 मतलब कहने का यह है कि जो special cricket खेल रहे हैं और जो फुटवाल खेल रहे हैं उनमें कुछ mix-up हैं तो पांच लोग भीया टोटल कितने हैं 35 टोटल 40 तो कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो दोनों खेलते होंगे तो कितना आ जाएगा पांच है ना यहां कितना आ जाएगा पांच तो इन दोनों को जोड़ने पर टोटल संख कितने कि वृद्धी लंख की जाए लेटकित इसमें भी ृए wsp रॉड़न दोनों की ब्रुटी व्रुट्दी तो किया होगी तो पाई आ इंटू एल आर इंट्वटी ब Days संतन बठाउं तो प्लस आएगा और कितना हो जाएगा दोनों को गोड़ा करते में हैं तो दस गुड़ए 10 यानि रहता है कुल मिला के प्लस x अग्स तोनों को गोड़ा करेंगे लिए 5700 अगर fees और यहां पर कि पैस्समालगी जीग के 1 में वृद्दी होती है एक में क्या होती होती कमी होती यदि किहांék इसमें कितना कंबाइन वहाएं रहा है दोनों cancel हो जाएंगे और यह इन दोनों का कितना है 21% आ गया है ना कम माइंड डिसकाउंट कम मेंड वृद्धी जो आई है वो 21% आ गई और यह 10% को फिर से मिलाके इनके साथ में निकाला जाए देखे वृद्धी है तो यह 21% प्लस 10% मैंने क्या बता है पहले इन दोनों चिल्नों का गुड़ा करेंगे तो प्लस का आ जाएगा कितना 210 डिवाइड़ बाई 100 है ना ठीक है अब देखेगा यह कितना हो जाएगा 21, 10, 31 प्लस यह 0 से 0 काट देंगे और आ जाएगा 2, 10, 2, 10 दोनों को जोड देंगे कितना आ जाएगा 33.1% कितने ब्रिद्धी होगी 33.1 कौन से हो जाएगा सी वाला ओप्शन तो ऐसे क्वेस्टन करिएगा है ना अगर मान लिजे कि ऐसे टाइप के क्वेस्टन आते हैं मान लोग भाई चांस आ गया है ना कि आयत की लंबाई में इतने परशन की ब्रिद्धी चौड कर दी जाए अब देखो यहां पर आयत की लंबाई में 20% की व्रिद्धी कर दी जाए अब देखो यहां पर आयत की लंबाई में अगर 20% की व्रिद्धी कर दी जा रही है 20% की कमी कर दी जाए तो चौड़ाई में कितने परशन की व्रिद्धी करनी पड़ेगी तो देखे चौड़ाई में जो व्रिद्धी होगी तो चौड़ाई में व्रिद्धी तो चौड़ाई में जो व्रिद्धी होगी वो क्य में भीज घटा दो असी हुड़े सो ठीक है चलिए अब देखिए मतलब जितने पर्शन कहेगा चोड़ाई में करा कोई परिवर्ता नो चेतर फल बदलना नहीं चेतर फल वही रहना चाहिए चाहिए अगर लंबाई घट गए तो में चोड़ाई बढ़ा देना है तो चोड़ से 0 काड़ दो यह आजाएगा 200 बटे आठ यानि की शोव बटे चार काड़ देंगे सीधे सीधे क्या आजाएगा 25 चोड़ाई परसेंट है ना कितना परसेंट यानि किसकी चोड़ाई में 25 परसेंट की ब्रिद्धी कर दी जाए तो छित्र फल वही रहेगा कोई टेंसन नह जाएगा आगे बढ़ते हैं क्वेस्टन नमर 74 की तरफ सेवेंटी फूर किरा बारा मीटर लंबे और दस मीटर चोड़े बराम्बे के चारों और दो मीटर चोड़ा रास्ता है देखते हैं भाई इसकी जो चोड़ाई है वो दो है दो मीटर ये दो मीटर ये है ना मतलब दो मीटर ये बढ़ा दो मीटर ये बढ़ा तो इसकी बाहरी जो एली चोड़ाई हो गई देखिए टोटल दस थी दस और दो ये कितनी हो जाएगी भीया ये 14 हो जाएगी अच्छा लंबाई की बात जो ये वाला हमारा बरामदा है इस बरामदे का छेतरफल निकालना है तो इस बरामदे के छेतरफल में बाहरी आयत के छेतरफल में अंदर वाले आयत के छेतरफल को घटा दे तो पता चल जाएगा कि सोरी ये जो रास्ता है रास्ते का छेतरफल बढ़ाबर कितना हो जाए गाया बाहरेचीस त्रफल देखो पूरा तो यह हो जाएका शोलह गूडे 14 माइनस अंदर वाले पार्ट में देखो जो हमारा अंदर वारा पारट है तो उसका छेटरफल कितना वैँ आप यह वाला है यह वाला है ना तो कितना हो जाएगा यह 12 गुड़े 10 ठीक है मल्टिप्लाई कर दें 14 चंग 84 कि 4 आए 8 चौदा कर देंगे 120 घटा देंगे तो यह जाएगा एक यह जाएगा जीरो और यह जाएगा चार यानि कि 104 मीटर स्क्वेर चोहत्तर में सी वाला ओप्सन जो है वो करेक्ट हो जाएगा ना 104 मीटर स्क्वेर होगा यह रास्ता जिसके हमें तलास है 75 75 75 में कहा रहा है कि the differential equation करा एक differential equation है m dx प्लस nd y equal to 0 तो करा यह exact equation कब होती है तो देखिए exact equation कब होती है जब यह n है न तो यह डिल n बटा डिल x बराबर हो डिल m बटा डिल y जब ऐसा होता है जब डिल n बटे डिल x बराबर हो डिल m बटे डिल y तो यह exact equation होती है और ऐसा option कौन सा सही हो रहा है पहला है ना पिज़त्तर में जो पहला option होगा वो करेक्ट हो जाएगा एक्जैक्ट होने के लिए यह वाली कंडिशन को फालू करना होगा चलिए उम्र ठका नहीं सकती ठोकरें गिरा नहीं सकती गर जिद है जीतने की तो हार भी आपको हरा नहीं सकती नमस्कार दोस्तों मैं उदैसिंग मैंस गुरू उदैसर यूट्यूब च सेवन जिसमें कोश्चन नमबर सेवन्टी सिख्स से लेके हैंड़ तक के प्रशनों को सम्भलित किया गया है चलिए शुरूआत करते हैं आज के इस वहतरीन सेशन को करा कि कोशन दी गई है हमको डिफरेंशल एक्वेशन दी गई है करा सॉल्व दी स्कुर माइनस फोर है न तो यह कितना जाएगा डी स्कुर माइनस फोर इकोल टू जीरो यहां से मिलेगी एम की दो वैलू क्या मिलेगी एक मिलेगी प्लस माइनस टू है ना एम के दो मान मिल गए एक प्लस का दो मिल जाएगा और एक माइनस का दो मिल जाएगा और इसके लिए हम निकालेंगे cf तो इसकी cf क्या हो जाएगी cf जो हो जाएगी देखिए दोनों डिफरेंस अलग-अलग है न तो कितना हो जाएगा भी यह हो जाएगा c1 c1 e की पावर m1 x m1 ले लिया प्लस c2 e की पावर m2 m2 कितना दिया गया माइनस का 2x यह हो गया अब हमें क्या चाहिए पर्टिकुलर इंटरगल है न पर्टिकुलर इंटरगल पी आई चाहिए तो देखिएगा वो क्या हो जाएगा वो हो जाएगा 1 अपान d square minus 4 operating on 1 by 2 cos 2x तो एक काम करते हैं 1 by 2 को बाहर ले ले लेते हैं 1 by 2 को बाहर ले लीजिए अब कितना आ जाएगा 1 by d square minus 4 cos 2x अब देखिए कि जो d की value होती है यहाँ पर जो d की value होती है यह एंगल में देख रहे हैं अगर मालो cos a x होता तो a का हम square करते हैं क्या करते हैं इसका minus करते हैं वो d का मान हो जाता है तो यहाँ पर एक कितना दिया गया है दो दिया गया है तो दो का square हो जाएगा minus लगाएंगे यानि कि जो d square की value आ जाएगी सोलह cos 2x अब हमारा solution क्या हो जाएगा इस equation का differential equation का solution जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा y equal to cf plus pi cf कितना दिया गया है cf दिया गया है c1 e की power 2x plus c2 e की power minus 2x pi कितना आगया हमारा minus का एक बटे शोलह cos 2x और ऐसा कौन सा option है तो option नंबर जो है a 76 का क्या होगा correct हो जाएगा 76 में a option जो होगा वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question नंबर 77 की तरफ 77 77 में कराएगे जन्रल सोलूशन आप दा d e हैना correct differential equation का जन्रल सोलूशन क्या होगा तो यह तो बहुत आसान है इसमें auxiliary equation में पहले आप convert कर लीजिए देखेंगा याँपे इसे auxiliary equation में convert करेंगे तो देखें यह लिखा हुआ है d cube y dx3 इसका मतलब यह लिखा हुआ है क्या d cube minus d square y dx2 मतलब कि यह d square लिखा तो यह 4d square हो गया और यह कितना हो गया भीया यह हो गया 5d यह हो गया 5d और आगे कितना लिखा minus का 2y equal to 0 अब इसकी अगर हम auxiliary equation निकालते हैं है ना सहायक समीकराण निकालते हैं तो वो कितना हो जाएगा इसका जहाँ d है वहाँ पे m रख दिया जाए तो कितना जाएगा m square minus का 4m square plus का 5m minus का 2 हम इसका calculation करेंगे है ना हम क्या करेंगे इसके factor करेंगे तो इसके factor जो आएंगे वो आ जाएंगे एक आ जाएगा m minus 1 का holy square हो जाएगा एक factor और दूसरा इसको हम लोग करेंगे किससे successful प्रमें से करेंगे ना एक बराबर x बराबर m बराबर 2 रख के देख लिजे 1 रख के देख लिजे तो यह clear हो के आ जाएगा यह हमारे factors आ जाएगे जो इसके कितने आ जाएगे एक आ जाएगे m minus 1 का holy square दूसरा आ जाएगा m minus 2 मतलब कि m के यहाँ पर तीन मान आ गए एक कितना आ गया 1 दूसरा कितना गया 1 तीसरा कितना गया 2 है ना 1 1 2 अच्छा तो अब देखेंगे यहाँ पर अब इसके जो हमारे solution हो जाएगा वह कितना हो जाएगा y बराबर c1 दे यह देखो m1 और m2 दोनों बराबर है और e की पावर में वही जो सेम वाला वैलू होगा उससे रख देंगे c1 एक्स भी होगा है ना c1 प्लस c2 x यहाँ इसके साथ x जोड देंगे अगर एक और बराबर आ जाता तो c3 x square करते और into में आ जाएगा कितना e की पावर m1 1 दिया यह हमारी c1 plus c2 x अच्छा into में आ जाएगा e की पावर में x plus c3 into e की पावर में 2 x है ना बैस यह हमारा y आ गया यह हमारा y आ गया और ऐसा कौन सा option है c1 plus c2 x और e की पावर में x दिया गया है यानि कि यह option number कौन सा है हमारा D, है ना, 77 में जो option सही होगा, वो कौन सा सही होगा D वाला सही होगा, आगे बढ़ेंगे question number 78 78 में हमसे कह रहा है कि if row T denote the rank of T, rank of T दिया गया है row T, है ना, rank कितनी दी गई इसकी, row T दी गई है and, you, mu T denote the nullity of T of a linear transformation uses that, u to u, u to v then, देखिए हमको पता है कि dimension हमसे पूछा, dimension के साथ relation पूछा है, तो जो dimension of u होता है, वो क्या होता है, rank और nullity के sum के बरावर होता है, है ना, rank plus nullity, तो dimension of u equal to कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा rank, और rank कितनी दी गई है, rank दी गई है, rho T plus mu T, है ना, और ऐसा कहां पर दिख रहा है, तो हमारे पास 78 में, जो पहला वाला option है, वो same दिख रहा है, ना, rho T plus mu T equal to dimension of u लिखा गया है, चलिएगा, आगे बढ़ेंगे, question number 78 question number 78 78, तो यही था ना, हाँ, 79 चलिएगा, इसे attempt करेंगे, question number 79 क्या correct होगा इसमें, बहुत आसान सा question है, हमसे कह रहा है कि if the complex number, कैरा तीन complex number है, Z1 है Z2 है, Z3 है और यह तीनों complex number जो है किसमें है, arithmetic progression में है शमांतर shreddy में दी गई है, very good evening रोहित कुमार जी चलिएगा अब देखिएगा, हमारी बात को समझा जाए यहाँ पे Z1, Z2 और Z3, तीनों क्या है Z1 भी और Z2 भी और Z3 भी किसमें है AP में है, है न तीनों किसमें है, AP प्रंड भी जाए अब देखिएगा, Z1 Z2, Z3 dot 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 in AP, arithmetic progression में तो देखिएगा, mid term का double, 2 Z2 equal to कितना हो जाएगा Z1 plus Z3, रख दीजे Z1, Z2 हमारे पास X1, ये माले जे हो जाएगे हमारी क्या X2 plus IY2 equal to ये हो जाएगी X1 plus IY1 plus ये हो जाएगी X3 plus IY3 चलेगा आगे अब देखिएगा, हमें क्या करना है, हम क्या करेंगे Real part को अलग कर लें, imaginary part को अलग कर लें, ठीक है ये आजाएगा 2X2 2X2 और ये माइनस का X1 माइनस का X3 plus I ले लो कॉमन 2Y2 माइनस का Y1 और प्लस क्या हो जाएगा, सोरी, माइनस का Y3 माइनस का Y3 equal to कितना आजाएगा? 0 अब ये देख रहे हैं, क्या दिखा रहा है है? ये एक लाइन दिखा रही है, अगर हम दोनों को अलग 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 imaginary part और imaginary part और real part की तुनला करेंगे देखेंगे, ये आजाएगा और ये आजाएगा, दोनों किसको प्रजेंट कर रहे हैं, line को प्रजेंट कर रहे हैं तो कौन सा option से हो जाएगा? 79 का C वाला option correct हो जाएगा आगे पढ़ेंगे, question number देखेंगे 80 question number 80 में हमसे करा कि vector F दिया गया है है ना, F ये दिया गया है vector F दिया गया है, आपके कितना x square y, i plus y square j, plus z square k find del dot f है ना, तो देखेंगा, हमें क्या निकालना है del dot f इनका dot product निकालना है और आपको पता है, ये हमारा क्या होता है i diver i diver, बटते diver x, plus j, diver y, plus k, diver, diver z, into f क्या होता है, हमारा f1i, plus f2j, plus f3k, और इनका जो हम dot product निकालेंगे, तो इनका dot product आएगा, वो कितना आजाएगा diver f1 dx, plus del f2 dx, है ना del x, plus ये del f3 del z ये हमारा f1 है ये हमारा f2 है, और ये f3 है, तो करते हैं इसका differentiation, x के respect में इसका differentiation करेंगे, i वाले का, तो 2xy आ जाएगा, तो यानि कि इसकी जो value आ गई, वो कितनी आ गई? 2xy plus 2y plus 2z है ना कौन सब्सक्राइब से हो जाएगा 80 का option सही हो जाएगा c बिलकुल सही जवाब दिया है अरुन सर ने शांदार सर आगे बढ़ेंगे सबी लोग अटेम्ट करेंगे इन प्रशनों को आगे बढ़ते हैं question number 81 radius alpha hemisphere question आया था शाल आधा प्स्कीन और चैसर चलिएगा है हम है यह मिस्फैर का बश्का Sharing और यहां पर हमने बना दिया यह hemispherehington が है मैच सफ्क्रणाhone अर्दोगोला य हे अरधव गोला है ये अरधव गोला है वैटर्धव एट उआ हैın अर्दो गूला तो हमसे पूछ रहा है जो इसका सी जी है ना संटर आफ ग्रेविटी गुरुट तो केंडरिस का कहां पे होगा अगर मालो इसकी जिसने रेडियस दी है वो कितनी है एक है अच्छा क्राइब कि ए डारेडियस एडी गई है मिस्पेरिक रोडियस वो क्या है यह इसकी रेडियस ए है त्रिज्जा कितनी है एग तो देखिएगा यह हमारा वाई अच्छ हो गया है चलिए अब देखिए दो पॉइंट्स है दो चीजी दो प्रश्णिया से बनते है एक बनता इसके बेस से यह इसका बेस है यहाँ पर क्या है इसका बेस है आधार है और यह हां पे उपर वर्टेक्स है हिए तक है अगर हमसे पूंचा जाएगा सेंटर आफ ग्रीविटेविटी है तो देखिएगा टोडल की हमारी एप है अगर हम यहां पर आ जाये इस पॉइंट को हम अगर बिति कहने तो इधर वाली जो डिस्टेंस होती है से, बेस की तरफ से, जो बेस की तरफ से distance होती है, वो होती है हमारी 3, ये वाली distance जो है, वो होती है, 3 by 8 A, और जो ये उपर वाली vertex के side से जो distance होती है, ये वाली, वो कितनी होती है, वो होती है, पांच A बटे 8, तो question ने हम से क्या पूछा है, कि the radius of a hemisphere is A, then center of gravity from its vertex, इसके vertex, यानि कि सीर्स की तरफ से कितनी दूरी पे होगा center of gravity, तो सीर्स की तरफ से कितना होगा, पांच A बटे 8 distance पे होगा, और अगर पूछता base की तरफ से कितनी दूरी पे है, तो वो हो जाएता, 3 by 8 A, है ना, vertex की तरफ से पूछा है, from its vertex तो कितना हो जाएगा option, इसमें B वाला, T1 का जो B option होगा, वो correct हो जाएगा, बहुत सही अरुन सर, ला जवाब, है ना, तो ये प्रस्ण 2020 में मुझे लग रहा आया हुआ था, ठीक है, तो ये B वाला option यहाँ पे correct हो जाएगा, vertex की तरफ से 5 by 8 A होगा, और base की तरफ से जो होगा, 3 by 8 A होगा, आगे बढ़ेंगे, question number, ला जवाब, आगे, करा कि, if T is the tension at any point P, of a catenary, अब देखें, catenary होता क्या है पहले तो ये समझना है, by chance एक safe होती है, अगर मान लीजे कि हम एक माला गले में पहने हुए हैं, ये हमारा गला है, और ये माला कुछ इस तरह से हम लोग पहने हुए हैं, तो ये इस type का कुछ एक safe बनता है, जो कि ना तो वो वृत्त होता है, वो वृत्त नहीं होता, वो क्या होता, इस type का safe होता है, जिसे catenary हिंदी में क्या बोलते हैं, रज्जुका, रज्जुका, रज्जुका एकस का नाम है, या catenary कहा जाता है, तो कह रहा है कि T is the tension at any point P, अच्छा, तो देखते हैं यहाँ पे, एक point यहाँ पे A है, जहाँ पे बांधा गया है, और A point यहाँ पे B है, ठीक है, अच्छा, यह हमारा अच्छ है, और यह उर्ध्वाधर अच्छ है, एक इस पर सरेखा यहाँ पे खीची जा रही है, एक इस पर सरेखा खीच रहे हैं, एक इस पर सरेखा एक टैंजेंट है, जो इस एक सर्च के साथ, एक टैंजेंट है, यहाँ पे टैंजेंट ड्रॉ कर रहे हैं, जो साई अंगल बना रही है, शाई अंगल बना रही है, और इस point P पे, है ना, एनी point P, आना के टेनरी, P0 is that the lowest point C, अच्छा, T0 यहाँ पे देखो, surface tension है, तनाओ है, तो तनाओ कहाँ पे lowest point, lowest point कहाँ पे होगा यह, जो lowest point होता है, लगभग क्या होता, symmetry होता है, इधार देखिए, और इधार दोनों पार्ट बराबर होते हैं, तो यह जो यहाँ पे surface tension है, यह जो तनाओ दिया गया है, यह उर्ध्वादर घटक, यह उर्ध्वादर घटक, और यह 36 घटक, 36 घटक इसका कितना हो जाएगा, 36 घटक हो जाएगा, T cos psi, और यह उर्ध्वादर घटक हो जाएगा, T sin psi, अच्छा, अब जो इसका भार होगा, इसका जो भार होगा, डोनी का, वो किदर होगा, नीचे की तरफ होगा, उपर की तरफ क्या होगा, T sin psi होगा, इसका को balance रखेगा और T0 जो है Tcos 5 को rational花 dubक दोनों के दिसायन तो अलग अलग है लेकिन यह दोनों क्या है बराभर है कहने की मतलब यह है कि यहाँ पर जो ऑगा T0 बरावर हो जाएगा किसके 36 गहटक के 36 गटक क्या दिया गए हमारा टी कोश शाई और उसके बाद देखिए अपवर डिरेक्शन में वही भार नीचे एक तरफ दोरी का भार नीचे एक तरफ कार कर रहा है और तनाव उपर की ओर यानिकि जिसका तनाव को उर्धादर गटक टी साइन, टी साइन फाई है ना तो डबलू बराबर यहाँ पे आ जाएगा कितना टी शाइन फाई यह दोनों क्या होंगे बराबर होंगे है ना तबी मामला पुरा बैलेंस में चल रहा है अब अगल इनको वर्ग करके जोड़ देंगे क्यों क्योंकि हम चारे है कि साइन बैटा देते हैं भाई, तो कितना जाएगा ये T0 का स्क्वेर, प्लस T0 है ना, W का स्क्वेर इक्वल टुद देखो, T2, T2 कौसी स्क्वेर साही, T1, T2, साही, दोनों का साही, T2 का अमल लेंगे, तो 1 हो जाएगा, यानिक ये T2 हो जाएगा, हमें क्या निकलना है, W, W स्क्व है खुला खुला एकदम करेक्ट है यहां से क्वेश्चन पूछे जाते हैं वेरी गुड इवनिंग हाँ एक दो क्वेश्चन आपके टपक जाते हैं इसको बहुत डिटेल में बहुत जल्दी हम इसका पुरा कंप्लीट वीडियो लेके आते हैं लेक्टर्स का लेके आएंगे एक गंटे के लेक्टर्स पूरी तरह से क्लियर हो जाएंगे चलिएगा आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नमबर 83 बिल्कुल सही था इमान सों सिंग जी आगे बढ़ते हैं यहां पर दिया गया है हमको 83 में X श्रीज दी गई है न हमसे केरा Kyra के कनवरजंट है डाइवर्जंट है उसलेटरी है बताना है हमको है चलिएगा चेक करते हैं सबसे पहले तो इसका UN निकाला जाए है ना तो यह हो जाएगी हमारी शिगमा ठीक है 1 से सुरू हो रही है कहां तक जा रही है N तक जा रही है और अगर हम इसका एनवापद निकालेंगे तो यह वाला एनवापद हो जाएगा N इंटो N प्लस 1 ठीक है N इंटो N प्लस 1 1 से सुरू हो रही है और N तक जा रही है है ना चलिएगा अब हाँ ठीक है कनवर्जेंट देख लेंगे अभी अब इसका हम निकालें UN देखिए यहाँ पर जो UN है UN तो यही है कितना जाएग 1 बाई 2 N इंटो N प्लस 1 अच्छा एक काम करते हैं इस UN से नीचे से N ले लो common नीचे से N लेंगे common तो आजाएगा N इंट स्कॉयर कितना जाएगा N स्कॉयर हाइएस्ट पावर उपर हो नीचे स्कॉयर ले ली जाती है तो यह आजाएगा 1 प्लस N बाई N है हम यहाँ पर चेक करते हैं लिमिट लिमिट N टेंस टू इंफाइन बटे वी एन है ना चेक करते हैं क्या आता है यह हमारे पास तो जाएगा 1 बाई N स्कॉयर इंटू में आ जाएगा 1 प्लस 1 बाई N डिवाइड़ बाई 1 बाई N स्कॉयर दोनों के एंसील हो जाएंगे और हम यहाँ पर N टेंस टू इंफाइनाइट है N टेंस टू इंफाइनाइट पर चेक करते हैं ठीक है देखेंगा यह आपर यह पर सिर्व बचा हुआ है 1 प्लस 1 बाई N लिमिट रखेंगे तो 1 प्लस 1 बाई, मतलब 1 प्लस 0 यानि की वैलू इसकी क्या चाएगी 1 क्या गई? एक पॉजिटिव इन्फाइनाइट नमबर आ चुकी है जब भी हमें लिमिट एंटेंस टू इन्फाइन lunar कि वैलू क्या हो? finite number मिलती है तो क्या करेंगे अब यहाँ पे हम P test लगाएंगे कौन सा test लगाएंगे अब हमको इसकी value क्या मिल गए एक finite मिल गए वह भी positive है तो हम यहाँ पे by P series test P series test by P series test P series test कहता क्या है कि अगर जो P का मान है अगर वो क्या है greater than 1 है एक से बड़ा है तो ये convergent होगी क्या होगी convergent होगी और अगर p का मान जो है वो क्या है less than 1 है तो ये divergent होगी कहना ये divergent होगी divergent होगी चलिएगा हम vn के लिए पहले चेक कर रहे है vn is equal to कितना दिया गया था 1 by n square अब देखे 0 by n कि power p p का मान यहाँ पर कितना है p is equal to 2 है उपर which is क्या है वह एक से बड़ा है तो जो vn होगी वो क्या होगी convergent होगी vn क्या होगी convergent होगी और अगर vn convergent है तो un जो होगी हमारी by comparison test है ना by comparison test comparison test तो un भी क्या हो जाएगी वो भी Convergent हो जाएगी है ना वो भी क्या हो जाएगी Convergent हो जाएगी तो कौन सा अप्पन सही हो जाएगा 83 का A वाला जो option है वो correct हो जाएगा ठीक है बिलकुल सही मानसु से बहुत बड़िया सानदर सर बिलकुल कृष्णा अगुत्ता सर सानदर सर आगे बढ़ेंगे question number 84 84 देखें कि 84 को हम अगर normal way में करें वैसे तो हमें यह याद रहे तो बड़ा अच्छा बात है है ना जैसे कि n-1pr plus इससे related question भी पूचा जाता same format दे देता है और यहां से r की value हम से पूच लेता है यहां पर रखता है अगर हमको पूरा format याद है कि n-1pr plus r into n-1pr-1 तो यह npr के बराबर होता तो यहां पर जो r का मान होगा वही r का मान कई बार यह प्रश्न पूचा जा चुका है लेकिन by chance आपको यह भूल चुका है तो अग्दम simple सा funda है जिससे हम लोग याद रखेंगे हम क्या करेंगे यहां पर कुछ छोटी value रखेंगे n का मान हम यहां पर 3 रखेंगे और r का मान 2 रखेंगे पहले इसकी value निकालते हैं जो पूचा गया है फिर उसके बाद यही दोनों मान रखेंगे option में रखेंगे जो option satisfied कर जाएगा उसे हम answer कर देंगे तो देखिएगा पहले आप रखेंगे n की जगा पर कितना रख रहे हैं 3 तो n-1 का मतलब क्या हो गया 2pr का मान 2 है plus rr का मान 2 है into n-1 यानि कि यह हो जाएगा बटा 2p1 है ना कितना जाएगा यह जाएगा 1 प्लस 2p2 का मतलब क्या हो गया 2 हो जाएगा 2p2 तो यह जाएगा 2 चार हो जाएगा, यानि कि इसकी वैलू ऊपर वाले की वैलू कितनी आ गई इसकी पूरी वैलू कितनी आ गई छह एन बरबर तीन और बराबर दो रखने पे जो मान हम को क्या दिदेगा च्छह वही करेक्ट होगा तो देक्यों हम पहले इस वाले option में अगर रखें 3C2 तो कितना जाएगा तीन गुड़े दो बटे दो गुड़े एक इसका मान तीन आया मतलब पहला option करेक्ट नहीं हो सकता इसके पास आ जाईए 3P2 3P2 का मतलब क्या हो गया तीन फैक्टोरियल बटे 3-2 नहीं कि 1 फैक्टोरियल 3 फैक्टोरियल मतलब 3 गुड़े दो गुड़े एक का मतलब क्या हो गया 6 अगर उपर वाले की वेलू 6 आई है और इसने बी वाले नंबर ने इसका 6 मान दे दिया मतलब कि यहीं करेक्ट एंसर है बस आगे बढ़ जाईए आगे चेक करना चाहां क करेंगे लेकिन वह आएगा नहीं आगे वाला ठीक है तो कौन सोप्षन से हो जाएगा बी वाला ऑप्षन 84 का करेक्ट हो जाएगा बिल्कुल हां डारेक्ट भी हिट कर सकते हैं अगर आपको याद है तो डारेक्ट हिट कर सकते हैं कि N-1 PR प्लस R इंटू N-1 PR-1 इकोल टू N-1 PR होता है है ना चलेगा सर आगे बढ़ेंगे एक फंसन दिया गया है हमको Y is equal to sin X plus cos X करा defined in the interval तो देखेगा सिंपल सी बात है यहाँ पे sin X plus cos X जो होगा इस interval पे close interval 0 to 5 by 8 पे continuous होता है यह बात पूरी सही है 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 ना शाइन X और cos X करा होंगे दोनों यहाँ पे क्या होंगे continuous होंगे और differentiable भी होंगे किस पे 0 से यहीं कि open interval 0 to 5 by 8 पे क्या होंगे differentiable भी होंगे मतलब first और third बिल्कुल सही है एक बार आप सिर्फ यहाँ पे verify करवा लिजिए rolls theorem rolls theorem को आप verify करवा लिजिए rolls theorem क्या कहती है वो कहती है कि हमारे पास क्या होना चाहिए पहले तो f a बराबर f b होना चाहिए यह हमारा a है और यह है b चलिए f a मतलब की क्या हो गया f 0 बराबर आना चाहिए किसके f 5 by 2 के f 5 by 2 रख दिया जाए यहां पे तो कितना हो जाएगा sin 0 plus cos 0 बराबर sin 5 by 2 plus cos 5 by 2 यह दोनों बराबर आ जाए फिर आगे अगली conditions roll theorem की चेक करेंगे पहले दिया ही थी कि continuous होना चाहिए और इस पर differentiable होना चाहिए ओपन पर तो दिखिए यह वान आ जाएगा 90 कमानी धरवन हो जाएगा उसका मान 0 हो जाएगा दोनों बराबर आ चुके हैं फिर आपको पता है कि f c क्या होना चाहिए f c एक नंबर इस इंटर्वल में होनी चा जाएगा और कॉसितना हो जाएगा मैनडस का साय निक्स हो जाएगा एक उन्ठीग फोन एकानिका सी लगारों जाएगा तैंसी बराबर लन यह निकि सी वराबर कितना हुजाएगा 5x4 हो जाएगा जो हमारा 5x4 है वो इसी इंटर्Seeल में है 0 से बड़ा है 5x4 और 5x2 से क्या है छोटा इसी इंटर्वल में यह क्या कर रहा है लाई कर रहा है इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर रोल्स थोरम भी वेरिफाई हो गई मतलब फश्ट तो सही था ही शेकंड भी सही था थर्ड भी सही हो गया मतलब कि all true कौन साफ़न दिया गया है all are true डी वाला अप्सन जो होगा correct हो जाएगा बिल्कुल सही है 85 में डी किसना गुपता सर लाजवाब और उन सर लाजवाब आगे बढ़ेंगे सर पॉस्ट नमबर 86 86 किरा फाइंड डिग्री आप दा डिफरेंशल एक क्वेस्टन चलिए बताएंगे कि इसकी डिग्री क्या होगी बताईएगा अब देखिएगा डिग्री और ओर दो चीज़े होती है और तो हाइएष्ट डेरिवेटिव जो होता है हमारा है ना वही और ओर हो जाता है लेकिन अब यहाँ पर हमारे पास सामने क्या आ चुका है लोग लोग के नमबर के रूप में दिया गया है डिफरेंशल कोफिसियंट कोई भी अगर हमारा कोफिसियंट के साथ आ जाये हमारी not define और अगर बात आती है order की तो order कितना हो जाएगा highest order derivative जो यहां पे second order का है यानि कि order 2 हो जाएगी तो degree क्या हो जाएगी इसकी undefined हो जाएगी not defined हो जाएगी यानि कि 86 में कौन सा option सही हो जाएगा साथ D वाला option correct हो जाएगा बिल्कुल सही जवाब आया है हिमानसु सिंग का और सर रसानदार आरुन सर बिल्कुल सही है डिग्री इस नॉट डिफाइन हिमानसु सिंग सर बिल्कुल सही सर आगे बढ़ेंगे question number 87 करण परवले परिवार करा है कि हमें परवले परिवार जिसकी नाभियां मूल बिंदू पर तथा अच्छ एक्स अच्छ हो करा है कि का भी मूल बिंदू पर तो यह हो गया हमारे पास नाभी और दूसरी कंडिशन यह हो सकती कि एक बार हमारा भई एक बार पॉस्टिव में बना ले और एक बार क्या करें निगेटिव में बनाएं ठीक है चलिएगा question number 87 देखिए हम क्या करते हैं इसकी नाभी को मूल बिंदू पर बना लेते हैं यह हमारी इसकी नाभी हो जाएगी और एक बार यह situation यह हो सकती है कि यहां हो जाए इस वाली condition normally जब हमारा बनता था तो y square is equal to 4x होता था है ना अब यह हमारी a distance हो जाएगी यह distance कितनी हो जाएगी a तो अब हमारे पास जो equation बनेगा इसका बनेगा y square is equal to 4 a into x plus a और इसका क्या बनेगा y square is equal to minus 4x होता था minus 4a into x minus a है ना यह बन जाएगी अच्छा एक को ले लो किसी को आप उपर वाले को उठा लीजिए उपर वाला मतलब equation उपर वाली है ना बाकि उपर वाला तो सबको उठाता है y square is equal to 4a into x plus a तो इसी family के हमें differential equation निकालनी है च क्या बात है कितना जाएगा यह two y y dash है ना first derivative ठीक है d y dx मत लिखा करो y dash लिखा करो ज्यादा smart लगता है फिर बाद लिए answer में कर दिया करो थोड़ा छोटा भी लगता है और खतरनाक नहीं लगता 4a बाहर कर दीजिए देखें यहां पर x का तो 1 हो जाएगा तो यानी कि 4a ह हो जाएगा मतलब कि y y dash बराबर कितना आजाएगा साभ वो जाएगा 2 आजाएगा यहां पर ना कितना जाएगा तू ए अगर मैं यहां से ए निकालना चाहूं कितना निकल के आजाएगा a is equal to आ जाएगा y y dash by 2 और इसी equation में यहां रख दिया जाए put कर दिया जाए put करते हैं भाई कितना आ जाएगा यह यह आएगा y square equal to 4a a का मान रख दिया जाए y y dash y y dash y y dash divided by 2 2 into x plus y y dash by 2 है ना by 2 चलिएगा हम लेंगे यहाँ पर 2 को काट दिजे पहले इससे तो एक 2 वहाँ बचा यह हो जाएगा देखिए एक y से y कर जाएगा तो सिर्फ यहाँ पर y equal to आ जाएगा कितना 2 y dash into 2 x plus y y dash y 2 इस 2 से 2 को काट दिजिएगा अब कितना आ जाएगा अब आ जाएगा यह equation हमारा कितना y equal to dy dx into 2 x plus y dy dx और ऐसे दर्शन कहीं पर हो रहे हैं ना सेम सेम डिट्टो सी वाला option जो है वो दिख रहा है है ना इसके दो option आ रहे हैं शेर और एक सा कोन आ रहा है और कौन सा रहा है एक ही तो आ रहा है हिमानसू जी एक ही तो आ रहा है c number 87 में d अगर यह equation ना दी होती तो फिर हम अगला option choose करते है ना अगर यह equation ना दी होती तो फिर हम अगला चूच करते ठीक है दिखें यहां पर d यह ना उसने यह वाला एक question match कर रहे ही न, y is equal to divide x, 2y plus y into divide x, न, यह question एक match कर रहे ही न, तो c वाल option सही हो जाएगा, है न, 87 में c को सही मानेंगे, ठीक है, आगे बढ़ेंगे, 2y करके भी, हाँ, हाँ, वहाँ से भी निकल जाएगा, चलिएगा, करा था solution, आप the differential equation, करा इस differential equation का solution क्या होगा, तो अगर हम इसकी comparison करें, compare करें इसका, किसे, dy, dx, plus, है न, dy, dx, plus, py is equal to q से, अगर हम इसकी तुलना करते हैं, तो हम पाते हैं, कि, p equal to, यहाँ पे हमको मिल रहा है, minus का, 1 by x, और जो q equal to मिल रहा है, वो x की power 3, है न, हम निकालेंगे integrating factor, integrating factor क्या हो जाएगा, e की power में minus को ले लो बाहर, 1 by x, dx, यह minus आएगा बाहर, और यह रहेगा e की power में, और यह हो जाएगा log x, और इस minus को ले लो x की power में, यह आजाएगा e की power में, log x की power minus 1, और यह e, देखो इसका मान पूरा 1 हो जाएगा, यह x की power minus 1 का मतलब हो गया, 1 by x, और इसका solution क्या होता है इसका जो solution होता है वो हो जाएगा y into if if का मतलब 1 by x है ना 1 by x equal to integration if 1 by x into q x cube dx काड़ दीजिए वहाँ पे x की power 2 बचेगा और x की power 2 का आप करोगे integration यह हो जाएगा y by x is equal to x की power 2 का करेंगे x की power 3 by 3 plus c है ना तो यह कितना आजाएगा y equal to आजाएगा इधर तो यह 3y हो जाएगा 3y equal to हो जाएगा कितना यह हो जाएगा x into x into x की power में किता 3 और यह plus 3c हो जाएगा 3c को भी आप c ही बना दीजिए ना तो ऐसा कौन सा option है ए वाला option मैच कर रहा है ना ठीक है 3y equal to x into x2 plus c यानि जाएगा 88 c में option कौन सा सही हो जाएगा a ठीक है बिलकुल सही है ना कौन सो जाएगा a वाला option करेक्ट हो जाएगा इमानसु सिंग सार बिलकुल सही सानदार सर सत्यवीर सर बिलकुल सही पासी का सी क्रिष्णा सार 88 88 मीं सी क्यों रेतरी भी तो आएगा न यह थिरी भी तो आएगा न इंटु में यह ठीका आजएगा कि है कि है कि मानसु सिंग जी साई हो गाना कि इसमें सी नहीं आगे बढ़ेंगे 89 हाँ हाँ देखिए गए आपे हमें दिया गया है 89 89 में दिया गया है 2x प्लस 3y माइनस 5 dy dx प्लस 3x प्लस 2y माइनस 5 इकोल तो 0 हम क्या करेंगे dx का इधर multiply कर ले dy का इसके साथ multiply कर ले है ना इसे हम थोड़ा से maintain करें तो कितना आ जाएगा ये ये आ जाएगा 2x dy 2x dy प्लस 3y dy माइनस 5 dy अच्छा अब ये इसके साथ dx आ जाएगा प्लस 3x dx प्लस 2y dx है ना माइनस का 5 dx इक्वल टो 0 चलिएगा थोड़ा सा maintain करेंगे है ना इन्हे थोड़ा सा maintain करेंगे बाकि फिर इसके बारे में सोचा जाएगा देखेगा हम चाहरे हैं कि x dy और y dx को एक साथ रख लिया जाए 2 दोलों में common है common ले लिया जाए यह x dy plus y dx को हमने एक साथ कर लिया है ना आगे plus का आ गया कितना 3y dy 3y dy minus का 5 dy plus 3x dx minus का 5 dx equal to 0 अब क्या करते हैं integrate करने देखों integration करेंगे तो यह differentiation दिया किसका x y का तो differentiation दिया तो यह निक integration में क्या आ जाएगा वो term आ जाएगा तो यह आ जाएगा 2xy plus यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 3y square by 2 minus यह कितना हो जाएगा भीया यह हो जाएगा 5y plus और यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 3x square by 2 और माइनस का 5x है ना बराबर में ले लो c ठीक है अब हम क्या करें lc हम ले लेते हैं lc हम लेंगे तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 4xy प्लस 3y square माइनस का 10y प्लस 3x square माइनस का 10x बराबर 2c हैगा उसको वसी ही बना देना कोई दिख करते हैं आप देख लेटे ही कौंसा ऑप्शन इससे satisfied करेगा कौन सा औप्शन की फॉर्मिट्ट चेंज है इसलिए multiply करके देखना पड़ेगा तो पहला वाला देख लेते हैं multiply करके तो देखिए पहले वाले में क्या दिया गए option 5 को चेक कर लेते हैं option A चेक कर लेते हैं तो देखिएगा 3 को बाहर रखेंगे multiply करो y-1 का holy square कितना हो जाएगा y square plus 1 minus का 2y plus x minus 1 का holy square कितना हो जाएगा x square minus का 2x plus 1 इसमें 3 का multiply है आगे वाले 4 से multiply है लेकिन ये कितना हो जाएगा xy minus का x minus का y plus का 1 करेंगे multiply देखो 3y square आ जाएगे ठीक है 3y square मैच कर रहे हैं फिर 3x square 3x square भी मैच कर रहे हैं 3 दूनी 6y और इधर देखो 4y 6 4 10y 10y भी मैच कर रहे हैं इसके बाद 3 दूनी 6x और 4x 10x वो भी मैच कर रहे हैं बाकि constant doesn't matter उसी के बराबर कर देंगे मतलब पहला वाला option correct है है ना कौन सा अप्षन है पहला वाला option correct हो जाएगा टी 9 का पहला सही हो जाएगा अच्छा अच्छा ह्मट्सी सबहा नैं इन बाद हमार 90 ना यह पेजा निकाल दिया क्या है हाँ हाँ तो यहो गया Zustand हिमाग मतली पहलऊ को देंगे उसनतों पहला best बद निक्नाइब्स निक्तनदीर के पर 11ङकल निकाल निकाल बटे में उधर भेज दिया जाए तो ये कितना आ जाएगा ये आ जाएगा डी एक्स बटा डी वाई प्लस वाई बटे में आ जाएगा one minus का y square into x is equal to ay बटा one minus y square अगर हम इसकी compare करें dx बटा dy plus px is equal to q तो p की value जो यहाँ पे आने वाली है है ना वो कितनी आने वाली है y into one minus x square और यहाँ पे हमें निकालना है if integral factor तो यह आ जाएगा e की power में integration कितना y by one minus का y square कितना dy अच्छा एक काम करेंगे one minus का y square को t मान लेंगे क्योंकि इसका differentiation उपर दिया गया है यह आ जाएगा minus का two y dy is equal to कितना dt यनि कि यह आ जाएगा y dy is equal to minus का 1 बटा 2 dt है ना अब आते हैं आगे समझें कहानी हो है ना चलेगा देखिएगा यह आ जाएगा minus का 1 बटे 2 को अगर हम बाहर कर लेंगे तो कोई नुक्सान नहीं होने वाला integrating कितना हो जाएगा y dy dt के साथ चला जाएगा ना वो dt by t यानि e one by t dt लिख देते हैं एक लाइन में का y square अच्छा एक बटे दो दिया कोई बात नहीं कोई बात नहीं हम थोड़ा से से अभी समझेंगे यह कितना आए गभिया यह आ जाएगा अब log t है ना अभी option नहीं कोई ऐसा आ रहा था ना लॉग t e base पे कोई दिक्यत नहीं हमें काम करेंगे यह वन बाइटू यहां पर नहीं बाहर नहीं है है ना गलती कर रहे थे हम ना यहां नहीं है यहां पर आएगा minus का 1 बटे दो यहां आएगा तो यह हो जाएगा भाई e की power में log हो जाएगा देखो t की power minus का हो जाएगा root t है ना root t और यह मान इसका पूरा 1 हो जाएगा यह जाएग 1 upon root t t का मान रख दिया जाए कितना जाएग 1 upon root में 1 minus का y square कि इसके बराबर हो जाएगा यह कौन साफ़न सही हो जाएगा 90 का वाला जो option है वो करेक्ट आ रहा है ना बिलकुल सही जवाब यहां पर आया है एक बटे दो रोट में चला जाएगा बिलकुल इमान सुझी बहुत बढ़िया है ना इमान सुझी 90 में बिलकुल सही है सर इसका differentiation दिया हो लॉग एक्स का differentiation यहां पर दिया है और जिसका differentiation दिया होता उसे हम क्या करते है t माल लेते हैं ना लिट करेंगे log x is equal to t differentiate करेंगे 1yx dx is equal to कितना हो जाएगा भीया dt हैना देखिएगा यह क्या जाएगा इंटेग्रेटिंग, इंटेग्रेशन dx बटे, x जो है dt के बराबर हो गया है dt बटे, अंडर रूट कितना आ जाएगा यह यह आ जाएगा t square t square प्लस अंडर रूट 10 का square इसे कर दीजिए, है ना, चलिएगा अब आपको पता है कि integration आप x square plus a square is equal to होता है, log x plus root x square plus a square, इसका integration आ जाएगा कितना log x का मतलब क्या हुआ t plus अंडर रूट आ जाएगा कितना t square plus इसका square यानि कि 10 आ जाएगा और plus का c हो जाएगा, है ना, तो यह t की जगह पे मान रख दिया जाए, यह आ जाएगा log, t की जगह पे क्या रखना भाई, वो log x रखना है plus, अंडर रूट हो जाएगा log x का square, plus का 10, और plus का c है ना, आ गए integration और ऐसा option कहाँ दिख रहा है log, log x plus root log x का whole square plus 10, है ना, कौन सा option लग रहा है हमको, यह वाला हाँ भाई, बिल्कुल, कौन सा सही लग रहा है a वाला सही लग रहा है, ऐसे option बनाये गए हैं कि एकदम confusion पर confusion हो जाए है 91 का कौन सा option सही हो जाएगा a, एक क्याणवे में a वाला option correct हो जाएगा ना, भाई, clear हुआ ना, आगे बढ़ते हैं 92 92, बिल्कुल सही हिमानसु सिंग जी, सांदार 92 कि रहा find the value आफ ये दिया गया है और इसकी value हमें find करनी है तो हमारी जम्मेदारी ये है कि अगर किसी term का differentiation दिया है तो पहले उसको t माल लिया जाए तो ये दिया है integration x by root में 9 प्लस x की power 4 को हम चाहरे है x की power 2 की power 2 dx लिख लिया जाए और यहाँ पे लेट किया जाए मान लिया जाए क्या x square is equal to t अगर x square को हम t मानेंगे तो ये आजाएगा 2x dx is equal to dt मतलब x dx is equal to आजाएगा dt बटा 2 और ये देखिए x dx dt के साथ चला जाएगा 1 by 2 को हम common लेंगे वो dt बटा में आजाएगा root कितना ये 9 दिया है ना 9 को हम लिख देंगे क्या वही अपना एक काम करते हैं इसे लिख देते हैं देखो x की power 2 है उसे हमने t माना है तो ये आजाएगा t square plus 3 का square कितना जाएगा 1 upon 2 वही सेम log log t plus t कामान रख दीजे ये लगे हाँ t कामान भी रखते जाएगे t कितना दिया गया x square x square plus root के अंदर t square plus ये तो यही सेम आ जाता है यही वाला term तो यहाँ जाएगा 9 plus x की power 4 plus c और ऐसा कोई option नहीं दिख रहा तो 92 का कौन सा option सही हो जाएगा d वाला जो option है वो correct हो जाएगा 92 का d option जो होगा वो correct हो जाएगा बान बे में d correct होगा बिल्कुल सही सर नरेन संस्टर उसमें पहले वाले में इसमें कौन सा 92 में बी वाला पार्ट सही हो जाएगा कुश्य नंबर जरूर लिखें बी फार्ट डॉग वाला सही होगा भीया यहां पे आप 10 कैसे लगा सकते हो 10 तो तब लगाते ना जब यह root ना दिया होता वो root दिया है यह भी तो देखना है है ना गलती हो जाएगी फिर अगर आप ऐसे करते हैं तो ठीक है चलेगा आगे बढ़ेंगे साब बानबे का D कैसे होगा बानबे का D कैसे होगा यह लिखा हुआ है root कितना T square प्लस A square है ना आगे बढ़ेंगे दिवाला option सही होगा ना आप दिए बब बिलकुल सत्तवीर सर सांधार हिमान सुजिंग सर सांधार सर आगे बढ़ेंगे 93 93 कितना हो जाएगा भाई इसको X के respect में differentiate करना है कितना हो जाएगा यह रहेगा U और इसको लिखेंगे D, D, X आप D, U बेटे D, X X के respect में करेंगे तो यह आजाएगा U और यह आजाएगा D, V, D, X है ना माइनस अच्छा इसमें यहाँ पे V है यहाँ पे V है तो इसका integration करेंगे V बाहर निकल जाएगा और यह क्या हो जाएगा D, D, X साफ D, U, D, X D, U, D, X जो option है वो क्या होगा correct हो जाएगा question number 94 देखेंगे 94 question number 94 में दिया गया था integration दिया गया था 0 to pi by 2 X cos X तो हम चाहा रहे हैं कि X cos X का पहले integration अलग से कर लिया जाए तो देखिए X cos X का जो integration होगा आपको पता है I late select करते हैं इसको first मानते हैं इसको क्या करेंगे हम second relate करेंगे है ना तो कितना हो जाएगा ये ठीक है question number जरूर लिखेंगे जो भी question का आप जवाब दे उसका question number उसके साथ में सही option के साथ जरूर mention करें है ना तो first को हम क्या करते हैं first first को बाहर second का integration होता है तो sin x का sorry cos x का integration sin x minus integration first का differentiation 1 आ जाएगा और cos x का क्या होता भी है ये sin x हो जाएगा और ये dx हो जाएगा कहने का मतलब ये कि ये हो गया x sin x minus minus plus हो जाएगा क्योंकि sin x का integration होता है वो minus का cos x होता है अब हम क्या करेंगे x cos x dx है है ना इसका हमने differentiation integration निकाला है इसका जो integration आया है वो कितना आया है x shine x plus में cos x limit है 0 से pi by 2 upper limit apply की जाए pi by 2 sin pi by 2 90 into 91 आ जाएगा plus cos 90 की value 0 आ जाएगी minus lower limit रखेंगे तो 0 minus cos 0 command 1 है ना तो calculate करेंगे इससे तो कितना आ जाएगा भाई pi by 2 minus 1 है ना 94 का जो d वाला option है वो correct हो जाएगा 94 में d option correct होगा चलिएगा 94 का d 94 का कौन साप्षन से होगा d आगे बढ़ेंगे question number 95 question number 95 में दिया गया है integration अब देखिए इस type के छोटे छोटे इंटीग्रेशन हमको याद भी होना चाहिए जैसे कि log x का क्या होता है log x का integration पता होना चाहिए x log x का integration क्या होगा log x plus 1 का integration क्या होगा अगर छोटे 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 चीज़े याद रहती ही तो आपके score को ये surplus कर देंगे जैसे कि आप log x का integration अगर आपको याद है कि x log x x log x minus x होता है तो आप सीधा limit apply कर सकते हैं याँ ठीक है तो अगर जिने करना है वो करेंगे फिर आख तो इसको क्या करेंगे x की power 0 लेंगे इसको first लेंगे इसको second लेंगे है ना और करेंगे integration वैसे इसका integration जो होता है है ना integration of log x dx बराबर होता है x log x minus x है ना चलेगा हम apply करते हैं याँ पर सीधा limit limit कितनी दी गई हमारी 1 से 3 log x dx equal to है ना integration कितना होता है x log x minus x है ना और 1 से 3 पहले 3 को रख दिया जाए कितना जाएगा 3 अरे ज्यादा गचर पचड़ हो गया एक मिनट x log x minus x तोड़ा x का बड़ा अपना सीन खराब है x और ये कितना हो जाएगा भी या x हो जाएगा है ना चलिए आप समझे लिमिट अपलाई कर दिया जाए लिमिट अपलाई करेंगे तो कितना जाएगा 3 log 3 log 3 minus का कितना 3 lower limit apply की जाए तो ये कितनी हो जाएगी भाई ये 1 हो जाएगी और ये कितना हो जाएगा 1 का मतलब क्या हो गया ये 0 हो गया एक तो 3 log 3 हो गया 1 रख दिया जाए यहां पर देखिए 1 into log 1 1 कमान तो 0 हो जाएगा तो minus का 0 आ जाएगा और यह plus का 1 हो जाएगा है ना यह minus होगा already जब minus में आती है ना low limit तो minus minus plus कर देगा इसको तो यह कितना आ जाएगा भाई यह आ जाएगा 3 log 3 minus का 2 और ऐसा option कहां पर दिख रहा है तो नजर जाती है हमारी option B की तरफ है ना 3 log 3 minus 2 3 log 3 minus का 2 बिल्कुल सही था 94 में डी क्यों सही होगा 94 में अरुन सर 95 हाँ पंचान बे में 20 सही है बिल्कुल सही सर अ तुल सर question number जरूर mention करेंगे साथ में तो थोगा सा समझने में आसानी रहती कि आपकी इस प्रशन का जवाब दे रहे हो अच्छा आगे पंचान में भी हिमानसु सिंह सर सांदर करना तब value of the integral करा इसकी value हमको find करनी है अब देखेगा यह integration दिया गया है i is equal to वैसे आपको इसकी value याद होना चाहिए क्या 0 to pi by 2 dx upon a square cos square x plus b square sin square x की जो value होती है वो pi by 2ab होती है अब चूंकि इसने या 2 into में ले लिया है तो इसकी value जो होगी pi by ab हो जाएगी मतलब c option अगर हमें याद होता तो हम तुरंती क्या करते है टिक मार देते लेकिन by chance नहीं आ दे तो फिर करके भी देखा जा सकता है लेकिन tgt प्रिक्षा को qualify करने के लिए हर छोटे प्रश्ण को करके नहीं देखा जाएगा है ना कुछ प्रश्ण ऐसे होने चाहिए हमारे तरकस में कुछ तीर ऐसे होने चाहिए जिनको हम हवा में उड़ा दे तुरंत है ना चलिएगा हम क्या करेंगे इस two को हम चारे है बाहर ले लिया जाए two को हमने बाहर ले लिया उपर और नीचे दोनों में sec square x से कर दिया multiply य अच्छा अब एक काम यह करेंगे यहां पर हम b tan x यानि कि इसको हम t मान लेंगे है ना मानेंगे कितना b tan x is equal to t यानि कि b c square x dx is equal to dt यह आ जाएगा यानि कि dt by 2 आ जाओ वहां पर वापस i equal to देखो वहां पर 2 है 2 by b को ले लो बाहर 2 by b लिमिट देखिए 0 रखेंगे तो 0 आएगा 5 by 2 रखेंगे तो infinite आएगा c square x dx जो है वो dt बटे b के बराबर हो गया b common लिया वहां पर हम dt रख देंगे dt बटे और यह आ जाएगा कितना a square plus t square और यह बन जाएगा हमारा 2 by b है ना और यह 10 inverse 1 by a 1 by a को ले लो बाहर और यह बन जाएगा 10 inverse t 10 inverse t 10 inverse t by a और यह 0 to infinite 90 रखेंगे 90 रखेंगे तो आपको पता 10 inverse infinite का मतलब क्या हो जाएगा 10 inverse 10 pi by 2 है ना तो यह आजाएगा कितना अंदर आजाएगा pi by 2 और आगे वाला तो 0 ही हो जाएगा है ना भाई तो कितना आजाएगा यह pi by a b यानि कि c वाला option क्या होगा correct होगा तो हमें याद होना चाहिए कि integration 0 to pi by 2 है ना dx बटे a square cos square x plus b square sin square x की जो value होती है वो pi by 2 a b होती है ना अब वहां उसे 2 से multiply कर दिया तो एक नीचे वाला टू खतम कर देंगे pi by a b हो जाएगा है ना शर रहने दीजिए famous question है बिल्कुल बिल्कुल आगे चलते हैं 97 कराया कि limit n tends to infinite 1 by n r की value n से 2n तक है कराया कि log 1 plus r by n की value क्या होगी तो इसमें क्या करते हैं हम r by n को x माल लेते हैं कितना जाएगा 1 by n को x माल लेते हैं माल लिया हमने differentiate कर दीजिए कितना जाएगा 1 by n dr is equal to कितना जाएगा भी या dx आ जाएगा है ना limit apply करेंगे चलिएगा पहले integration के limit रखते हैं limit intense to infinite है n का मान जो infinite है तो नीचे वाली देखो r की जगह पर हम जब n plus 1 रखेंगे lower limit के लिए देख लेते हैं क्या होगी इसकी है ना एलल जो होगी आर की जगह पर कितना रखना भी या n plus 1 बटे n बराबर x देखो कटेगा तो वान आ जाएगा कितना जाएगा वन तू एन की जगह पर रखेंगे अपर limit के लिए अगर हम बात करते हैं n की जगार की जगह पर रखेंग के 2N बटे n is equal to x से काड़ देंगे तो यह 2 आ जाएगा 1 से 2 ठीक है जो हमारा समेशन था 1 by n जो चला गया वो dx बन जाएगा और integration समेशन integration में convert हो जाएगा और यह आ जाएगा log में 1 plus x dx कर दीजिए इसका integration अब आपको अगर log 1 plus x का integration पता है तो बहुत अच्छा होगा है न इसका अगर integration वर्ना आप कर लीजिएगा कोई दिक करना सबको आता है चोटी चोटी चीज़े आती है इसका integration जो होता है वो होता है कितना x plus 1 x plus 1 होता है और log का x plus 1 होता है ना जब हमारे पास वो differentiate करते हैं नीचे क्या x बटे 1 plus x आएगा तो एक x भी हमको मिल जाता है तो व lower limit हमारी 1 है वो 2 है ठीक है रखा जाए value यह value रखते हैं यहाँ पर देखिएगा एक minute रखेंगे देखो 2 रखेंगे जब अपर limit रखी जाएगी तो यह बन जाएगा 3 log 3 minus का 3 lower limit जब रखेंगे तो यह बन जाएगा minus में 2 log 2 2 log 2 है ना 2 log 2 minus minus यह plus 1 हो जाएगा अच्छा अब देखिए 3 log 3 का मतलब इसको power में ले जाओ तो यह हो जाएगा भाई साब log 27 और यह minus का हो जाएगा कितना log 4 यह 2 power में ले जाओ 4 बन जाएगा है यह कितना हो जाएगा minus का 2 गो मैंने सका 2 अच्छा यहां पर यह मैंनस ऐग हो जाएगा स्राइप यहां पर कितना आजाएगा दो आएगा तो सिर्फ माइनस का एक बच्चा कोई दिक्कत नहीं इस जो माइनस का एक जो बच्चा है ना इसको आप लिख दीजिए क्या लॉग E बेस E और इन दोनों को साथ में ले लिजिए यह कितना आजाएगा यह आजाएगा लॉग 27 माइन माइनस है तो लॉग M माइनस लॉग इन डिवाइड में आ जाएगे लॉग M बटा इन तो 27 बटे कितना हो जाएगा साथ 4E है ना लॉग 27 बाई 4E option B बला काफी फेमस क्वेस्चन है यह पूछा गया question है तो B वाला option 97 में क्या होगा correct हो जाएगा है ना बिल्कुल सही जवा होगी सेम काम होता है और बाइन को हम क्या मानते है टी मांन लेते हैं एक्स मान लिए हमने एकस और एन हमारा थोड़ा एक ही जैसा बंता है कोई दिक्केत नहीं है 1 बाइन डर इस गोल टो किसके हो जाएगा यह डिए अक्स के बराबर हो जाएगा आज आओ integration में limit के लिए प रख गया है तो R की जगह आप N रखेंगे N बटे N दोनों केंसील हो जाएंगे 1 आ जाएगा 1 आ जाएगा ठीक है 1 बाई N हमारा Dx के साथ अग्जिस्ट हो जाएगा और E की पावर में 2x बचेगा ये E की पावर में कितना 2x और ये Dx और E की पावर 2x का जो integration होगा वो E की पावर 2x ही होता है बस उसका जो coefficient है integration में divide में आता है differentiation में into में आ जाता है है ना x case का जो coefficient था वो divide में आ गया है ना तो ये 0 to क्या हो गया 1 हम चाहरे किसे 1 बटे 2 को यानि कि यहाँ पर option number जो D था 98 का वो क्या होगा correct होगा बिलकुल सही जवाब आया यहाँ पर हिमान सो सिंग जी का शांदार सर है ना बहुत बढ़िया चलिएगा आगे बढ़ते हैं question number 99 99 में कह रहा है कि if x stands for greatest integer function then the value आप कह रहा तब इसकी value क्या होगी ये हमें बताना है चलिएगा 14 लोग class देख रहे हैं जिन में से 8 लोगों को ये class पसंद आई है और यह बहुत ही अच्छी बात है है ना चौदा में से 8 लोगों को पसंद आई है और लास तक को सिज करेंगे कि चौदा में 14 लोगों को पसंद आई ये class और वो भी session को like करें चलिएगा आगे बढ़ते हैं यह integration दिया गया है हम इसको i के इक्वालेट कर ले रहे हैं है ना हम चाहा रहे हैं कि इस i को थोड़ा सा और मेंटेन किया जाए है ना आई इक्वल टू आ जाएगा integration कितना फोर टू टेन है ना यह यहां पर लिखा हुआ है कितना x square integration ग्रेटेस्ट इंटीजर फंसन है यह है ना जी आई अफ है divided by देखिए यहां पर देखेंगे तो यह 14 माइनस x का होल स्क्वार लिखा हुआ है है ना यह क्या लिखा हुआ है 14 माइनस x का होल स्क्वार तो हम चारे है उसे लिख दिया जाए ग्रेटेस्ट इंटीजर फंसन के अंदर लिखा हुआ है यह 14 माइनस का x और उसका होल स्क्वार प्लस ग्रेटेस्ट इंटीजर फंसन का स्क्वार और यह कितना हो जाएगा साहब यह dx हो जाएगा हम क्या करन इस equation first माल लेनी है यह हमारी पहली equation है और यहाँ पर प्रागूर अपलाई कर दिया जाए कौन सा limit a to b fx dx is equal to होता है limit a to b a f of a plus b minus x तो 10, 4, 14 minus x जहाँ पर x है वहाँ पर क्या रखना है 14 minus x तो यह 4 से कहाँ तक 10 तक जाएगी और यहाँ पर कितना लिखा जाएगा 14 minus x का whole square divided by यहाँ पर x की जगा पर 14 minus x रखेंगे जैसे ही तो यह कितना हो जाएगा सिर्फ x बचेगा और यह आजाएगा x का square plus और यहाँ पर आजाएगा 14 minus x का whole square equation 1 और equation 2 दोनों को जोड़ेंगे तो 2i बराबर आएगा देखो सेम सेम अंसार हर में आजाएगा वो 1 बन जाएगा और यह आजाएगा 4 to 10 1 dx है ना 1 dx तो कितना आजाएगा यह 2i equal to आजाएगा x है ना यह x आजाएगा limit रख दिया जाए 4 to 10 और i equal to आजाएगा 1 by 2 पर यह कितना हो जाएगा अपर limit 10 minus 4 कितना आजाएगा 6 कितना आजाएगा 3 3 is correct answer for this question 99 का बी वाला option जो है वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number अब देखेंगे 99 का बी बिल्कुल सही जवाब आया है यहां पर ओम प्रकास सरका हिमान सु सिंग सर बिल्कुल सही सांदार आगे बढ़ेंगे सर्थ 100 है ना देखेंगा 100 में एक बहतरीन question है यह भी है ना बस थोड़ा सा logical है बाकी है और इसमें कुछ है नहीं चलिएगा 100 और आज की class का यह last question देखेंगा यहां पर दिया है f of a minus x is equal to fx और हमको value निकालनी है इस integration की देखेंगा यहां पर given है f of a minus x is equal to किसके विया वो fx के equal है तो यह integration हमको दिया गया है i is equal to ले लिजी 0 to a और यह x fx हो जाएगा और यह हो जाएगा dx अच्छा प्रगूल आप कर दीजिए apply प्रगूल apply करेंगे क्या होता है 0 to a fx dx की जगा पर क्या रख सकते है 0 to a f a minus x रख सकते हैं जहाँ x से वहाँ पर a minus x रखा जा सकता है प्रगूल को apply किजिए यहाँ जाएगा 0 to a जहाँ पे x है वहाँ पे क्या रखना है a minus x और यहाँ पे आ जाएगा यह a minus x और यह हो जाएगा dx और आपको पता है कि f of a minus x की जगा पे हम क्या रख सकते है fx यह हमारी equation पहली है रख दीजे यहाँ पे तो i equal to आ जाएगा 0 to a a minus x और f of a minus x की जगा पे हम fx रख सकते है और यह dx है equation 1 equation 1 और equation 2 दोनों को अगर हम जोडेंगे तो कितना आ जाएगा 2i equal to आ जाएगा limit हमारी वही रहेगी 0 to a अब देखेगा यहाँ पे x fx है और यहाँ पे अगर इसको multiply करें a into fx dx और इस a को अगर हम बाहर ले आए तो i equal to आ जाएगा और इस two को divide में ले आए a by two 0 to a और उसके बाद यह fx और यह dx ऐसा कौन सा option है तो 100 का आपको होगे कि सर a वाला जो option है वो correct हो जाएगा डी नहीं डी नहीं डी नहीं बिया कौन सा a है ना करके देखा करेंगे थोड़ा जिद्धी हूँ को आप देखने से बाज नहीं आता अपने सपनों के लिए बिना संधर्स किये हार जाओं यह मुझे को नहीं आता नमस्कार दोस्तो मैं उदे सिंग मैं अच्छ गुरू उदेशर यूटूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत और अबनेंदन करता हूँ और आज हम लोग इसकस करने जा रहे हैं अगली पत्तिस्ट सिरीज का ATS 7 जिसमें question number 101 से लेके 125 तक के प्रशनों को समलित किया गया है चलिए question number 101 आपके सामने है शुरूआप करते हैं आज के इस बहतरिन सेशन की लिखा हुआ है integration की limit दी गई है 0 to A F X divided by F X plus F of A plus B minus X D X तो कह रहा है क्या होगा इसके equal किसके होगा हमने I के equivalent कर लिया है अब इसमें हम लोग प्रगूर apply करेंगे प्रगूर apply करेंगे property लगाएंगे property कौन सी 0 to A sorry A to B F X D X is equal to 0 to B F A plus B minus X मतलब upper limit lower limit upper limit दोनों को जोड के X गटा के X की जगा पर रख देते हैं है ना चलिएगा रखते हैं यहाँ पर देखेगा तो यह हो जाएगा हमारा integration की limit A to B और X की जगा पर आ जाएगा A plus B minus X divided by यहाँ पर X की जगा पर आ जाएगा कितना A plus B minus X और यहाँ पर देखेगा A plus B minus X दोनों cancel out हो जाएंगे सिर्फ X बचेगा यानि कि A plus B X की जगा पर क्या रखेगा A plus B minus X तो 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 plus का हो जाएगा और यह दोनों A और B दोनों cancel हो जाएंगे यानिक F of X बचेगा और यहां लगा दीजिए D X यह equation हो गए 2 equation 1 और equation 2 को अगर हम add कर देंगे तो यह आजाएगा 2 I equal to देखिए add करेंगे हर दोनों के बराबर है answer से answer जुड़ जाएगा और answer भी हर के बराबर आजाएगा तो यहां पर आएगा 1 और यह हो जाएगा D X है न तो यह आजाएगा 2 I is equal to X आजाएगा upper limit हमारी B है lower limit A है 2 I is equal to कितना आजाएगा upper limit minus lower limit है न B minus A तो integration जो आजाएगा वो कितना आजाएगा B minus A by 2 कौन सा option से ही हो जाएगा C वाला option जो है correct हो जाएगा 101 का C option correct होगा आगे बढ़ेंगे question number 102 दिखेगा 102 में integration दिया गया है 0 to 1 log 1 plus X divided by 1 plus X square थोड़ा सा आगर हम ध्यान दें है न देखिएगा अब इसे हम I के equal इसे लिप करेंगे चलिए लिट कर लिए हमने I के equal integration हो गया 0 to 1 log 1 plus X divided by 1 plus X square एक छोटा सा काम करेंगे यहाँ पे X is equal to 10 theta लिट करेंगे X is equal to 10 theta लिट करेंगे differentiate करेंगे DX is equal to आ जाएगा shake square theta D theta है न यह कितना हो जाएगा भाई limit change करेंगे 0 होगा तो 0 ही रहेगा 0 जब रखेंगे lower limit जब 0 रखेंगे तो 0 ही आएगी theta कमान भी 1 रखेंगे तो 5 by 4 5 by 4 आ जाएगा और यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा कितना log में 1 plus 10 theta divided by यहाँ पे रखेंगे 1 plus 10 1 plus 10 square theta यह हो जाएगा 6 square theta और आपको पता है जहाँ dx वहाँ पे रखना 6 square theta d theta 6 square theta d theta दोनों को cancel out कर देंगे और यह हमारा integration आ जाएगा यह आ जाएगा integration कितना i equal to 0 to pi by 4 log log 1 plus 10 theta d theta ठीक है अब क्या करेंगे यहाँ पे भी प्रगूल अपलाई करेंगे प्रगूल अपलाई करेंगे तो यह कितना हो जाएगा i equal to आ जाएगा 0 to pi by 4 और यहाँ आ जाएगा log में कितना 1 plus 10 pi by 4 minus theta 10 45 minus theta किसके बराबर होता भी यह 1 minus का 10 theta divided by 1 plus 10 theta और यह d theta चलिए इसे अगर हम question 1 बना दें तो यहाँ देखिएगा lcm लेंगे तो i equal to आ जाएगा कितना 0 to pi by 4 और यह आ जाएगा log lcm लेंगे तो देखो 10 से 10 कर जाएगा उपर बचेगा 2 और नीचे आ जाएगा 1 plus 10 theta और यह d theta है ना यह आ जाएगा i equal to कितना भाई यह आ जाएगा log 2 को बाहर कर लेंगे integration 0 से pi by 4 और यह d theta minus का आ जाएगा 0 to pi by 4 log 1 plus 10 theta d theta और देखिए question 1 और question 2 जोड देंगे दोनों को जोडेंगे यह और यह दोनों cancel out हो जाएगे यानि कि हमारे पास i और i मिला के कितना हो जाएगा साहब यह हो जाएगा 2 i 2 i is equal to कितना आ जाएगा 2 i is equal to आ जाएगा log 2 और यहाँ पे इसका 1 आएगा x आएगा तर थीटा आएगा और थीटा के लिए limit अपलाई कर देंगे 5 by 4 और यह 0 है ना कितना आ जाएगा यह 2 i is equal to log 2 into 5 by 4 minus का 0 है ना तो कितना आ जाएगा i is equal to 5 by 8 log 2 5 by 8 log 2 102 में यह वाला option correct हो जाएगा है ना आगे बढ़ेंगे question number 103 103 करा find area आप दा ellipse करा कि इस ellipse का area find कीजिए चलेगा इस ellipse का हमको area निकालना है देखे जो हमारा ellipse होगा इस type का होगा हमारे पास यहाँ पे हमको 4 symmetric area मिलेंगे है ना कितने 4 symmetric area मिलेंगे देखे यह सभी बराबर होगे यह और यह और यह सभी क्या होगे बराबर होगे यह हमारा इसका origin होगा origin 0,0 हो जाएगा यह कितना हो जाएगा भी यह 0,0 और यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा 1,0 इसका series हो जाएगा अब देखेगा हम अगर 0 to y है ना अगर हम इसका area निकालें area इक्वल टू देखे एक भाग ये दो तीन चार चार भाग हो रहे हैं चार भाग हो रहे हैं तो एक का निकाल के चार से multiply कर दें है ना 0 to a y dx है ना 0 to a y dx चलिए y यहां से निकालते हैं भाई ये कितना आ जाएगा y निकालेंगे तो देखो कितना हो जाएगा ये आ जाएगा y square by b square is equal to 1 minus x square बटा a square फिर क्या करेंगे हम LCM लेंगे तो ये y square is equal to आ जाएगा b square equal to कितना a square minus x square बटे a square अच्छा कुल मिला के y बराबर यहां पर आने वाला है कितना b बटा a root में a square minus x square ठीक है हमें निकालना एरिया 0 to a y dx y का हम्मान रखेंगे तो simple सी बात है कि ये 4 और ये b बटा a आ जाएगा बाहर और ये 0 to a 0 to a y की जगा पर रखेंगे कितना root a square minus का x square dx अच्छा 4 b को हम बाहर करेंगे 4 b by a को बाहर करेंगे अब इसका देखें integration करेंगे इसका integration होता क्या है एक तो होता है हमारा x y 2 x y 2 और root हो जाएगा a square minus x square ठीक है plus कितना हो जाएगा a square by 2 plus में आता है a square by 2 under root a square minus x square का integration क्या होता ये formula पूछा भी जा सकता है बहुत ही important है a square by 2 और ये sin square x by a plus c तो रखने ज़रूत नहीं limit रख दीजिए 0 to a चलिए अब आप क्या करेंगे पहले a रखेंगे तो दिखेंगे जब आप a रखेंगे तो ये हो जाएगा 4 by a जब a रखेंगे तो ये 0 आ जाएगा अच्छा और यहां पर कितना आ जाएगा यह वाला पहला टर्म तो हो गया 0 क्योंकि यहां पर a square minus x square a square हो जाएगा दोनों cancel हो जाएगे जब आप a रखेंगे तो ये 0 हो जाएगा है ना प्लस तो ये आ जाएगा प्लस में आगे कितना a square by 2 into sine inverse 1 है sine inverse 1 का मतलब क्या हो गया कि ये pi by 2 बन गया कितना बन गया pi by 2 बाकि 0 ये सब भी 0 बन जाएगा देखो ये term भी 0 हो जाएगा क्योंकि x कमान 0 रखोगे और यहां पर sine inverse x x कमान 0 हो जाएगा तो ये term भी 0 हो जाएगा आगे आपको minus 0 minus 0 दोनों 0 ही मिल जाएगे कुल मिला कि अबर इसका calculation किया जाता है तो 4 भी y a हो जाएगा और into में आ जाएगा कितना a square pi बता 4 4 से 4 काट देंगे 1 a से 1 काट देंगे तो बचेगा कितना pi a b कौन सो अप्षन से हो जाएगा 103 का 6 नंबर वाला जो भी तल्प है वो सही हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 104 चलिए 104 बहतरीन question है करा find the area of loop आप दे करो करा कि find the area of the loop आप दे करो करा कर दिया गया है तो इस loop का हमको area निकालना है देखिएगा यह जो loop होगी हमारी इसका जो figure बनेगा क्या दिया है a y square is equal to x square into a minus x तो यह जो loop होगी हमारी कुछ इस तरह से बनेगी यह loop कुछ इस तरह से बनेगी इसका जो graph बनता है वो कुछ इस तरह का बनेगा तो यहाँ पर हमारा origin होगा यह हमारा origin है origin का मतलब हो गया कि इसके जो coordinate है वो 0,0 हो जाएंगे 0,0 हो जाएंगे और यह जो होगा यहाँ पर है ना यह पूरा बराबर रहेगा symmetry होता है पूरा यह जो होगा वो हो जाएगा a,0 है ना x अच्छ पर चलिएगा हमें क्या निकालना इसका area निकालना है तो देखिए यहाँ पर दो symmetric बन रहे है एक तो यह वाला area और एक यह वाला area दोनों area तो हम क्या करेंगे तो से multiply कर लेंगे है ना a area equal to कितना आ जाएगा two और zero to a है ना x अच्छ के long कितना हो जाएगा एक सच के long कितना हो जाएगा जीरो to a y dx y dx है ना अगर हम यहां से y निकालना चाहें है ना कितना निकालना चाहें y तो देखो यहां से y कितना आएगा y equivalent to आ जाएगा X X आ जाएगा इसको आ रूट ले लिजे दोनों तरफ यह रूट A आएगा और यह भी रूट में आएगा अंदर हम चाहरे हैं कि इसको लिख दिया जाए A-X बटा रूट A रूट लगा है ना तो A को हमने अंदर ले लिया अच्छा मतलब कि Y कमान यह आने वाला है यानि कि यह एरिया आ जाएगा तू इंटिग्रेशन जीरो टू A Y की जगा पर क्या रखेंगे X रूट में कितना A माइनस X बटा A और यह D X अब देखिए एक छोटा सा काम यहाँ पर हमको करना है छोटा सा काम यह है कि इसको T मान लिया जाए है ना इसको T मान लिया जाए मान लिया जाए यहीं पर मान लेते हैं इसको हम T मान रहें माना माना root A माइनस X by A is equal to T अच्छा अगर इसका वर्ग करेंगे वर्ग कर दीजिए work करेंगे तो कितना आएगा a minus x बटे a equal to t square फिर differentiate करेंगे तो इधर देखो a का तो a बटे a इसका 0 हो जाएगा और इसका कितना हो जाएगा minus का x तो वो 1 बन जाएगा 1 by a dx is equal to इधर 2 square रहेगा उसका हो जाएगा 2t dt है रहा कुल मिला के अगर हम यहाँ dx is equal to रखना चाहें तो कितना आजाएगा minus का 280 dt है ना minus का 280 dt dx जगा पर हम रख सकते हैं रखिये अब यहाँ कितना आजाएगा area 2 under root अब देखो 0 यहाँ रखो जब x का मान 0 रखेंगे तो हाँ सोरी क्या रखेंगे x low limit कितनी दी गए यह उपको 0 to a दी गई है और जब हम 0 रखेंगे यहाँ पर x का मान 0 रखेंगे तो देखो x का मान 0 नहीं पर रखेंगे ना x का मान 0 तो 1 आएगा तो यह 1 आजाएगा फिर x की जगप अगर हम a रखेंगे तो अपर लिमिट कितनी आ जाएगी, 0 आ जाएगी, अच्छा, अब जहाँ पर x है, x निकाला जाए यहां से, देखो अगर यहां से x आप निकालोगे, तो कितना आ जाएगा, a-x बटे, a is equal to t square, तो यानि कि a t square minus a, फिर इस minus का multiply करोगे, तो a minus a t square, कितना आ जाएगा यह, a minus minus का a t square, और इसकी जगह पे आपने पूरे की t माना है, तो यह आ जाएगा into t, और d x की जगह पे आपको रखना है, minus का 2 a t dt, तो हम यह minus बाहर निकाल लिते हैं, और into में 2 a t dt रख लिया जाए, जो फो यह 2 भी बाहर निकल जाएगा, a के इस से बाहर निकल जाएगा, और ज यह minus है, वो minus अपना कमाल दिखा देगा, यह minus आप limit interchange कर दीजिए, अपर को lower, lower को upper बना दीजिए, तो कितना जाएगा, यह minus का हो जाएगा, भाई, 4 a square, ठीक है, और limit हुई change, 0 to 1 हो गई, 0 to 1 हो गई, 1 to 0 थी 0 to 1 हो गई, minus खतम, यह minus हटा लिया जाएगा, अब देखिए ग निकल गया, यह निकल गया, अपर T का करो multiply, दो है, एक यह T है, एक यह T है, T square, T square का करेंगे हम multiply, multiply करेंगे, तो यह कितना आने वाला है, यहां पर हमारे पास, T square minus T की पावर में 4 है ना, और यह सहाब DT, चलिए, अब यह आ जाएगा, 4 a square, 4 a square हो गया, T square का मतलब हो गया, T cube by 3 minus, T की पावर 5 by 5, अच्छा, यह 0 to 1, अब limit apply कर दी जाए, limit apply करेंगे, करते हैं, limit apply, अपर limit बस रखना है, नीचे तो 0 हो यह सब को 0 हो जाएगा, अपर limit रख दो, बस 4 a square, कितना जाएगा, 1 by 3 minus 1 by 5, कितना जाएगा, 5 minus 3, यह उपर आने वाला है, यह हो गया, 4 a square, यहने कि calculation करेंगे, तो 4 दूनी 8 a square बटा 15, 4 दूनी 8 a square बटे 15 unit है, ना, तो कौन सा option से ही हो जाएगा, यह 8 बटे 15 a square, यहने कि 104 में, B वाला option जो है, वो correct हो जाएगा, question number 105, करहा, if geometric mean of the two number, करहा कि, दो number हैं हमारे पास, मान लिजे कि हमारे पास जो two numbers हैं, लेट कर लिया जाए भाई, two numbers दी गई हैं, है ना, कितने दी गई हैं, two numbers, आप दोनों numbers को लेट करिए, अरे क्या है, हाँ, दोनों number आप लेट करेंगे, कितना आ जाएगा, अब देखेगा, यहाँ पे दो number लेट करने के लिए बोल रहा है, एक मिनट, देखते हैं, यहाँ पे, दो number कह रहा है न, लेट करेंगे, कोई दिख्कत आगे, टेकनिकल प्रॉब्लम, प्लीज, हाना, देखेगा, दो number कह रहा है, एक number आप लेट कर लो, ए, दूसरी number लट कर लो, ब, दो number हमको मिल गई, ए मिल गई, और बी मिल गई, अच्छा, फिर क्या करा है कि, इफ जिमेट्रिक मीन आप टू नमबर इच, त्वल्ब, क्या किनका जिमेट्रिक मीन जो है, अंडर रूट ए बी, अंडर रूट ए बी कितना है, बारा, तो ए ब बराबर एक सुचब वालिस हो जाएगा, अच्छा, यह अर्थमेटिक मीन है, ए प्लस बी बटे दो, कितना दिया गया है, भाई, वो 13 दिया गया है, तो यहां हमको मिलेगा, ए प्लस बी बराबर कितना, 26, 13 दूनी, 26, लास्टली हम से उसने पूछा है, कि देन, डिफरेंस आप दियार स्क्वाइर, आप दीज नंबर, मतलब हमें निकालना है, ए स्क्वाइर माइनस बी स्क्वाइर की बेलू, that is क्या होता है, ए प्लस बी, ए माइनस बी, है ना, मतलब ए प्लस बी पता है, अगर कहीं से गलती से हमको ए माइनस बी पता हो जाए, तो दोनों को रख ए प्लस बी कितना दिया गया है हमको 26 दिया गया है और 26 का स्क्वेर कितना हो जाएगा साब 676 माइनस चार गुड़े ए भी का मान हमको 144 दिया है 144 चार सो और 160 और 16 है ना कितना हो जाएगा ये 576 देखेगा कितना हो जाएगा ये 676 ये हो जाएगे 5 हो जाएंगे 570, दोनों को घटा देंगे कितना जाएगा सहाब, 100 A-B का square is equal to 100 आ जाएगा, और A-B बराबर कितना जाएगा, 10 और हमें चाहिए क्या, हमें इन दोनों का, दोनों के square का difference चाहिए, तो A plus B का value कितना आ गया 26, और A-B का value कितना आ गया, 10, तो कितना आ जाएगा सहाब, ये 206 कौन सा option से हो जाएगा 105 का C option जो होगा, वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे, question number 106 करा कि किसी छण, फेके गए पिंड की चाल की दिसा 36 से alpha कोड बनाती है, 36 से कितना कोड बनाती, alpha ये हमारा 36 है और ये हमारा उर्द्वदर है, यहां से कोई कड फेका गया और करा, जिस छड़ों फेका गया वो alpha कोड बना रहा था कितना 36 से alpha कोड बना रहा था अच्छा alpha कोड बना रहा था ठीक है, ती समय बाद वो beta कोड बनाता है ती समय बाद कहीं पहुंचा होगा, यहां पिंड पहुंच गया होगा ती समय बाद जब वो यहां पहुंचेगा, मालो यहां पहुंच गया हो तो यह यहां से कह रहा है कि वो कितना बना रहा है कोड यह बना रहा है इस दोरान जो कोड बन रहा है वो बीटा बन रहा है अच्छा माल लेते हैं कि जो पहली velocity रही होगी वो यू रही होगी और ये अंतिम velocity V रही होगी है ना अब समझे कहानी को थोड़ा सा आगे अब देखेंगे तो कि रटी समय बाद बीटा कोड बनाती है अब देखेंगे आपको एक बात यहाँ पे किलिए रहना चाहिए जो हमारा 36 घटक होता है ना horizontal velocity horizontal velocity किसी भी point पे ना इस परवले में किसी भी point पे horizontal velocity जो होती है जो 36 component होते हैं वो दोनों क्या होते हैं मतलब कि इस velocity के 36 component होते हैं पूरे घटना करम के दोरान बराबर रहते हैं कहने का मतलब यह कि यहाँ पे u cos alpha is equal to equal था किसके v cos beta यहाँ पे यह वी बेक था इसका यहाँ पे जो 36 wave होगा ठीक है 36 component होगा 36 घटक जो होगा और यहाँ पे इसका जो 36 घटक होगा वो दोनों क्या होंगे बराबर होंगे u cos alpha बराबर होगा v cos beta अब हम बात करते हैं यहाँ पे मालिच इस जगा पे हमारा जो रहा होगा क्या कहते है उर्द्वादर वेग 36 घटक उर्द्वादर घटक जो रहा होगा वो क्या होगा sin beta क्या होगा sin beta और यहाँ पे क्या होगा यह हो जायेगा देखू u hex v accomplishments v is equal to u minus GT हो जाएगा क्योंकि उपर की ओर जा रहा है कड जो है बाती होगा तो यह गती के जो पहला समिह अर्ट है v comigo minus GT और up जगह पे चो जाएगा u generally alpha के बराबर हो जाएगा है ना उपनागी है एक प्लस 80 होता है तो उपर के और जा रहा है तो एक जगह पे जो ए हमारा यह बराबर हो जाएगा तो यह होगया और यह दोनों क्या होंगे बराबर होंगे अना तो अब देखिएगा वे, sin, beta, equal to ये हो गया, अब हम यहां से निखालेंगे, है ना, अब ये दोनों भी बराबर हो जाएंगे, ठीक है, इसका जो हमारा उर्द्वादर वेक, उर्द्वादर गटक और इसका उर्द्वादर गटक दोनों क्या होंगे, equal हो जाएंगे, अच्छा अब हमको यहां पर उसने पूछा क्या दिन, find पिंड का वेक पिंड के वेक का 36 गटक मतलब हमें चाहिए, u cos alpha हमें चाहिए, u cos alpha u cos alpha चाहिए, तो हम यहां से वेक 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 रखते हैं, यहां से देखो वीक निकालो, वीक इतना आजाएगा, u cos alpha divided by cos beta, और into में कौन है, into में है mr sin beta shine beta, equal to u sin alpha minus gt अच्छा, अब यह कितने हो जाएंगे, u cos alpha, देखो sin alpha, और यह cos alpha बटे में, तो यह हो जाएगा, sorry, sin beta बटे, cos beta, 10 beta बन जाएगा और बराबर में आ जाएगा, हमारे पास, u shine alpha minus का gt, अब एक काम करना है हमको, gt उधर बेज़ दो तो यह minus का gt, plus का gt बन जाएगा, अच्छा, अब देखिए u sin alpha है, यह हो जाएगा, u shine alpha minus u cos alpha 10 beta हमें क्या चाहिए, u cos alpha तो हम चाहरे हैं, यहां से जबरजस्ती u cos alpha common ले आ जाएगा यह gt उखोल टू आ जाएगा u cos alpha ले लो, जबरजस्ती common, तो देखिए, यहां पे cos है नहीं, तो divide में चला जाएगा, यानि कहने का मतलब यह है, कि यह tan alpha बन जाएगा, माइनस यहां से निकल जाएगा और यहां पे सिर्फ tan beta बचेगा, हमें निकालना क्या है t, ने, ने, हमें निकालना u cos alpha तो u cos alpha यहां पे आ जाएगा, u cos alpha बरबर देखिए, तर gt चुपचाब अपनी जगा पे है, और यह into में division में आ जाएगा, divide में आ जाएगा tan alpha माइनस का tan beta, न, u cos alpha is equal to gt बटे tan alpha माइनस tan beta, तो कौन सा option भेहां, 106 में b वाला जो option है, वो बिल्कुल correct होगा आगे बढ़ेंगे question number 107 question number 107 करा दो कड एक ही उचाई, उर्धोधर समतल में हम एक ही बिंदू से क्रमसा you और वीवेग से 36 से alpha और beta code बनाते हैं अच्छा, 36 से alpha और beta code बनाते हैं कौन? एक ही बिंदू से दो कड, कड बना रहे हैं एक alpha बना रहा है, एक beta बना रहा है बेग उनके क्या है अलफा वाले का वी है यू है और उसका वी है साथ तेंके जाते हैं ग्याद किजिए कि दोनों कर कितने समय बीतने पर समानतर दिसा में चलेंगे अब देखिए दोनों कर अगर समानतर दिसा में चलेंगे तो दोनों के बीच का जो कोड होगा वो बराबर हो पढ़ा था 10 theta वाला 10 theta का formula होता था U sin alpha minus GT बटे U cos alpha ये हो जाएगा इसके लिए आओ पहले alpha वाले के लिए ये हो जाएगा U sin alpha minus GT divided by U cos alpha ये हो जाएगा बराबर और theta 2 वाले के लिए देखिए वेग इसका V है और एंगल कितना बन रहा है बीटा बन रहा है तो यह कितना हो जाएगा यू शाइन बीटा माइनस जी टी डिवैड़ बाई वी कौश बीटा अब समझे हमें क्या चाहिए हमें चाहिए यहाँ पे कि याद कीजिए कितने समयबाद मतलब हमको टी का मान चाहिए टी का मान हम निकालेंगे जरूर निकालेंगे लेकिन पहले क्रोश मल्टिप्लिकेशन करेंगे तभी निकलेंगा इस टी का मान तो कितना हो जाएगा यह इस यू का करिये इद्र ओगा यू वी साइन अलफा कॉश बीटा माइनस जीटी जीटी वी कॉश बीटा बराबर में आ जाएगा कितना यू यहां पर V है यह V होगा यू V साइन बीटा साइन बीटा कॉश अलफा माइनस यू जी टी यू जी टी कॉश अलफा अच्छा अब एक काम करना हमको टी वाले टम से एक तरफ चाहिए और यह वाले टम से एक तरफ चाहिए को को टी निकालना है को टी को सेप्रेट करना है है ना देखते हैं यहां पर आप वो साइन अलफा कॉस अलफा बीटा सूत्र बंदा है तो हम चाहरे हैं कि इसको इधर बेजा जाए यू वी लो कॉमन और देखो साइन अलफा कॉस बीटा माइनस है ना कॉस अलफा साइन बीटा यानि कि साइन अलफा माइनस बीटा बन जाएगा इधर जब आप इसे लाओगे शाइन कितना alpha minus का beta equal to अब देखें इधर आप लेंगे T common है ना T क्या GT common लिजे आप GT लो लो common लिया हमने GT common तो ये इधर plus में आएगा GT common हो जाएगा V cos beta V cos beta minus का हो जाएगा U cos alpha हमें T चाहिए क्या चाहिए T तो देखेगा यहाँ पे T को लाने के लिए क्या करेंगे T is equal to आजाएगा कितना U V shine alpha minus beta divided by यह हो गया divide में यह ले आओ G आजाएगा into V cos beta minus का U cos alpha है ना यह हो गया T हमारा तो कहा हो गया U V sin alpha minus beta G into V cos beta minus U cos alpha है ना पहला ओप्षन 107 का A ओप्षन करेक्ट हो जाएगा चलिएगा आगे बढ़ेंगे question number 108 108 में करा है कि a particle is projected at an angle of 30 degree to horizontal with velocity velocity दीगे 2943 cm per second the time of flight है ना हमें flying time चाहिए कि कितना लगा होगा है ना देखेगा यहाँ पे गम को दिया है वेग कितना दिया है वेग इसको थीटा पहली बाद तो थीटा दे दिया थीटा कितना है प्रछे किसे एंगल के साथ प्रचिप्त किया जाता है थर्टी रिगरी के पोड के साथ इसे प्रचेपड किया जाता है अच्छा और उसके बाद यू कितना दिया है 2943 सेंटी मीटर प्रती सेकेंड और उसके बाद जी का मान इसने दिया है जी का मान आपके सामने है 981 शेंटी मीटर प्रती सेकेंड स्क्रेइड और हमसे निकालने पूछा है दा टाइम आफ फ्लाइट है ना हमसे पूछा है उड़ायन काल तो उड़ायन काल टी बराबर क्या होता है 2 uникаion एंट साइन तीटा पां जी है ना 2 u साइन तीटा पां जी रखिए मान साप तो यह हो गया 2 और U कमान दिया है 2943 शाइन 30 कमान आएगा शाइन 30 रख लो चलो बटे में कितना जी कमान 981 981 में एक और तीन से काटेंगे कर जाएगा कितना आगया 6 गुड़े 37 कमान एक बटे दो काटो भाई T कितना आगया 3 सेकंड 3 सेकंड बाद यह जमीन में गिरेगा 3 सेकंड हवा में रहेगा चलिएगा कह रहा है कि 9.8 9.8 9.8 मीटर पर सेकंड इस प्रोजेक्टेड वर्टिकली अपवर्ड अच्छा उपर क्यों फेका गया अट विच हाइट 2.5 हाफ है किसकी काइनेटिक एनरर्जी की अच्छा यह जो हो जाएगा एक बटे दो काइनेटिक इनर्जी कितनी होती है हाफ mv square ठीक है इस m से इस m को काड़ दें फिर कितना हो जाएगा ये है g g का मान हमको कितना दिया गया 9.8 g का मान कितना होता 9.8 h equal to ठीक है एक बटे 4 हो जाएगा और इधर देखो वेग दिया गया है ये दिया इसने वेग 9.8 का square हो जाएगा 9.8 into 9.8 1.8 से 1.8 काट दीजिए है ना तो h is equal to अब कितना आ जाएगा ये आ जाएगा भाई 9.8 by 4 4 से divide करेंगे कितना जाएगा 2 4 दुनिया 8 हो जाएगा 1 18 4 चोक 16 फिर कितना हो जाएगा 4 5 20 मीटर है ना भए तो कौन सा उप्षन से हो जाएगा इसमें 2.45 2.45 यानि कि 109 का C वाला उप्षन क्या होगा करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे 110 की तरफ परस्टर संक्या 110 में कह रहा है कि A is fair A is fair after collision एक गोला है collision with a plane vertically downward with velocity 40 cm प्रती second अच्छा विलोस्टी दिया गया है यहाँ पे कितनी है वो 40 मीटर प्रती second दी गई है अच्छा एक सांदार क्वेस्टन है ये भी है ना देखे करते हैं इसे तो यहाँ पे हमको जो V दिया गया है V क्या दिया इसने 40 V कितना दिया 40 40 cm प्रती second और जो U दिया है इसने upward करा है कि C return upward with velocity 8 cm प्रती second तो U दिया है इसने 8 cm प्रती second then value of coefficient distribution है ना प्रत्यानियन गोडान का मान हम से पूछा है अच्छा अब आपको पता है जो rewind rebound velocity होती है है ना यह वो क्या होती है rebound velocity U is equal to होती है EV है ना EV से ठीक है rebound velocity V U is equal to EV से U कितना यहाँ पे दिया गया है 8 और E into V कितना दिया गया है 40 V करेंगे calculate तो यह आ जाएगा 40 का E is equal to 8 E is equal to 8 बटा 40 मतलब की एक बटा 5 यानि कितना आ जाएगा एक बटा 5 है ना तो आपकर collision with the plane vertically downward with the velocity 40 cm पर 30 second है ना return upward with velocity 8 cm per second rebound velocity जो होगी हमारी ना वो क्या होगी rebound velocity यानि कि U is equal to क्या होता है E into V है ना चलिएगा तो यह हमारी V हो गया और U का मानम को दिया rebound velocity कितनी दी गई थी 8 cm per second ठीक है और starting वाली कितनी थी 40 cm per second बस रख दिया हमने E का मान निकाल दिया कितना आ गया एक बटा 5 D 110 का development करेक्ट हो जाएगा question number 111 cry ball is dropped from a height cry ball है जो इस height से drop की जाती है छोड़ी जाती है on a horizontal plane and the coefficient of institution प्रत्याने अन गुलांग प्रत्याने अन गुलांग का मान जो है यहाँ पे एक बटा 4 दिया गया है for the impact the velocity with which the ball rebound rebound the floor के राजी का मान इतना दिया गया है तो हमें पता है जो rebound velocity होगी उससे पहले हम यहाँ से देखिए हमको एक velocity तो इसने height दे दी है तो पहले हम यहाँ से rebound velocity निकालेंगे तो h का मान भी इसने दे दिया कितना दिया गया है drop from a height 490 490.5 cm और g का मान इसने दिया है 981 cm प्रती शेकेंड अब देखिएगा हमें पता है कि V square is equal to क्या होता है U square plus 2GH 2GH अब देखिए जब कड़ फेका जाएगा starting में विरामा वस्था के दोरान जो हमारा U होगा प्रादम्भिक वेग होगा उसका क्या होगा वो 0 होगा प्लस कितना हो जाएगा 2GH है ना अब देखिएगा यह V square जो इसकी वेग मिला होगा वो कितना जाएगा वर्ग मूल ले लेंगे वेग कितना रहा होगा उस कड़ का उस बॉल का वो रहा होगा 2GH यह है 2 और G का मान आपको पता है कितना दिया उसने 981 गुड़े H का मान दिया उसने 490.5 करेंगे 200 मल्टिपलाई तो देखो यह भी 981 बन जाएगा 490.5 है 981 वर्ग मूल के बाहर जो इसका वेग निकल के आएगा वो 981 शेंटीमीटर पती शेकेंड निकल के आएगा अच्छा अब हमसे लास्ट में उसने पूछा दा विलोष्टी दा विलोष्टी विद विच दा बॉल रिबाउंड फ्राम दा फ्लोर तो आपको अभी थोड़ी देर पहने रिबाउंड विलोष्टी के बारे में बताया है ना एक रिलेशन बताया कि क्या रिबाउंड विलोष्टी यू इक्वल टू क्या होता है इवी इ कितना दिया गया है इदिया गया है एक बटे चार और वी कितना दिया गया है 981 काट देंगे इसको तो इसको भी काटेंगी तो वही आएगा क्या 245.25 cm प्रति शेकेंड यानि कि 111 का कौन सा आप्शन सही हो जाएगा 111 का आप्शन नमबर A करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नमबर 112 की तरफ क्वेश्चन नमबर 12 कह रहा है कि एक कण 32 जी 29 से सोतनता पूरवा 2636 समतल पर गिरता है यदि पृत्यासता गुडान कि यानि कि यहां पर भिदिया रेसिट्यूसरन लगा समय पृति छेपंळ बंद होने में लगा समय यह लगा समय बराबर सूत्र होता है और मतलब पूरी तरह से जो टपाग चल रहा था पार पार पूरी तरह से कब सांत हो जाएगा तो उसे ही कह रहा है कि प्रतिशेपन बंद होने में समय कितना लगेगा तो इसके लिए सीधा सा सूत्र अपने पास अंडर रूट टू एच अपान जी अंडर रूट टू एच अपान जी इंटू में वन प्लस ए डिवाइड़ बाई वन माइनस ए रख दीजिए फार्मूला में हाइट कितनी दी गई भी या बत्तिस दो गुड़े बत्तिस डिवाइड़ बाई जी ठीक है अच्छा बत्तिस जी है उसके साथ में बत्तिस जी है ना फिर वन प्लस ए ए क्या मान कितना एक बटे दो वन माइनस एक बटे दो इस जी से जी कर दीजे बत्तिस दुनी चॉंस सा ठाएगा कितना आठ गुड़े देखो एक प्लस एक बटे दो यह हो जाएगा तीन बटे दो और यह हो जाएगा दो बटे एक यह दोनों को कट दिया जाएगा आठतरी कितना हो जाएगा भीया 24 सेकंड कितना समय लगेगा प्रति छेदन प्रति छेपन समय का खत्म होने में कितना टाइम लगेगा 24 सेकंड बाद ये मामला पूरी तरह शिर्षांत हो जाएगा आगे बढ़ेंगे क्वेस्चन नमबर 113 के चार सेंटीमीटर सेकंड के वेग से चलता हुआ दो किलो ग्राम का ये गोला बिराम आवस्था में इस्थित चलिए पहले बनाते हैं दोनों गोले एक गोला ये है और एक गोला ये है अच्छा इसका जो वेग है वो चार सेंटीमीटर परति शेकंड दिया गया है है ना यूवन इसका स्टार्टिंग का जो वेग है टकराने के लिए जा रहा है मामना लडने के लिए जा रहा है है ना कितना है चार सेंटीमीटर परति सेकंड जा रहा है और कितना वजन है इसका चलता हुआ दो किलो ग्राम का ये गोला ये दो किलो ग्राम इ इस्थित अगर यह विरामावस्था में इस्थित है तो इसका प्रारंभिक होगा वो क्या होगा शुन धोगा यह इसकी तरफ टक्राने जाएगा इधर जाएगा तब ही तो कॉलिजन होगा कि कितना दिया है म two m two पुदा दिया है चार केजी है चलिये दोनों तकुराने दीजिए कि यदि दुसरे गोले से सीधा संगट करता दोनों ठकुरा यदि संगट के पश्चात पहला गोला विरामावस्था में आजाता है ना पहला गोला विरामावस्था मतलब ठकराने के बाद पूच रहाएग्षा फ्रॉय Moore जाएगा सेमू इधर जाएगा है ना तो यह जो वीवन है वो क्या है कि रहा है जीरो आ जाएगा तो हमसे पूछ रहा है कि वीटू का क्या होगा है ना इस वीटू का क्या होगा वीटू कितना होगा देखेगा निकालते हैं लगाते हैं यहां पर समवेक समच्छन के नियम को देखेगा संगट के पस्चात पहला गोला विरामावस्था में आ जाएगा सब कुछ यहां पर हमारे सामने हैं पहले हम इसका वीटू निकालें फिर कह रहा है कि विरामावस्था में आ जाए तो गती जूर्जा में हानी होगी पहले हम वीटू निकालें फिर गती जूर्जा के नियम से है ना तो संवेक संरच्छन के नियम से कंजर्वेशन ला कहता क्या है कि संगट के पहले का संवेक और संगट के बाद का संवेक दोनों क्या होने चाहिए बराबर होने चाहिए यानि कि M1 U1 प्लस M2 U2 is equal to M1 V1 प्लस M2 V2 के बराबर होता है चलिए यहाँ पे अब देखेंगे M1 2 kg दिया है 2 kg U1 दिया है 4 8 हो जाएगा प्लस देखो U2 0 है इसलिए मैं पूरे मामले को 0 करता हूँ equal to M1 M1 दिया है हमें 2 और V1 कितना दिया 0 त इसलिए 0 ही हो जाएगा means यहाँ पे V2 is equal to कितना आजाएगा 4 cm प्रती 2nd है ना 4 cm प्रती 2nd V2 आजाएगा इसका अंतिम वेग कितना आजाएगा इसका M2 अलेगा अंतिम वेग कितना अगया V2 is equal to 4 cm प्रती 2nd अब हमसे कह रहा है गतिजूर्जा में हानी तो देखते हैं पहले क्या गति जूर्जा रही होगी है ना पहले काइनेटिक एनर्जी कितनी रही होगी तो हम यहाँ पर अब निकालने जा रहे हैं हानी ठीक है गति जूर्जा में हानी ठीक है काइनेटिक एनर्जी में हानी तो कितना हो जाएगा भाई पहले रही होगी एक बट्टे 2, एक बट्टे 2, m1, u1 square, प्लस, एक बट्टे 2, m2, u2 square, ठीक है, बाद में velocity रही होगी, 1 by 2, m1, v1 square, घाटे गी ये velocity, प्रश्टी माइनस एक बटे दो एम टू वी टू स्कूर चलिए रखते हैं सारी वैलू यह हो जाएगा हमारे पास एक काम गरे माइनस को यहां ना रखे इसे प्लस में रखे और यहां ब्रैकेट ले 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 चलिएगा एक बटे दो M1 कितना दिया है दोू 1 कितना दिया है चार। पर यह यह यूटी जिरो हो जाएगा तो इसे हम छोड़ रहे हैं इसमें कोई टेंसन independence नहीं लेना आगे आज़ो माइनस का अब यहाँ देखो V1,0 ऐसलिए इसे पूरा छोड़ रहे है यह आज एक माइनस का एक बटे 2, M2 कितना दिया गया है 4, अब V2 कितना आया है V2 यहाँ पर आया है 4, अच्छा कितना हो जाएगा, 16 हो जाएगा यह कितना हो गया यह एक बटे 2, यह यहाँ पर UN स्क्वेर है, चार का स्क्वेर करेंगे न 16 हाएगा और यहाँ पर V2, V2 कितना दिया गया है 4 दिया गया है V2 V2 स्क्वेर, एक बटे 2 V2 कितना आया है हमारे पास V2 आया है, 4 V2 थोड़ा सा कहीं, पित्रटी होई है, एक मिनट यहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर 16 हो जाएगा, चार दुनी, आठ एक बटे U1 U1 कितना दिया गया है, यहाँ आठ नहीं था U1 चार था U1 कितना था, 4 तो यह कितना हो जाएगा, भहिया 8 तो कितना आजाएगा, V2 कितना आएगा, 2 अब जहाँ V2 है, वहाँ पर 2 रख दीजिए ठीक है, यहाँ पर V2 की जगह पर हम कितना रखेंगे 2, V2 और इधर यूज़ा नहीं कहीं, 2 2 से 2, काड देंगे 16, 16 में 4 जाएगे कितना बचेगा, 16 में 4 घटने पर आएगा 16, 16 में 4, एक मिनट अड़े, यह स्क्वेर भी तो लगा है तो और आजाएगा, चार दूनी आठ हो जाएगा 16 माइनस आठ, कितना आजाएगा, भीया 8 जूल थोड़ा सही, 8 यहाँ पर V2 ने जिस्टप किया, V2 कितना यहाँ दो और यहाँ पर स्क्वेर लगा हो, दो दूनी चार हो जाएगा यह, और एक बटे दो, गुड़े चार गुड़े चार, फिर स्क्वेर करेंगे तो कितना आजाएगा, आठ जूल आजाएगा यह वाला आप्सन 113 में सही हो जाएगा आगे बढ़ेंगे 114 किरा अचर परिमाड के दो बलों का महत्तम परिमाड, अच्छा दो परिमाड हैं मारे पास, दो बल हैं, देखिए महत्तम कब होते हैं, दोनों का योगों के बराबर होता है, जो महत्तम होता है, परिमाड है ना, महत्तम परिमाड क्या होता है F1 प्लस F2 और नूनतम जो होता है, वो क्या होता उनके अंतर के बराबर होता है F1 माइनस F2 दोनों को एड़ कर दीजिए, दोनों को जोडेंगे तो यह आजाएगा P प्लस Q बटे 2 बराबर F1 और दूसरों दोनों को घटाएंगे तो यह आजाएगा P माइनस Q बटा 2 बराबर आजाएगा F2 हमने पहला बल भी निकाल लिया अपना दूसरा दूसरा F2 है फिर हो क्या कह रहा है जो इनका मैक्जमम महात्म परिमा और F2 निकाल लिया यह नहीं कि दोनों बल निकाल लिया और करा इन दोनों बलों के बीच का जो कोड़ है वो साथ हंसरा तो परिमाड़ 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 का माल क्या होगा तो देखिए परिमाड़ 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 का माल क्या होगा तो देखिए परिमाड़ का स्क्यार प्लस 2PQ है रा 2 F1 F2 F1 हो जाएगा हमारे पास P Plus Q बटे 2 into P minus Q बटे 2 into। देखो कॉस साठ रखा जाएगा कॉस साठ का मान एक बटे 2 हो जाएगा इस वाले 2 से ये वाला 2 कट जाएगा कोई बात नहीं देखे एक बटे 4 नीचे आएगा यहाँ पे एक बटे 4 यहाँ आएगा और पूरे से आप एक बटा 4 ले लिजिए common यहाँ बनने वाला है हमारे पास P square plus Q square plus 2 PQ और यहाँ बनने वाला P square plus Q square minus 2 PQ तो plus 2 PQ minus 2 PQ cancel out हो जाएंगे कहने का मतलब 1 P square यहां बचा एक P square यहां बना बन के हो गया 2P square प्लस 2Q square अच्छा प्लस यह कितना हो जाएगा भाई P square minus का Q square एक bracket में P plus Q दूसरे bracket में P minus Q घटा दिया जाए कितना जाएगा 1 बटे 4 under root देखो 2P square यह है 1P square यह है यह हो जाएंगे 3P square और दो Q square minus Q square यहनि कि क्या जाएगा प्लस का Q square एक बटे 4 अरे एक बटे 4 root के बाहर एक बटे 4 थोड़ी आएगा एक बटे 2 आएगा ना चोड़ी चोड़ी घलती यहां जो एक बटे 2P square plus Q square डी वाला option जो है वो correct हो जाएगा 114 का डी और अप्सन करेक्ट हो जाएगा question number 115 की तरह बढ़ते हैं question number 115 किरा कि बीश किलो वाट का बल 36 से 30 संस के कोड़ पर क्रिया करता है इसके 36 तो और देशा में 20 भागों का अनूपाथ ग्याद कीजिए अच्छा देखिए यहां पे क्या कह रहा है पिए अब क्या हो जाएगा जो इसका 66 और उर्धो देखिये जो 36 वाला हो जाएगा वो कितना हो जाएगे बल कितना दिया हमें 20 Cosh Alpha ये 36 हो जाएगा और 20 sin beta ये क्या हो जाएगा भीया ये उर्धवाधर हो जाएगा sin alpha ठीके दोनों का अनपात कहरा है ये 36 गटक है और ये उर्धवाधर गटक है तो दोनों का divide कर जी 20 से 20 कट गया कितना आ गया भीया? ये court alpha आ गया और अलफा का मान रख दिया जाए कौट कितना दिया है 30 कौट 30 कितना होता भी या अंडर रूट तीन है ना तो यह जो 20 किलो वाट का पी 20 किलो वेट का बल जो है 36 से 30 के कोड पे जो क्रिया कर रहा है इसके 36 मुर्दादर दिस्था में जो बियोजित भागों का चल पे 30 अंसक्य कोड पे है ना तो कितना हो जाए गई है 20 किलो वाट वजिए वेट तो यह 36 वाला हो जाएगा एफॉर और यह वाब अवज्गाएगा सा इनीं दोनों में अनुपात निकालना था हमें वीज दिया तो दोनों हमने क्या क्यान चाहीन प्रीना गया कौन क्स् वेट है ना 20 kg भार का एक पिंड 5 cm तथा 12 cm लंबी दो जंजीरों से लटका हुआ है जंजीरे एक ही 36 रेखा में दो बिंदों से जिनके बीच की दूरी 13 है एक दम सिंपल हमको समझ में आ रहा है कि यह एक राइट एंगल ट्राइंगल है बस आपको एक जंजीर यहां लगानी है दोनों जंजीर आप यहां पर लगा दीजिए एक को पॉइंट दे दीजिए एक पॉइंट नाम दे दीजिए वी बी है ना और यह एक दूसरे से 90 का कोल बना रहे हैं क्योंकि यह करण है 13 cm और यह कितना दिया गया भाई साब यह दिया गया है 5 cm अच्छा और यह 12 cm अब एक बात आपको बताना चाहेंगे पिंड का पिंड को कहा लगा लटकाया गया है यहां पर लटकाया गया एक जंजीर यह एक जंजीर यह और यहां पर इस पिंड को लटका दिया गया है यह पिंड कितना है 26 kg भार का यह पिंड यहां पर लटका दिया गया है कोई बात नही T1 माल लीजे और ये जो लाइन है हमारी ये ये यहाँ पे 90 अंस का कोड बनाएगी यहाँ से एकदम 90 अंस का कोड बनाएगी ठीक है अगर हम ये कोड थीटा ले ले तो देखिए अब हमें क्या करना है हमें तीनो T1 पता है T2 पता हमको जंजीरों में तनाव होगा तो हमने पहली वैली जंजीर में T1 माल लिया है और ये बेस में लटके हुए इसको T1 माल लिया है इसको T2 माल लिया है ठीक है ये हमको T1 निकालना है T2 दोनों यही तनाव निकालने है अच्छा अब ये देखिए ये अंगल है इस पॉइंट पे हम बात करेंगे हम चाहरे हैं ये वाले अंगल पता चल जाए ये अंगल कहां से पता चलेगा ये 90 है ये थीटा है और ये देखो इसका बहिस कोड है ये कोड जो है बहिस कोड है कौन सा ये वाला है ना 22 कोड किसके बरावर हो जागा 90 प्लस थीटा 90 प्लस थीटा अब इस बिंदू पे आ जाओ हमें ये कोड भी चाहिए बाहर वाला कोड भी चाहिए या वाला कोड भी चाहिए ये कोड कैसे निकलेगा पूरे में 360 में पूरे को घटा दो 360 में 90 प्लस 90 प्लस थीटा घटाना है तो 180 माइनस थीटा आने वाला है ये वाला लगा दीजिए यहाँ पे लामी का प्रमे लगाते हैं यहाँ पे लामी की प्रमे लामी की प्रमे क्या कहती है कितना हो जाएगा भाई जो बल लेंगे मालो हमने T1 लिया तो उसके सामने का angle t1 ये भल हगा इसके सामने का angle कितना है 180 माइनस theta इसका sign लीजिए ये आजाएगा sign में 180 माइनस theta equal to t2 देखो t2 के सामने का angle देखिए यह लिगल t2 के सामने जो दोनों भल लगें उनके बीच का angle 90 plus theta है टी टू बराबर में आ जाएगा साइन नाइन टी प्लस थीटा इक्वल टू और ये है 26 बटे साइन नाइन टी, साइन नब्बे सारे मान रखे जाने चाहिए ये हो जाएगा टी वन, साइन एक्स वस्टी माइनस थीटा साइन थीटा इक्वल टू अब देखिए अगर इस ट्राइंगल में हम थोड़ी सी बात करें दोनों अनुपात लेंगे तो T1 बराबर आजाएगा 26 साइन थीटा T2 बराबर आजाएगा कितना 26 पॉस थीटा अच्छा अब थोड़ा सा मेरी बात ध्यान दीजिए ये एक राइट अंगल ट्राइंगल है राइट अंगल ट्राइंगल है उस राइट अंगल ट्राइंगल वगर थीटा यानि की शाइन थीटा निकाले लंब बटे करड लंब कॉन से सामने होगी 12 करड कितना 13 तो हो जाएगा ये 12 बटे 13 साइन थीटा कमान कितना हो जाएगा 12 बटे 13 इसी तरह कॉस्ट थीटा निकाले तो 26 गुड़े आधार बटे करण यानि कि ये 5 बटे 13 हो जाएगा 13 दूनी 26 तेरा कंडम 13 तेरा दूनी 26 बारा दूनी 24 नूटन और 5 दूनी 10 नूटन 10 नूटन तो 12 नूटन और 10 नूटन कौन स ओफन से हो जाएगा 116 का सी वाला ओप्सन जो है वो करेक्ट हो जाएगा आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 117 की तरफ क्वेश्चन नंबर 117 कह रहा है कि इफ थ्री पोर्सेस पी क्यू आर एक्टिंग दसाइट साब देखी एक बार आपको बताया मैंने कई बार बत जाएं तो अगर उनका प्रेडामी अलग-अलग जगहों से जाएगा देखेगा अगर वो जाता है कहां से परिकेंद्र सरकम सेंटर से जाता है तो क्या होता ये ध्यान रखेंगे ये कहीं लिख लेंगे और ये आपकी जुबान पर रटे होने चाहिए है ना देखेगा क्या होगा भाई जीरो है ना जब परिकेंद्र से जाता है जब सरकम सेंटर से जाता है है ना और दूसरा कंडिशन दूसरे कंडिशन जब अंतह केंद्र से जाए जब इन सेंटर से जाए है ना जब ये अंतह केंद्र से जाए इन सेंटर से जाए तो क्या होता है पी प्लस क Q प्लस R बराबर 0 और जब यह जाए लंब के इंदर से कहां से लंब के इंदर से यानि कि आर्थों सेंटर से अगर होके जाता है तो उसके लिए ध्यान रखना है यह होता है Q प्लस Q से जाए और यह कहां से पास हो रहा बिल्कुल सटीक पकड़ा है हम लोगोंने केंदर से होके जाता है तो किंदरक से होके जाएगा तो आपको पता है पी कॉसेके होता है वैसे यह प्लस र बटे sin c equal to 0 अब यहां पे sin rule इस्तेमाल करिए sin a की जगा पे a के sin b की जगा पे b के sin c की जगा पे c के रख दीजिये और k common लेके 0 के साथ multiply कर दीजिये तो p by a plus q by b plus r by c equal to 0 होगा कौनसा option सही हो जाएगा A वाला जो option है वो correct हो जाएगा 117 में A correct होगा आगे बढ़ेंगे question number 118 question number 118 करा है कि एक बिंदू का T समय में वेग 5-2T है अब देखिए इसका मतलब क्या है वेग को जानी रहें DSDT है ना करा कि यदि प्रारंभी वेग सूनने से चलना प्रारंभ करता है ना अब देखिए गए याँ पर यह हो जाएगा DSDT DSDT is equal to कितना दिया गया या T समय में वेग दिया गया 5-2T अगर हम दोनों तरफ differentiate कर लें T के respect में और इसे हम लिख दें DS is equal to कितना 5-2T DT है ना और कर दिजिए S का integration तो आ जाएगा S is equal to 5T minus का T square तो 4 second में चली गई हमें दूरी निकालना है तो यह दूरी बराबर कितना हो जाएगा 5 गुडे 4T का मान 4 second है रख दीजिए minus है ना S at कहा T is equal to 4 S at T is equal to 4 5 गुडे 4 minus 4 कि स्कोया कितना हो जाएगा 5 चोक 20 minus 16 4 कितना हो जाएगा भीया यह 4 मीटर कौन सा अप्षन से हो जाएगा 118 में B वाला option correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 119 question number 119 तो आधा दिखेगा भी नहीं आपको चलो question तो दिखी रहा होगा ना भी option की बात करेंगे बाद में ठीक है देखे गए यहाँ पर question number 119 कहा कि सीधा टकराने के बाद दो गोले जो इतने इतने किलोग्राम भार के हैं क्रमसा 20 और 10 cm सेकंड के वेग से उसी दिसा में चलते हैं यदी प्रत्यास्ता गोडांग के एक बटे तीन है तो गोलों के टकराने का वेग ग्यात कीजिए दोनों काम करेंगे और समझेंगे इस कहानी को देख dale, यहां पर यह वेग हैं, गोले हैं इस तरह से टकरा रहे हैं एक गोला यह है हमारा और एक गोला यह है, दो गोले हैं, एक छोटा एक बड़ा है लो हमने एक ही जैसे बना दिये हैं यह 3 केजी है और यह 10 किलोग्राम का में अच्छा इसके बाद इसका दो कि अम को पूछा है हमें नहीं पता कि यह क्या होगा इसका प्रारम भीची क्या था नहीं इimdi नहां है वीवन कितना है कि रिखनको धिया है 20 cm path devices 2-2 सेंटीम्टर पती देचींड और वे-टू एक न दिया यहां पे वीटू यह दिया है यह संवेख्सिंटीमेटर, दस सेंटीम्टर के पती शेक्ड मनलेर और हमीस्तिमाल करेंगे हाइँ यहां वेट संटरख्षण का नियम क्या होता Summa1 u1 plus m2 u2 equal to m1 v1 plus m2 v2 सारी value रखेंगे ना देखेंगे यहां पर m1 कितना एक kg तो एक गुड़े u1 हो जाएगा यह u1 plus m2 कितना है 3 तो यह 3 u2 हो जाएगा equal to m1 कितना हो जाएगा एक गुड़े v1 v1 दिया है 20 plus यह 3 गुड़े 10 कितना आजाएगा भाई यह आजाएगा u1 plus 3 u2 equal to कितना 30 20 50 और यह हो गया हमारा शमी के रण 1 है ना यह question हो गई अच्छा अब लगाएंगे न्यूटन का प्रियोगात्मक नियम न्यूटन का प्रियोगात्मक नियम प्रियोगात्मक नियम से तो लूटन के प्रियोगात्मक नियम से क्या होगा यह हो जाएगा v1 minus का v2 is equal to e into minus होता नहीं यहापे minus e into u1 minus u2 है ना लगाते हैं यहापे v1 कितना दिया गया है हमको 20 minus 10 यानि कि यह हो जाएगा साब minus का 10 minus का 10 is equal to minus e का मान हमको एक बटा तीन दिया है ना प्रत्यास्था गुडांक एक बटा तीन दिया है और यह u1 minus का u2 तो काट देंगे minus minus खतम कर दीजिए यह आजाएगा u1 minus u2 is equal to कितना 30 यह शमी करण 2 है और इन दोनों शमी करणों को घटा दिया जाए घटाएगे तो देखो यह प्लस का हो जाएगा और 4 u2 is equal to आजाएगा कितना 20 और u2 कितना आजाएगा अरे यह जुड़ेगा ना भाई जुड़ जाएगे ना दोनों हमें क्या करना u1 यह दिया गया है minus का 30 यह minus दिया गया है यहाँ पे और यह यहाँ पे अल्रेडी v1 20 में 20 में वीटू घटाएगे तो minus कहाँ आएगा प्लस एक रहेगा यह minus कटेगा नहीं sorry यह minus का 30 रहेगा तो यह minus का 30 होगा अब वो जुड़ जाएगा है ना हम समिकरण एक और समिकरण दो दोनों को हल करेंगे हल करने पे हमको जो u1 मिलेगा वो minus का 10 मिलेगा और u2 जो मिलेगा वो 20 मिलेगा एक negative मिल रहा है एक positive मिल रहा है तो कह रहा है कि दोनों गोलों के टकराने का वेग यानि कि जिस वेग से वो starting में टकराए थे यानि कि जो यह u1 और u2 है वो कैसे हैं एक ही दिशा में गति करेंगे तो अगर दोनों के चिन सेम सेम होते तो एक ही दिशा में होते अगर चिन में विप्रीथ है विप्रीथ दिशा में गति करेंगे एक निगेटिव प्राप्त हो रहा है और एक पॉजिटिव प्राप्त हो रहा है यानि कि दोनों क्या होंगे विप्रीथ दिशा में गति करेंगे यानि कि 110 का वी वाला option जो है वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे question number 120 की तरब क्राया non-empty subset H of a group G is a subgroup if है ना तो ये तो अग्दम theorem है कि अगर A और B belongs H है तो A B inverse belongs क्या होगा H होगा है ना कौन subvence ही हो जाएगा इसमें 20 ही हो जाएगा 120 का B 121 क्या इन इनी ग्रूप the number of improper subgroup H अब आपको पता है कि improper subgroup कौन-कौन से होते है है ना तो improper subgroup कौन-कौन से होते है improper subgroup एक तो हमारा क्या हो जाता है identity हो जाती है है ना एक तो क्या होती है group की जो identity होती है वो भी क्या होती है improper subgroup में आती है और एक group जो होता है स्वयम है ना या ट्रिवल सब ग्रूप के नाम से भी जानते हैं त्रिवल शब ग्रूप या इंप्रॉपर सब ग्रूप ठीक है इन दोनों को क्या कहते हैं हमारे पास जो आइडेंटिय उस ग्रूप की और इस ग्रूप को स्वयम को यह क्या बोलते हैं को हम improper subgroup बोलते हैं improper subgroup या síle called subject के नाम से जानते हैं और इसके अलावा यहली कि यहनी कि itself और identity के अलावा जो गुरूप के सभी अडोंगे उन्हें proper subgroup के नाम से जानते हैं तो इंप्रॉपर सब गुरूप के कितने नमबर हो वो दो होते हैं ना, दो होते हैं कौन, identity और itself, यह दोनों होते हैं, आगे बढ़ेंगे, question number 12, question number 12 में हमसे कह रहा है कि, let G be a group of order 30, है ना, order of G कितना है, 30, order of G is equal to, 30 हो गया, फिर A and B are subgroup of order 2, अच्छा, order of A, वो कितना है, 2, और order of B कितना है, 5, हमसे पूचा है, order of G by A, B, तो हम यहां से पहले order of A, B, order of A, B, तो order of A, B कैसे निकलेगा, क्योंकि इसमें में देखिए, order of G by A, B में क्या होगा, order of G by A, B, तो पहले हम order of A, B, निकाल लेते हैं, order of a b क्या हो जाएगा order of a into order of b divided by hcf है ना निकालेंगे या gcd कह दीजिए उसे hcf किसका o a और o b का है ना o a and o b का चलिए o a कितना है दो और यह कितना है पांच 2 और 5 का जो scf आएगा वो hack आएगा तो order of a b कितना हो गया 10 हमें क्या निकालना order of यह आजएगा order of a b from a not a गे या बढ़ेंगे question number एक सुतेईस के राइए विलांग्स जी फार ऑडर 56 अच्छा ठीक है यानि कहने का मतलब यह है कि ओडर आफ एट उकल टू हो जाएगा 56 देन ओडर आफ एकी पावर 4 एकी पावर 4 का ओडर क्या होगा हमको यह बताना है है ना तो देखेंगा यहां पर ओडर आफ एक इतना दिया गया है ओडर आफ एक दिया गया दे दिया उसने 56 इसका मतलब यह है कि अगर हम एकी पावर में 56 कर रहे हैं तो हमको आइडेंटिटी मिलती है तो हमसे कह रहा है की पावर 4 का क्या होगा तो इसे हम अगर एकी इस गोल TOO इंब देखिए क्या पावर की जा रही तो इडिंटिटी आ रही है 14 क्या पावर की जा रही है जो पावर करने पर इसकोल टू कितना हो गया 14 जाएगा बढ़ते हैं question number 124 की तरफ है ना देखते हैं 124 124 में करा है the order of each subgroup of finite group is the order of each subgroup of finite group तो करा है कि जो subgroup होता है है ना order of each subgroup of finite मतलब कि subgroup का जो order होता है वो किसका डिवीजर होता है डिवीजर आफ order of group है ना डिवीजर आफ order of group 124 में बी वाला option करेक्ट हो जाएगा यह निए the order of each subgroup of finite group is divisor of order of group है ना चलेगा question number 125 125 में करा है if H and K are subgroup of a group G such that OH is equal to unique order of group is equal to 3 और order of K is equal to 5 हम से पूछा order of H intersection K order of H intersection K तो यह होता है किसके बराबर GCD of GCD of order of H and order of K इन दोनों के GCD के बराबर होता है तो निकाल दीजिए GCD किसके तीन और पांच के इन दोनों का GCD क्या होगा एक होगा है ना माशा पा एक होगा कौन साफ़न से हो जाएगा यह 125 का यह वाला option करेक्ट हो जाएगा तो इसके साथ हमने complete किया अग्लिपस्ट इस स्रीज का ATS 7